नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
adhunik bharat ka itihas को हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं और इसमें सबसे पहले आप टेबल देख रहे हैं जिसमें कि यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन होता है, अंग्रेज़ों का भारत में विस्तार होता है, कैसे ये सब शुरू होता है इसको हम कवर करेंगे। तारीखों को देखना आवश्यक है, तो तारीखों में आप देखें कि 1600 ईस्वी की बात है, ये सन 1600 की बात है। ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित होती है, स्थापना हुई है, अभी आई नहीं है। 1609 का समय है। अब यहाँ पर विलियम हॉकिंस जो है ये जहांगीर के दरबार में आते हैं। वहाँ से ये सोचकर चलते हैं कि अकबर के दरबार में पहुंचेंगे, लेकिन तब तक अकबर की मृत्यु हो गई रहती है और ये जो समय है ये शहजादे सलीम का है, यानी जहांगीर का है। कैप्टन मिडल्टन का जो आगमन होता है 1611 में, यहाँ आप देखें ये सूरत के मुगल गवर्नर के यहाँ व्यापार करने की अनुमति प्राप्त करता है, तो ये एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट होती है। सूरत में अंग्रेज़ों को स्थायी कारखाना स्थापित करने की जो अनुमति मिलती है वो समय है 1613 का। अब आप देखिए 1615 का समय, राजा जेम्स प्रथम का राजदूत सर टॉमस रो ये जहांगीर के दरबार में पहुंचता है। अभी जहांगीर का ही रूल चल रहा है। और 1618 तक राजदूत दो फरमान, मतलब एक तो सम्राट से, दूसरा राजकुमार खुर्रम से प्राप्त करने में सफल होता है। और इसका परिणाम क्या होता है कि अंतर्देशीय टोल से मुक्त व्यापार की जो पुष्टि है वो इन्हें प्राप्त हो जाती है। टोल फ्री ये अपना ट्रेड कर सकते हैं, ये एक सबसे बड़ी उपलब्धि रहती है उस समय की शुरुआती। 1616 का टाइम है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने दक्षिण में मसूलीपत्तनम में अपना पहला कारखाना स्थापित किया। मसूलीपत्तनम जो दक्षिण का है, मछलीपट्टनम भी कहा जाता है, तो वहां पर ही अपनी पहली फैक्ट्री लगाते हैं। 1632 का समय, कंपनी को गोलकुंडा के सुल्तान से सुनहरा फरमान मिलता है, जिसने उसे व्यापार की सुरक्षा और समृद्धि सुनिश्चित करने का काम किया। मतलब गोलकुंडा के जो सुल्तान है वहां से जो फरमान प्राप्त हुआ है उसको गोल्डन फरमान क्यों कहा जाता है? सुनहरा फरमान कह-, कहने के पीछे रीज़न ये है कि उससे अच्छा खासा मुनाफा होता है, व्यापार में इन्हें सिक्योरिटी प्राप्त होती है और ये अच्छे तरीके से व्यापार में लाभ कमा सकते हैं। कंपनी को पूर्वी भारत में हरिहरपुर बालासोर यानी उड़ीसा का क्षेत्र, वहां पर अपना पहला कारखाना स्थापित करने का अवसर मिलता है। ये पूर्वी क्षेत्र का कारखाना है तो दिशा के हिसाब से पूछता है। 1633 का समय। फिर सोलह का समय आता है, वांडीवाश का एक स्थानीय शासक है नायक डमडरला, और ये आप देखें नायक डमरल्ला वेंकटाद्री, ये लंबा सा नाम है, तो इस नायक से मद्रास का पट्टा प्राप्त होता है। आप देखते हैं ना कि वांडीवाश का जो स्थान है, यहाँ पे एक युद्ध भी हुआ था फ्रांसीसियों के साथ, वो बाद की चीज़। तो कुल मिलाकर यहाँ ये मद्रास का जो पट्टा प्राप्त होता है, इससे भी अंग्रेजों को एक दक्षिण भारत में बढ़िया सफलता हाथ लगती है। सोलह सौ इक्यावन का समय है, कंपनी को हुगली यानी बंगाल से व्यापार करने की अनुमति दी गई थी।
मतलब बंगाल क्षेत्र से वो व्यापार कर सकते थे, बंगाल में व्यापार कर सकते थे, आप ऐसा भी कह सकते हैं। सोलह का समय है। अब यहाँ देखिए क्या होता है, ब्रिटिश राजा चार्ल्स द्वितीय जो है, इनको एक पुर्तगाली राजकुमारी, जो पुर्तगाली राजकुमारी है, इनका नाम है कैथरीन कैथरीन ब्रेगेंजा, इनसे शादी करने के लिए दहेज के रूप में बॉम्बे मिलता है। पुर्तगालियों से इनका संबंध जुड़ता है और पुर्तगालियों की राजकुमारी यहाँ पर रानी बनकर आती है, तो दहेज में क्या लेकर आती हैं? बम्बई, जो कि ना तो उनका था, ना तो पुर्तगालियों का था, ना इंग्लैंड वालों का था, ये हमारा था, लेकिन हमारे क्षेत्र का वो दहेज दे रहे थे। अब इससे ज़्यादा दादागिरी क्या हो सकती? आगे चलते हैं भाई। देखिए सोलह सौ सड़सठ का समय, औरंगजेब ने अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार के लिए एक फरमान दिया। असल में औरंगजेब जो था, और उससे पहले आप शाहजहां को भी देख लीजिए, ये लोग पुर्तगालियों के भ्रष्टाचार से बहुत तंग आ गए थे। मतलब भ्रष्टाचार का मतलब ये कि ये मुगलों को परेशान कर रहे थे पुर्तगाली, अपना वहाँ पे दबदबा कायम करने की कोशिश कर रहे थे। तो अंग्रेज इसमें चालाकी से काम लेते हैं, वो मुगलों के फेवर में चले जाते हैं और उन्हें आश्वासन देते हैं कि हम लोग पुर्तगालियों से निपट लेंगे, और वो एक हद तक इसको करते भी हैं। तो इससे मुगल बादशाहों को लगता है कि बस अंग्रेज तो बड़े हितैषी हैं, ये नहीं जानते हैं कि इनका कुछ और प्लान चल रहा है। तो कुल मिलाकर इन सबका उद्देश्य तो एक ही था, शोषण करना। अब इसमें आप देखें आगे, तो कुल मिलाकर यहाँ आदेश मिल जाता है। और इसमें एक अच्छी बात यह है, देखिए सोलह सौ इक्यानवे का समय, सोलह सौ सड़सठ में सिर्फ बंगाल में व्यापार का फरमान मिलता है, लेकिन सोलह सौ इक्यानवे में कंपनी को बंगाल में अपना व्यापार जारी रखने के लिए प्रतिवर्ष मात्र तीन हजार रुपये के भुगतान के बदले शाही आदेश मिल जाता है। ये एक बहुत कामयाब चीज़ उनके लिए होती है। अब इसके बाद सत्रह सौ सत्रह, सत्रह सौ सत्रह में मुगल बादशाह रहता है फर्रुखसियर, जिसे कि घृणित कायर भी कहा जाता है। इन्होंने एक फरमान जारी किया जिसे कि कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा गया, और कंपनी को बड़ी संख्या में व्यापार देना इसका प्राथमिक उद्देश्य था। मतलब फर्रुखसियर अपनी ओर से इस बात की स्वतंत्रता देता है कि बहुत बड़ी मात्रा में आप व्यापार कर सकते हैं और इसका क्षेत्र विस्तृत हो जाता है। अब यहाँ बार्थोलोमियो डियाज का नाम आता है। ये पुर्तगाली यात्री है, चौदह सौ छियासी की बात है, थोड़ा पीछे की बात की जा रही है, वो अंग्रेजों को हमने एक सीक्वेंस में देखा। यहाँ पुर्तगालियों का कैसे आने का सिस्टम बनता है वो बताया जा रहा है। तो वास्को डिगामा तो तट तक पहुँच जाता है, तो हम उसका नाम जानते हैं, लेकिन आधा से अधिक रास्ता खोजने का काम किसने किया था? ये एक और पुर्तगाली यात्री था जिसका नाम था बार्थोलोमियो डियाज। ये केप ऑफ गुड होप तक आता है, जिसे कि उत्तर माशा अंतरीप कहा जाता है। नक्शे पे आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो ये गुड होप जो केप ऑफ गुड होप है वहां तक पहुंचता है। यहाँ से आशा बनती है, इसीलिए इसका नाम पड़ जाता है गुड होप। ऐसे ही बहुत सारे केपों के नाम रखे गए। तो कुल मिलाकर ये जो उत्तर माशा अंतरीप है यहाँ तक पहुंचता है, लेकिन इससे आगे वो नहीं जाता है। इससे थोड़ा और आगे बढ़ गया होता तो उसे भारत आने का रास्ता मिल गया होता, लेकिन ऐसा होता नहीं। उसके बाद चौदह सौ अंठानवे तो वहां तक की दुनिया वो देख लेता है, तो कहता है कि वहां से एक रास्ता है और आगे संभावना हो सकती है कि कुछ अच्छे इलाके मिले। तो पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा जो है ये अंत में चौदह सौ अंठानवे में समय लग जाता है इन्हें, छियासी से आप देख रहे हैं कि दस साल से ज़्यादा समय लग गया। तो वास्को डिगामा जो है ये साहसी रहता है और ये भारत के कालीकट बंदरगाह तक पहुंच जाता है, मतलब अरब सागर तक ये घूमते घूमते पहुंचता है और गुजरात के तट पे लैंड करता है।
अब इसको रास्ता दिखाने वाला एक आदमी मिल जाता है जो कि गुजराती ही था, पथ प्रदर्शक, और इनका नाम था अहमद इब्न मजीद। ठीक है, मजीद के नाम से भी आप जानते हैं, तो इसमें पूरा नाम दिया हुआ है। और इसी की सहायता से ये भारत के पश्चिमी तट तक पहुंचता है, नहीं तो कहीं और भी पहुंच सकता था, तट तो बहुत सारे हैं। और ये कालीकट पे पहुंचता है 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को, ये गर्मी का टाइम है। कालीकट का जो तत्कालीन शासक था जमोरिन, वो अपनी भारतीय परंपरा के हिसाब से दिल खोल के स्वागत करता है, लेकिन पुर्तगाली बाद में उसको भी नहीं छोड़ते। तो ये चीज़ आपने देखी। 1501 का टाइम आता है, वास्को डी गामा की दूसरी भारत यात्रा होती है। पहली बार वो काली मिर्च वगैरह ले गया था, उससे उसको इतना ज़्यादा मुनाफा होता है कि दूसरी बार उसका लालच उसको खींच लाता है और ये भारत के लिए मुसीबत की जड़ बन जाता है। 1509 का समय है। अब पुर्तगालियों को लगता है कि ये सोने की चिड़िया जो है इसको पिंजरे में रखना ज़रूरी है, मतलब कंट्रोल करना पड़ेगा। जो यहाँ क्षेत्र हैं, लाभदायक क्षेत्र हैं हमारे लिए, मतलब सोने के अंडे देने वाली मुर्गी की तरह से ये क्षेत्र हैं, तो इन्हें तो कंट्रोल करना पड़ेगा, अदरवाइज जो दूसरे यूरोपीय हैं या कोई भी इस पर कब्जा कर सकता है। तो नियंत्रण प्राप्त करने के उद्देश्य से ये गवर्नर बन के आता है अल्फांसो डी अल्बुकर्क, और इससे पहले भी आते हैं कई सारे प्रशासक। तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, ये भारत में प्रवेश करता है। अल्बुकर्क की जो महत्वाकांक्षा है, मतलब साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा का ये व्यक्ति था, इसने गोवा को बीजापुर, बीजापुर जो रियासत थी उसे छीन लिया, बीजापुर के सुल्तान से छीन लिया और गोवा को ही शक्ति का केंद्र बनाया। तो 1509 में ये आता है, 1510 में ये गोवा को हासिल कर लेता है और वहीं पर अपनी शक्ति स्थापित करता है। 1530 का समय है, नीनो डी कुन्हा आता है, ये पुर्तगाली गवर्नर बन के आता है। राजधानी को ये कोचीन से गोवा ट्रांसफर कर देता है। शक्ति का केंद्र तो गोवा पहले भी था, लेकिन अभी शक्ति के केंद्र के तौर पे उसे राजधानी की मान्यता नहीं प्राप्त हुई थी, वो शुरुआती राजधानी कोचीन को ही बनाते हैं। लेकिन नीनो डी कुन्हा के टाइम में गोवा को ही राजधानी बना दिया जाता है। अब इसके बाद पुर्तगालियों को नीनो डी कुन्हा के नेतृत्व में गुजरात के बहादुर शाह से दीव और बेसिन की भी प्राप्ति हो जाती है। तो ये एक के बाद एक आसपास के क्षेत्रों को जीतते जाते हैं और ये समय है 1534 का। इसके बाद क्या होता है, तो आगे की कहानी ये है कि पुर्तगालियों को ये सफलता प्राप्त हुई। उसके बाद अब बाकी जो यूरोपीय हैं उनको भी मालूम होता है कि पुर्तगाली वहाँ खूब मुनाफा कमा रहे हैं, तो हमें भी मिल सकता है, संसाधन उनके अपने तो है नहीं, तो ऐसे में कॉलोनी बनाने के लिए ये बढ़िया जगह है। तो इसके चलते अब देख रहे हैं आप कि अंग्रेज़ जो हैं वो सक्रिय हो जाते हैं, फ्रांसीसी जो हैं वो सबसे बाद में आते हैं, लेकिन बाकी जितने हैं जैसे डच हैं, अंग्रेज़ हैं, ये सब एक क्रम से आने लगते हैं। तो अब यहाँ अंग्रेज़ों की चर्चा एक बार फिर से 1599 का टाइम है, स्थल मार्ग से अब वो पानी के रास्ते आते हैं, ये ज़मीनी रास्ता अख्तियार करके अंग्रेजी साहसी व्यापारी है जिसका नाम है मिंडन हॉल, ये भारत में आता है। पानी के रूट के तुलना में जो ज़मीनी रूट था वो ज़्यादा खतरनाक था उस ज़माने में, यात्रा करना बड़ा मुश्किल होता था क्योंकि लूट लिए जाते थे लोग और मार डाले जाते थे। लुटेरों के बड़े बड़े गिरोह जो स्थल मार्ग था वहाँ पे सक्रिय थे। ये चीज़ समुद्र में भी होती थी लेकिन कम होती थी। तो समुद्र में अपने खतरे थे, समुद्र के अपने रहस्यमयी खतरे जो होते हैं। फिलहाल 1599 कुल मिलाकर यात्रा करना उस समय बड़े ही साहस का काम होता था।
अब आप अंतःस्थल मार्ग से जो अंग्रेज साहसी व्यापारी मिंडन हॉल भारत आता है उसके बारे में आप देख रहे हैं कि ये व्यापारिक कंपनी मर्चेंट एडवेंचर्स की स्थापना करता है। इसने देखा कि भारत में व्यापार की अकूत संभावनाएं हैं। यहाँ के भोले भाली भाली जन, जो जनता है, ठीक है, मतलब लोग जो हैं वो पहले से ही त्रस्त हैं, अलग-अलग आक्रमणकारियों को झेल चुके हैं और अभी जो उनकी स्थिति है उसमें वो इतने सीधे साधे लोग हैं कि उन्हें आसानी से बहकाया जा सकता है। तो व्यापारिक अपने दृष्टिकोण से देखता है तो उसे बड़ा मुनाफा यहाँ दिखाई देता है। और वही चीज़ आपने देखी, तो ये साहसी तो था, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिलहाल ये भारत आता है और अपनी मंशा तैयार करता है, तो एक व्यापारिक कंपनी की स्थापना होती है जिसका नाम है मर्चेंट एडवेंचर्स। अब डच ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हो जाती है। डच भला क्यों पीछे रहने वाले हैं, तो ये 1602 का टाइम, 1661 का टाइम है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर पुर्तगालियों से ब्रिटिशों का संबंध जुड़ जाता है, पीछे आपने देखा, और चार्ल्स द्वितीय को बंबई दहेज में प्राप्त हो जाता है। फिर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है सोलह में। जब सब लोग आ चुके रहते हैं तब फ्रांसीसियों को होश आता है और इन्हें लगता है कि इनको भी ये काम करना चाहिए था। खैर अब तो बहुत देर हो चुकी है, तो यहाँ का राजा और वहाँ के मंत्री जो हैं वो कहते हैं कि भाई अभी कोई ऐसा देर नहीं हुई है, तो एक सरकारी कंपनी की स्थापना होती है। बाकी आप ध्यान दीजिएगा जितनी भी ईस्ट इंडियन कंपनी आती हैं, मतलब जितने भी और यूरोपीय भारत में आते हैं कंपनी बनाकर, तो उनकी कंपनियां प्राइवेट रहती हैं और प्राइवेट सेक्टर जो होता है वो जुझारू होता है, उसमें काम करने की ललक ज़्यादा होती है, मुनाफा कमाने की, मतलब अपने बूते सब करना होता है। और सरकारी में थोड़ा आलसीपना आ जाता है, सरकार के जिम्मे सब कुछ है, हम सरकार के नौकर हैं तो करें ना करें क्या उखड़ता है, है ना। तो ऐसे में जो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी है वो सरकारी कंपनी थी, मतलब राजा के संरक्षण में थी, तो राजा की ओर से चलाया जा रहा है भाई हमारा क्या जाता है। तो फ्रांसीसी इतने ज़्यादा एक्टिव भी नहीं थे, हालांकि कोशिश वो भी करते हैं। तो कुल मिलाकर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है सबसे बाद में सोलह में। अच्छा, 1690 का जो टाइम है, जॉब चार्नॉक के द्वारा कलकत्ता शहर की स्थापना की जाती है। तो जरा कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि कलकत्ता शहर कौन से तीन गांवों को मिलाकर बना हुआ था, उसमें जो गांवों के नाम है जिनको कि मिलाकर एक बड़े क्षेत्र को कलकत्ता का नाम दिया गया, वो कौन कौन से थे। अच्छा, इसके बाद 1500 का टाइम देखिए, पीछे थोड़ा इसमें आगे पीछे चल रहा है, एक सीक्वेंस में नहीं है। 1500 में पुर्तगाली यात्री ये पेट्रो अल्वारेज काब्राल जो है ये भारत पहुंचता है। तो ये पुर्तगालियों वाला सिस्टम छूट गया था जो कि यहाँ पर आ गया है, इसको आप तारीख के तौर पे ही लीजिएगा। 1631 में फिर चले आते हैं कासिम खान जो कि मुगल सरदार था, इसने हुगली के तट पे पुर्तगालियों को हराया क्योंकि पुर्तगाली वहां पर बहुत लूटपाट और आतंक मचा रहे थे। तो अभी जिन तारीखों को हमने यहाँ पे लंबे सिलसिले में देखा है उन्हीं का लिखित विवरण यहाँ देख लेते हैं। यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन होता है, कैसे होता है, पहले कौन बाद में कौन, यहाँ से प्रश्न हर बार ही पूछा जाता है। तो देखिए, भारत में यूरोप से आने वाले जो लोग थे उनमें सबसे पहला क्रम पुर्तगालियों का था, ये एकदम बच्चों वाला फैक्ट है। और उसके बाद फिर डच, अंग्रेज, डेनिश और फ्रांसीसी भी भारत आते हैं, क्योंकि भारत ऐसा आकर्षक देश था लाभ कमाने के उद्देश्य से इनकी निगाह में कि यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा शोषण करके लूटा जा सकता था।
और यूरोपियों की पद्धति में अंग्रेज़ डचों के बाद आए थे। मतलब अगर यूरोपियों के सिस्टम में देखा जाए तो अंग्रेज़ जो है वो डचों के बाद भारत में पहुँच पाते हैं, लेकिन इनकी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी स्थापना डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले हो चुकी थी। तो अगर भारत में आने का सीक्वेंस पूछेगा तो डच जो है वो पहले आए हैं, ध्यान दीजिएगा। लेकिन दोनों की कंपनी की स्थापना की अगर बात करें तो अंग्रेज़ों ने पहले ही अपनी कंपनी बना ली थी। ये इसमें एक फैक्ट है, थोड़ा अंतर है, उसको आपको दिमाग में रखना है। अब प्राचीन काल से यूरोप और भारत के बीच में व्यापारिक संबंधों में अगर हम शुरुआत को देखें तो हमारे जो व्यापारिक संबंध है शुरुआत में यूनानियों से शुरू होते हैं। ये प्राचीन काल की बात हो रही है। अभी सिंधु घाटी की सभ्यता वाला जो समय था उसमें कौन कौन से देशों से व्यापारिक संबंध थे, वो सभ्यता तो जमीन के अंदर दब गई, जो खोद कर निकाला गया वो सिर्फ ध्वंस था, मतलब खंडहर। तो उससे इतना ठोस प्रमाण नहीं मिला है, लेकिन हम ये अंदाजा लगाते हैं कि जो समकालीन सभ्यताएं थी उनसे इनके संबंध रहे होंगे, व्यापार होता था। लेकिन जो प्रामाणिक साक्ष्य मिलता है वो यूनानियों के साथ मिलता है। तो मध्यकाल में यूरोप का जो भारत से व्यापार है वो कई मार्गों से होता था। कई मार्ग का मतलब अब हवाई जहाज से, से तो आता नहीं था, लेकिन हाँ पानी वाला रास्ता था और ज़मीनी मार्ग था, इन दोनों से होता था। उसमें जो पानी वाला रास्ता था वो ज़्यादा सुरक्षित लगता था, हालांकि उसमें नौका डूबने की संभावनाएं तब भी बनी रहती थी। लेकिन ये ऐसा समुद्र का एरिया नहीं है जो कि अशांत रहे। तो ये सब आपने देखा। अच्छा, एक रास्ता जो था वो फारस की खाड़ी से समुद्र के रास्ते जाता था, मतलब गल्फ ऑफ पर्सिया जो है वहाँ से होकर गुजरता था, और वहाँ फिर इराक और तुर्की से होकर ज़मीन के रास्ते फिर आगे समुद्र, मतलब थोड़ा नाव में थोड़ा ज़मीन पर, फिर थोड़ा नाव में, फिर थोड़ा ज़मीन पर, ऐसे करके चलते थे। कितना दुर्लभ मतलब दुर्गम रास्ता होता था। इसके बाद आप देखें दूसरा मार्ग क्या होता था, तो लाल सागर से होते हुए, यानी ये भी समुद्र वाला रास्ता है, यहाँ से मिस्र के, मिस्र का जो अलेक्जेंड्रिया यानी सिकंदरिया है वहाँ तक, और फिर थल मार्ग अपनाकर और फिर वहाँ से समुद्र के जरिए ये बेसिन जाते थे, फिर जेनेवा पहुँचते थे। एक तीसरा कम प्रचलित रास्ता था, ये दोनों जो है ये काफ़ी प्रचलित थे। तीसरा वाला उस परिस्थिति में अपनाया जाता था जब बाकी दोनों पे खतरा रहे। तो ऐसे में तीसरा रास्ता था थल मार्ग, जो कि भारत के उत्तर पश्चिमी प्रांत के दर्रों से, जैसे कि खैबर दर्रा जो है वहाँ से होकर सिकंदर की सेना हमारे देश में प्रवेश करती है। तो वैसा जो दुर्गम रास्ता है उसको अपनाना। लेकिन ऐसे रास्तों को अपनाने से जो विदेशी थे वो बचते थे, क्योंकि यहाँ खतरे ज़्यादा थे तुलनात्मक रूप से। अब यहाँ देखें मध्य एशिया, रूस, बाल्टिक सागर को पार करते हुए ये रास्ता जाता था। ये काफ़ी दुर्गम होता था, तो इसको कम ही मतलब कभी रेयर ही अपनाया जाता था। इस तरह से भारत को यूरोप से मिलाने वाले दो मुख्य समुद्री मार्ग थे जो कि आसान थे। पहला तो gulf of gulf of Persia से होकर जाता था, यानी फारस की खाड़ी से होकर, और दूसरा लाल सागर से होकर। फारस की खाड़ी वाला जो रास्ता है वो ज़्यादा प्रचलित था, क्योंकि लाल सागर वाला जो मार्ग है उसमें कोहरा बहुत ज़्यादा होता था। वहाँ जो समुद्र की परिस्थिति है, स्थलीय परिस्थिति भी उसमें जिम्मेदार है, उसकी वजह से कोहरा छाया रहता था, तो सामने का जो रास्ता है वो दिखता नहीं था। और ऐसे में होता क्या था, सामने से कोई चट्टान वगैरह है तो टकरा जाएंगे या दुर्घटना के शिकार, प्लस वहाँ पे दस्युओं का गिरोह सक्रिय होता था।
ठीक है, ये जो पिराटीज होते थे, लुटेरे, समुद्री लुटेरे, ये वहाँ पे एक्टिव होते थे और वो उस धुंध का लाभ उठाते थे। धुंध में वो साफ देख लेते थे और जहाज का जो नेविगेटर होता था वो साफ नहीं देख पाता था। परिणाम क्या होता था? डुबो दिए जाते थे और लूट लिए जाते थे। इसके बाद एशिया का जो अधिकांश व्यापार है वो अरब वासियों के हाथ में था, क्योंकि अरबियों का उसमें शुरुआती कब्जा हो गया था। और भूमध्य सागरीय और यूरोपीय व्यापार जो है ये इतावली व्यापारियों के एकाधिकार में था। मतलब यूरोप में जो मुख्य व्यापारी थे वो इटालियन थे। और एशिया में अगर देखा जाए लगभग पूरे ही क्षेत्र को, तो उसमें अरबी जो है वो मुख्य व्यापारी हुआ करते थे। और पूर्वी देशों के साथ जो इनका व्यापार था वो गरम मसालों के कारण काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो आप सोच रहे हैं कि वो कटहल की सब्जी बनाते थे गरम मसाला डालकर, <laughs> ऐसा नहीं है। वो मांस को सुरक्षित रखने के लिए और इस तरह के जो आ, मतलब नॉन वेजिटेरियन खाद्य पदार्थ हैं उनके प्रिजर्वेशन के लिए गरम मसालों का इस्तेमाल करते थे। दूसरा यह है कि ये ठंडी जलवायु वाले देश हैं, तो गरम मसाला इनको गर्मी भी देता था। चलिए, गर्मी वाला लॉजिक उतना अच्छा नहीं है क्योंकि गर्मी तो अपने एशिया में ज़्यादा होती है, लेकिन हम गरम मसाले या मसालेदार भोजन का खूब इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, मतलब विदेशियों की तुलना में। तो मूल उद्देश्य मांस का परिरक्षण होता था जो कि वो हमारे गरम मसालों की सहायता से करते थे। इसके बाद आप देखें इसमें कई सारी अच्छी बातें हैं, जैसे कि चौदह सौ तिरपन का जो टाइम है, ये समय याद रखिएगा। चौदह सौ तिरपन में कुस्तुनतुनिया पर तुर्क, तुर्क लोग जो हैं वो कब्जा कर लेते हैं। तो कब्जा कर लिया तो ठीक है भाई, वो क्षेत्र उनका हो गया, लेकिन इसका परिणाम क्या होता है? परिणाम ये होता है कि पूर्वी और पश्चिमी देशों के बीच में संपर्क स्थापित करने वाला मार्ग जो है वो तुर्कों के अधीन। अब समझ में आया कि तुर्कों ने ऐसा क्यों किया? वो व्यापार के मार्ग को अवरुद्ध करके व्यापार को अपने नियंत्रण में लेना चाहते थे, ये इसका मतलब। और उन्होंने यूरोप के व्यापारियों को अपने साम्राज्य से होकर पूर्वी देशों का व्यापार करने की सुविधा देने से मना कर दिया, क्योंकि बीच में उन्होंने पहरा डाल दिया था। तो इसका नतीजा क्या होगा? यूरोप वाले परेशान हो जाएंगे, उन्हें तो ग्रोथ करनी है, उनके यहाँ मशीन युग शुरू हो चुका था, तो मशीनों में डालने के लिए कच्चा माल चाहिए और कच्चा माल इन्हीं कॉलोनियों से प्राप्त होता था। तो इसके लिए वो पूरब पश्चिम दोनों ओर कॉलोनियाँ बना रहे थे। अब ऐसे में ऐसी बाधा पहुंचेगी तो बड़ा झटका लगेगा ना, तो इसके लिए फिर वो समाधान ढूंढते हैं। तो समाधान क्या होता है? अब यहाँ से जो पुर्तगाली और स्पेन के लोग हैं ये पहले आगे आते हैं और ये खोजें करना शुरू करते हैं कि ठीक है, आपने एक रास्ता रोक दिया है, लेकिन नेचर ने बहुत सारे ऐसे रास्ते बनाए होंगे, ये आवश्यक थोड़ी है कि आप जो रास्ता रोकें बस उतना ही है। तो ये नए रास्तों की खोज में निकल पड़ते हैं और उनको मिलता भी है। तो यहाँ आप देखें कि अब जो भौगोलिक खोजों का युग आरंभ होता है, कहा जाता है ना आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, तो यहाँ पर आवश्यकता आन पड़ती है और वो भी एकदम अनिवार्य आवश्यकता, नहीं तो व्यापार रुक जाएगा, ठप हो जाएगा, और व्यापार रुकने का मतलब है विकास रुक जाएगा। तो इसलिए ज़रूरी हो गया था। तो पुर्तगाल के नाविक का नाम आपने पीछे देखा था, बार्थोलोमियो डियाज। ये उत्तर माशा अंतरीप तक कैसे भी तमाम कठिनाइयां झेलकर पहुंच जाता है। जो पहले यात्रा करता है वो बहुत दिक्कतें झेलता है, बाकी लोगों को तो उसका अनुभव कम से कम मिल जाता है, लेकिन जो शुरुआती होता है वो तमाम थपेड़ों का अकेले सामना करता है, वो भी बिना किसी एक्सपीरियंस के। तो बार्थोलोमियो डियाज जो है वो वास्को डिगामा की तुलना में ज़्यादा बहादुर था, ऐसे हम देखते हैं। ये उत्तर माशा अंतरीप तक पहुंचता है बिना किसी मदद के और उस क्षेत्र को ये खोज निकालता है।
और इसे चूंकि काफ़ी अशांत क्षेत्र था, बड़ी बड़ी लहरें उठ रही थी, तो उसने तूफानी अंतरीप का नाम दिया और उसके आगे बढ़ना इसीलिए दुष्कर हो गया था क्योंकि वहाँ पर आ जाता है समुद्री तूफान और जो लहरें हैं वो इतनी डावाडोल कर लेती हैं कि वो वहाँ से आगे नहीं बढ़ पाता है, तो लौट आता है। लेकिन एक संभावना बता देता है कि आगे रास्ता हो सकता है, जो कि उस समय अवरुद्ध। तो इसके बाद अब संभावनाएं जब वहाँ से शुरू होती हैं तो खोज का दौर जारी रहता है। अब यहाँ स्पेन का रहने वाला है कोलंबस, ये भारत पहुँचने का रास्ता ढूंढने लगता है। अब भारत पहुँचने का रास्ता ढूंढता है तो भारत तो नहीं पहुँचता है, एक नई जगह पे पहुँच जाता है जो कि इनके लिए सोने से कम नहीं रहती है, अमेरिका। तो कोलंबस जो है वो जाने अनजाने में भारत को खोजते खोजते अमेरिका को खो, खोज डालता है। जब वो उसके तट पे लैंड करता है तो पहले सोचता है कि ये भारत है, लेकिन बाद में मालूम होता है कि ये तो भारत है ही नहीं है, ये तो कुछ और ही है। तो इसका नाम रखता है नई दुनिया यानी अमेरिका। तो ये नई दुनिया अमेरिका की खोज कर लेता है अनजाने में। तो कभी कभी आविष्कार जो है वो अनजाने में होते हैं लेकिन नायाब होते हैं। इसके बाद चौदह सौ अंठानवे का टाइम आता है भाई। अब यहाँ देखिए वास्को डी गामा के जिम्मे जो ताज है वो बनना था इनके सिर पे भारत को खोजने का, मतलब यूरोपियों के लिए भारत को खोजने का, भारत तो इनके ज़माने से कहीं पहले का है। तो वास्को डी गामा जो है ये उत्तर माशा अंतरीप तक तो जाता है, वहाँ तक तो रास्ता क्लियर रहता है, वहाँ तक ये लोग जानते हैं। उसके बाद फिर चक्कर काट तक काट के, मतलब उत्तर माशा अंतरीप का जो आप जगह देख रहे हैं वहाँ से चक्कर काटते हुए ये रास्ता आगे का ढूंढ लेता है और भारत तक पहुँचने में कामयाब हो जाता है। इसका सौभाग्य ये रहता है कि एक गुजराती मार्गदर्शक इसको मिल जाता है, गाइड मिल जाता है, जो कि इसका काम आसान कर देता है। अब भारत के पश्चिम में मालाबार तट पे कालीकट, कोचीन, ये और गुजरात में आप देख रहे हैं सूरत, भड़ोच, जिसे कि भृगु कक्ष कहा जाता है, बंदरगाह क्षेत्र, और कैम्बे, ये सब प्रसिद्ध बंदरगाह थे। ये जितने भी नाम आपने देखे सब बंदरगाहों के। और ये बंदरगाह पश्चिमी देशों के साथ भारतीय व्यापार के मुख्य केंद्र हुआ करते थे। इसका मतलब क्या है कि ये बंदरगाह पहले से थे, अर्थात हमारा जो व्यापारिक संबंध है वो इससे कहीं ज़्यादा पुराना है। तो चूंकि भारत में यूरोपीय शक्तियों के लिहाज से देखा जाए तो सबसे टिकाऊ अंग्रेज रहे, लगभग 200 साल वर्षों तक इन्होंने हमें गुलाम बना के रखा, हमारा शोषण किया। ठीक है, गुलामी तो उससे भी ज़्यादा पुरानी है, लेकिन अंग्रेज़ों की जो गुलामी है वो लगभग 200 साल की थी। तो बाकी यूरोपीय शक्तियां क्यों बेअसर हो गई, मतलब वो भी तो कोशिश करती हैं उपनिवेश बनाने की, लेकिन अंग्रेज इतने काबिल क्यों सिद्ध हुए, ये जानना आवश्यक है। इससे मेंस में भी आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिलहाल अभी prelims निपटा लें। तो यहाँ पर अंग्रेज़ों के बारे में कुल मिलाकर जान लेते हैं, क्योंकि इनके बारे में हमें आगे भी पढ़ना है। तो भारत में अंग्रेज़ों का आगमन डचों के बाद होता है, जैसा कि आपको पीछे ही दोहरा दिया गया है, तो वो पुराण फिर से नहीं दोहराया जाएगा। लेकिन इनकी जो कंपनी है वो पहले ही स्टैब्लिश हो गई थी। अच्छा, सितंबर पंद्रह सौ निन्यानवे का टाइम है, यहाँ समय ध्यान दीजिएगा। सितंबर पंद्रह सौ निन्यानवे का समय है। लंदन के कुछ व्यापारी जो हैं वो कमर कसते हैं और लॉर्ड मेयर की अध्यक्षता में एक सभा गठित होती है। सभा का आयोजन होता है। सभा किस लिए? तो सलाह सलाह मशवरे के लिए। और इसमें पूर्वी द्वीप समूह के साथ व्यापार करने की योजनाएं तैयार की जाती हैं, क्योंकि ये अंदेशा तो रहता है कि यहाँ से मुनाफा होगा, इसका अंदाजा इन लोगों को रहता है।
और इन व्यापारियों ने पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने के आशय से पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में एक कंपनी का गठन किया, कंपनी बनाई। कंपनी का नाम था governor and company of the merchants of London trading in the into the East Indies, और शॉर्टकट में हम उसी को कहते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी। इसका लंबा सा नाम आप देखें, governor and company of the merchants of London trading into the East Indies. तो ये थी ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका ये भारी भरकम नाम। और आप देख रहे हैं कि इंग्लैंड की महारानी है एलिजाबेथ, एलिजाबेथ प्रथम असल में। 31 दिसंबर सन 1600 को इन्होंने एक चार्टर जारी किया, मतलब एक आज्ञा पत्र, और इसमें 15 वर्षों के लिए, यहाँ समय आप देखें और ये वाला भी समय देखिए, तो दिसंबर मतलब दिसंबर की अंतिम तारीख में, नए साल से पहले ये नया काम होता है, तो 1600 ईस्वी में एक आज्ञा पत्र यानी चार्टर जारी किया जाता है और 15 साल के लिए पूर्वी देशों के व्यापार हेतु जो ईस्ट इंडिया कंपनी, अभी यहाँ लंबा सा नाम आपने देखा ना, जो बनी है, उसको एकाधिकार दिया जाता है। बाद में आप देखते हैं कि 1813 और 1833 के जो चार्टर एक्ट हैं उसमें कंपनी के एकाधिकार को क्रमशः समाप्त किया जाता है। तो वो चीज़ आप देखेंगे। अब इसके बाद आगे देखें तो इसमें निदेशक और आपने पॉलिटी का भी कंपाइलेशन आया है तो उसमें देखा भी होगा इस चीज़ को। अच्छा, इसमें एक निदेशक, एक उपनिदेशक और 24 सदस्य होते थे। मतलब जो कंपनी होती थी ना, मतलब ये समिति की बात हो रही है असल में, कंपनी का पूरा प्रबंधन, कंपनी तो कई कई सारे व्यापारियों से बनती थी, लेकिन उसको नियंत्रित करने के लिए कमेटी होती थी और कमेटी की जो पूरी व्यवस्था थी उसमें एक डायरेक्टर यानी एक निदेशक होता था, एक उपनिदेशक होता था और 24 इसके सदस्य होते थे। और यही कंपनी बाद में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के नाम से यानी निदेशक मंडल के नाम से जानी गई। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल आप पढ़ते हैं ना लक्ष्मीकांत में, तो वही चीज़ यहाँ है। इतिहास और राजनीति जो है वो एक दूसरे से अलग नहीं। 1609 का जो चार्टर है उसको जानना आवश्यक है। तो 1609 के चार्टर में ऐसा क्या था? देखिए 1603 में महारानी एलिजाबेथ की मृत्यु हो जाती है, महारानी एलिजाबेथ प्रथम की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद महाराज बनते हैं जेम्स प्रथम। अभी सत्ता परिवर्तन फिर से ब्रिटेन में हुआ है, आप जानते हैं, चार्ल्स जो है वो राजा बनेंगे, ताजपोशी के लिए भव्य तैयारी हुई है। तो कुल मिलाकर जेम्स प्रथम जो है ये इनके उत्तराधिकारी के तौर पे इंग्लैंड के सम्राट होते हैं। महारानी से अब सत्ता परिवर्तन होकर पुरुषवादी सत्ता बन जाती है, सम्राट आसीन होते हैं। और ब्रिटेन का हर सम्राट लोकप्रिय रहे ये आवश्यक नहीं है। जैसे इस समय जो चार्ल्स हैं ना, इन्हें लोकप्रियता नहीं प्राप्त है, बहुत सारे लोग इनकी पत्नी और इन्हें नापसंद करते हैं। लोग चाहते हैं कि डायना का जो उत्तराधिकारी है, मतलब डायना के उत्तराधिकारियों में एक को तो बेदखल कर दिया गया है, लेकिन जो दूसरे हैं प्रिंस विलियम बड़े वाले, उनको राजा के रूप में लोग देखना चाहते हैं। पर ये वंश परंपरा है तो इसमें क्रम से ही बनेंगे। और ये जग जाहिर बात है कि जो राजशाही ब्रिटेन की है उसमें उम्र लोगों की लंबी ही होती है। तो ये चीज़ आपने देखी। अब इसमें आप देखें कि जो जेम्स प्रथम है ये उत्तराधिकारी के तौर पे इंग्लैंड के सम्राट बनते हैं। अब 1609 का समय आता है, सम्राट का शासन चालू हो गया, महारानी की सत्ता यहाँ समाप्त हुई, अभी आगे फिर आएगी। तो कंपनी ने जेम्स प्रथम से नवीन व्यापारिक चार्टर प्राप्त कर लिया। अब ये नया चार्टर प्राप्त कर लेते हैं राजा से, और इस चार्टर के द्वारा कंपनी के विशेषाधिकारों को शाश्वत बना दिया गया। शाश्वत का मतलब ये नहीं है कि उसे खत्म नहीं किया जा सकता है, आगे होता भी है।
सम्राट के सन 1615 ईस्वी से लेकर 1624 के बीच में जो पश्चिमवर्ती चार्टर थे, उनके द्वारा प्रदत्त दंडाधिकार से कंपनी की स्थिति में और अधिक सुधार होता है। मतलब कुल मिलाकर ये जो नया अधिकार प्राप्त होता है, इससे कंपनी का रास्ता निष्कंटक हो जाता है। मतलब कोई रोक टोक करने वाला अब नहीं है, क्योंकि राजा का आदेश है तो फिर कौन इनकार करेगा। और 1601 से लेकर 1612 का जो समय है, कंपनी के मुनाफे की दर जो है वो 20 परसेंट थी। मुनाफा, कंपनी का मुनाफा मतलब देश का मुनाफा। और 1612 में कंपनी के दो लाख पौंड की पूंजी पर एक लाख पौंड का मुनाफा हुआ था। मतलब दो लाख की आपकी पूंजी है और आप एक लाख फ़ायदा कमा रहे हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात है मतलब फ़ायदे का सौदा है। और पूरी सत्रहवीं शताब्दी के दौरान मुनाफे की दर जो है वो ऊँची रही। खूब मुनाफा होता है मतलब यहाँ से सस्ते भाव में ले गए और वहाँ पे बेहिसाब बनाकर बेचा, खूब इससे फ़ायदा हुआ। सोलह इंग्लैंड में होती है क्रांति और क्रांति का परिणाम ये होता है कि जो जेम्स द्वितीय है उनका तख्ता पलट हो जाता है। यहाँ जेम्स प्रथम की बात हो रही थी और ये जेम्स द्वितीय है। और विलियम तृतीय तथा उनकी बीवी मेरी जो है इनको संयुक्त शासक बनाया जाता है। ठीक है, रानी बनती है मेरी और राजा बनते हैं विलियम तृतीय। और इस क्रांति का परिणाम ये होता है कि इंग्लैंड में संसद की सर्वोच्चता स्थापित होती है। राजा तो अभी भी रहते हैं। इंग्लैंड की जो क्रांति है उसको गौरवपूर्ण क्रांति कहा जाता है। ये बिना रक्त की एक बूंद बहाए संपन्न हो गई थी क्योंकि राजा समझदार थे। मोनार्की तो पहले थी, लेकिन उन्होंने अब जनता की सत्ता को स्वीकार कर लिया था, इसीलिए उनका सम्मान आज भी बरकरार है। ब्रिटेन की जो राजशाही है उसको लोग सम्मान की निगाह से, हालाँकि समय के साथ हर चीज़ बदलती है, लेकिन फिर भी सम्मान की निगाह से देखते हैं, तो उसके पीछे रीज़न यही है कि जनता का अंतिम में जो जनाधिकार था उसका ये सम्मान करते हैं, चाहे विवश होकर ही क्यों न करें, मजबूरी में ही सही। तो इससे परिणाम ये होता है कि अब ब्रिटेन में संसद जो है वो सर्वोच्च हो जाती है, पार्लियामेंट वहाँ की। और सोलह सौ चौरानवे का आप टाइम देखिए, हाउस ऑफ कॉमन्स जो है उसके प्रस्ताव के अंतर्गत दो और नई कंपनियाँ कायम की जाती है। अब संसद यानी जनता का जो क्षेत्र था उसका फैसला ये रहता है कि सिर्फ एक कंपनी क्यों, कई सारी कंपनियाँ होनी चाहिए। एक कंपनी हमें इतना मुनाफा लाकर दे सकती है तो बाकी कंपनियाँ भी ले आएँगी, तो इसमें देश का ही फायदा है और कंपटीशन बढ़ेगा तो सभी जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करेंगे। तो ये चीज़ आपने देखी। और इसमें एक जनरल सोसाइटी और दूसरी English company trading in the east के नाम से जानी गई। ये दो चीज़ें हैं, जनरल सोसाइटी के नाम से एक कंपनी है और दूसरी जो है वो English company trading in the east के नाम से गठित होती है। और ये समय है सोलह सौ अंठानवे का। अब ये जो दो कंपनियाँ हैं इन्होंने भी 1702 में, अभी शुरुआत में तो ये ठीक काम करती हैं, लेकिन 1702 में पुरानी कंपनी से विलय का प्रस्ताव करती हैं, क्योंकि ये अपने तरीके से अपने स्वतंत्र रूप से मुनाफा उतने अच्छे ढंग से नहीं कमा पा रही थी। नतीजा ये होता है कि 1708 में एक बार फिर से जो मूल ईस्ट इंडिया कंपनी शुरुआत में बनी थी उसी में इन दोनों छोटी वाली कंपनियों का विलय हो जाता है। यानी ये कुछ समय तक तो बनी रहती हैं, लेकिन इनका अस्तित्व स्वतंत्र नहीं रह पाता है, अंत में ये चली जाती हैं पुरानी वाली।
इस प्रकार से एक नई कंपनी बनती है। 1688 में जो कंपनी बनी थी न्यू कंपनी, और सोलह में बनी जनरल सोसाइटी, सोलह में रही जो English company trading in the East नाम से कंपनी थी, मतलब कुल मिलाकर सब जुड़कर एक हो जाते हैं और इस तरीके से एक नई कंपनी सामने आती है। उसका नाम क्या होता है? The United Company of the Merchants of London trading into East Indies. और यही ईस्ट इंडिया कंपनी का वास्तविक नाम है। हालांकि उसका पुराना स्वरूप भी हमने देखा था, लेकिन ये मिलने जुलने के बाद जो सामने आता नाम है उसको हम देख रहे हैं। अब इसके बाद क्या होता है, कंपनी का ये जो नाम है ये 1833 तक कायम रहता है। 1813 का जो चार्टर एक्ट है और 33 वाला, वहां पे कंपनी के अधिकार छीने जाने लगते हैं। 33 का जो चार्टर एक्ट है उसके बाद इसका संक्षिप्त नाम रख दिया जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी, जिस नाम से ये पहले से ही जानी जा रही थी। तो कंपनी की जो व्यापारिक सफलताएं हैं उसको देख लेते हैं लगे हाथ। देखिए अंग्रेज जो है वो कंपनी की प्रारंभिक मतलब इंग्लिश कंपनी जो है उसकी प्रारंभिक समुद्री यात्रा में सुमात्रा, जावा और मलक्का के लिए लोग प्रस्थान करते हैं, वहां से फायदा कमाते हैं। उद्देश्य था मसाले, मसालों का व्यापार। 1601 में कंपनी के जहाज इंडोनेशिया का जो मसाला द्वीप है वहां पहुंचते हैं और भारत में व्यापारिक कोठियां कायम करने का जो पहला प्रयास है वो 1608 में होता है। मतलब शुरुआत में अंग्रेज भारत की ओर उतना इंटरेस्टेड नहीं रहते, लेकिन इनकी जो डेस्टिनी है वो इन्हें यहाँ खींच ले आती है, इनकी नियति यहाँ से बंधी रहती। तो कैप्टन हॉकिंस के नेतृत्व में हेक्टर नाम का एक अंग्रेजी जहाज जो है वो सूरत के बंदरगाह पे आता है और ये समय है 1608 का। यहाँ तक कहानी हमने सुनी। आगे की कहानी ये कहती है कि कैप्टन हॉकिंस वो पहले अंग्रेज थे जिन्होंने कि समुद्र के रास्ते भारत की जमीन पे कदम रखा था। हॉकिंस जो कि तुर्की भाषा बोल सकता था, ये इसके लिए बड़ा ही प्लस पॉइंट था। अकबर के नाम जेम्स प्रथम का पत्र लेकर पहुंचता है और मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में पहुंचता है। अकबर के नाम वो पत्र था, लेकिन जब तक पहुंचते हैं तब तक अकबर की मृत्यु हो गई रहती है और जहांगीर गद्दी पर आसीन रहता है। तो कैप्टन मिडल्टन का समय आता है, सुवाली में ये पुर्तगालियों का जो जहाजी बेड़ा है उसको परास्त कर देता है। ये समय है 1611 का। और पुर्तगालियों को पराजित करने की वजह से जहांगीर इससे बहुत खुश होता है, क्योंकि जहांगीर या जितने भी मुगल बादशाह हैं वो पुर्तगालियों से कतई त्रस्त रहते हैं, क्योंकि ये मनमानी ज़्यादा करते हैं। तो त्रस्त रहते हैं तो ये चाहते हैं कि कोई ना कोई ऐसा मिल जाए जो कि इनका काम कर दे और इन्हें उस लड़ाई में ना कूदना पड़े, आराम से ये रहें अपना। तो अंग्रेज़ ये काम करते हैं, पुर्तगालियों से लोहा लेते हैं और मुगल बादशाहों का रास्ता साफ करते हैं। असल में वो अपना फ़ायदा कमा रहे होते हैं। तो इस तरीके से जहांगीर अंग्रेज़ों से बड़ा प्रभावित होता है। प्रभावित हुआ तो इसका फ़ायदा अंग्रेज़ों को मिलेगा। 1613 में उसने अंग्रेज़ों को सूरत में स्थायी कारखाना, ये देखिए, स्थायी कारखाना स्थापित करने की अनुमति दे दी। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने का काम यही होता है। इसके बाद आप देखें, इसके पहले 1611 में, मतलब कतई अंदाजा मुगल बादशाहों को ये नहीं रहा होगा कि उनकी सत्ता को जड़ से उखाड़ कर अंग्रेज कुछ समय बाद फेंक देंगे। तो इसीलिए बाहरी जो विदेशी होते हैं उनको शह देने से पहले सौ बार सोचना चाहिए। ये सीख हमें अपने इतिहास से मिलती है।
यहाँ वो कहावत जो है वो सार्थक सिद्ध होती है कि अंगुली पकड़ाई तो उन्होंने पूरी जो बाह है जिसे कि पहुँचा कहा जाता है उसे पकड़ लिया और सिर पर बैठ गए। तो वो कहानी है। फ़िलहाल अब इसमें देखें कि 1611 में मसूलीपत्तनम मसूलीपत्तनम यानी मछलीपट्टनम, वहाँ पे अंग्रेज़ अपनी एक व्यापारिक कोठी स्थापित करते हैं। इसमें डेट ज़रूर याद रखिएगा, इसी से आप सीक्वेंस बैठा पाएँगे। और यह गोलकुंडा राज्य का प्रमुख बंदरगाह हुआ करता था, मछलीपट्टनम। अंग्रेज़ों ने 1626 में अरमा गाँव में एक दूसरी कोठी खोल ली। 1632 का समय आता है, एक गोल्डन फरमान जारी होता है गोलकुंडा के सुल्तान के द्वारा अंग्रेज़ों के लिए। परिणाम क्या होता है, इसके हिसाब से 500 पैगोडा सालाना देने पे ये कर है या फिर एक तरह से राजस्व आप कह सकते हैं, उतना देने पर उन्हें गोलकुंडा राज्य के बंदरगाहों से आज़ादी से व्यापार करने की छूट मिल जाती है। मतलब वो अपना गोलकुंडा के जो बंदरगाह है उसको अपनी मर्ज़ी से यूज़ कर सकते हैं, मात्र उन्हें 500 पैगोडा चुकाना है। इसके बाद आप देखें कि सोलह का समय आता है। फ्रांसिस डे जो है इसने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर लिया और वहाँ पे एक फोर्टिफिकेशन करवाया, किलाबंद कोठी बनवाई और बाद में इसी किलाबंद कोठी का नाम पड़ता है फोर्ट सेंट जॉर्ज। ठीक है, फोर्ट सेंट जॉर्ज ये कोठी थी। 1615 का टाइम आता है, सर टॉमस रो जहांगीर के दरबार में आता है, अंग्रेजी व्यापार के लिए कुछ सुविधाएँ प्राप्त करता है। 1623 का जो समय है उसमें आप देखें कौन कौन से क्षेत्र हैं। अंग्रेजों ने सूरत, भड़ोच, अहमदाबाद, आगरा, मसूलीपत्तनम यहाँ पे अपनी फैक्ट्रियाँ स्थापित की। 1630 में मैड्रिड की संधि होती है। नतीजा ये होता है कि पूर्वी व्यापार में अंग्रेजों एवं पुर्तगालियों के बीच में संघर्ष को समाप्त करने का फैसला किया गया। इनके बीच में टकराव शुरू हो गया था, तो वो आपने देखा। 1634 का टाइम है। अब जो 1634 का समय है, इस समय सूरत कोठी जो थी अंग्रेज़ों की, वहाँ के अंग्रेज अध्यक्ष और गोवा का जो पुर्तगाली वायसराय था, उन्होंने एक समझौता ज्ञापन या समझौता पत्र जो है उस पर हस्ताक्षर किया। नतीजा ये होता है कि भारत में व्यापार जो था उसमें अंग्रेज़ों और पुर्तगालियों के लिए आपस में व्यापारिक सहयोग करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था। अंग्रेज़ों को ये लगता है कि अब पुर्तगालियों से लड़ते रहेंगे और मुगल बादशाहों को सपोर्ट करते रहेंगे तो सिर्फ इतने से बात नहीं बनेगी, इसलिए अंग्रेज़ अब यहाँ पे अपनी खिचड़ी पकाना शुरू करते हैं, वो पुर्तगालियों के साथ मित्रता कर लेते हैं। अब 1642 का समय आता है। 1642 में क्या होता है, पुर्तगाल के शासक जॉन चतुर्थ जो हैं उन्होंने इंग्लैंड के राजा चार्ल्स प्रथम से सूरत गोवा समझौते की पुष्टि की और इसके बाद दोनों देशों के बीच में एक स्वतंत्र व्यापार की स्थापना के लिए संधि होती है। संधि का मतलब है कि शांति बहाल होती और शांति बहाल होती है तो उसके बाद वैवाहिक संबंध जुड़ जाते हैं। तो वैवाहिक संबंध जब जुड़ते हैं तो उसमें आप देख रहे हैं कि इंग्लैंड के राजा चार्ल्स द्वितीय जो हैं, इनका विवाह पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन के साथ होता है और दहेज में इनको मिलता है बम्बई। दहेज देने का रिवाज तो जमाने से है, अच्छी परंपरा नहीं है लेकिन चलती है। तो यहाँ दहेज में अपनी चीज़ें दी जाती है ना, मतलब लड़की का पिता जो होता है वो अपनी मेहनत की कमाई से देता है और लड़के वाले जो है वो बिना किसी शर्म के उसको वसूलते हैं, ठीक है। तो ये एक परंपरा है, किसी को अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन हकीकत तो यही है। तो इसमें होता ये था कि पहले के समय में जितनी कब्जे में ली गई ज़मीन या संपत्ति होती थी उसको भी अपना ही माना जाता था। तो यहाँ पुर्तगालियों को लगता है कि भाई बम्बई तो हमारा है, जबकि वो हमारा रहता है, तो दहेज में दे दिया। अब ये दहेज में अंग्रेज़ों को प्राप्त हो जाता है, तो यहाँ पे क्या करते हैं, अपना व्यापार स्थापित करते हैं। देखिए चार्ल्स द्वितीय ने बम्बई का जो द्वीप है, मतलब कौन से द्वीप पर बसा हुआ है बम्बई, जरा बताइएगा। बम्बई शहर जो है वो कौन से द्वीप पर बसा हुआ है? वो भी एक द्वीप पर ही बसा है, समुद्र का वो एक द्वीपीय क्षेत्र है। तो उस द्वीप का नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो बम्बई का जो द्वीप है उसको 10 पाउंड वार्षिक किराया लेके ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया, मतलब व्यापार के लिए दे दिया, कहने का मतलब ये। और सोलह में क्या होता है, नई घटना आप देख रहे हैं कि सूरत की जगह बम्बई अंग्रेजों की मुख्य व्यापारिक बस्ती बन गई, ये पहले से ही आर्थिक क्षेत्र बना हुआ है। 1630 के बाद उत्तर पूर्व में प्रभाव बढ़ने लगता है अंग्रेजों का, और 1633 में उड़ीसा का जो महानदी का मुहाना क्षेत्र है वहाँ पे हरिहरपुर नाम की जगह है और है बालासोर, यहाँ पे अपनी फैक्ट्री लगा लेते हैं, तटवर्ती इलाका। सोलह सौ इक्यावन का जो टाइम है उसमें हुगली में एक ब्रिजमैन के अधीन खोली गई, मतलब कोठियाँ अब एक के बाद एक जो है वो खुलने लगती। इसके बाद पटना, ढाका, कासिम बाजार में भी अपनी जड़ जमा लेते हैं, वहां भी अपने कारखाने स्थापित कर लेते हैं। सोलह सौ अट्ठावन का समय आता है और बंगाल, बिहार, उड़ीसा, कोरोमंडल, समुद्र तट सभी बस्तियां जो है वो फोर्ट सेंट जॉर्ज के अधीन हो जाती हैं। सोलह सौ उनहत्तर में सर जॉर्ज ऑक्सनडेल जो है इसके उत्तराधिकारी के रूप में, मतलब इनके उत्तराधिकारी के रूप में जेराल्ड ओंगियार ये सूरत प्रेसिडेंसी और बंबई का गवर्नर बनता है। ओंगियार का नाम आप देखते हैं ना बंबई के गवर्नर के तौर पे, तो उनका पूरा हिस्ट्री और बायोडाटा यहाँ पे दिया हुआ है जिसे कि आप समझें। आपने मध्यकालीन इतिहास में देखा कि राजपूत राजाओं ने अपने आपसी झगड़े को निपटाने के लिए मुगलों को बुलावा दिया, यानी बाबर को इनवाइट किया। बाबर यहाँ आता है और कब्जा कर लेता है, तो वहां से मुगल वंश की स्थापना होती है। अब मुगल वंश की स्थापना हुई, मुगल वंश जो है वो शाहजहां तक, जहांगीर तक ठीक ठाक चल लेता है, लेकिन जहांगीर के समय से ये विदेशी आना शुरू हो जाते हैं और बाद में इनका प्रभाव बढ़ने लगता है। शुरुआत में मुगल इन्हें अपना हितैषी समझते हैं, मतलब इसमें से कुछ को, जैसे अंग्रेजों को। पुर्तगाली परेशान कर रहे हैं तो ये अंग्रेजों से मदद लेते हैं, अंग्रेज परेशान कर रहे हैं तो फिर किसी तीसरे से मदद लेंगे। लेकिन ये ये नहीं समझ पाते कि ये असल में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे हैं और जिस ज़मीन पे इन्होंने कब्जा किया हुआ है उसको वो अपने कब्जे में लेकर इन्हें बेदखल कर सकते हैं। तो परिणाम यहाँ क्या होता है आप देखिए। अठारहवीं शताब्दी का जो पूर्वार्ध था वहाँ पे महान मुगल शासन, महान मुगल शासन का मतलब है कि बाबर से शुरू होकर औरंगजेब तक, तो वो जो महान मुगल शासन था उसकी शक्ति और प्रतिष्ठा का भारी पतन होता है। उसके पीछे कई सारे कारण थे। मुगल शासक औरंगजेब की मृत्यु होती है तीन मार्च 1707 को अहमदनगर में। मतलब जो विघटन है वो तो औरंगजेब के ही समय में शुरू हो जाता है, उसके पीछे ज़्यादातर उसकी नीतियाँ जिम्मेदार रहती हैं। काफ़ी कठोर और कट्टर नीतियाँ होती हैं जिसको कि लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और बगावतों पर बगावतें होती हैं।
लेकिन कुल मिलाकर अपने मिलिट्री प्रशासन की वजह से औरंगज़ेब जो है वो स्थितियों को नियंत्रण में रखता है। लेकिन 1707 में जब अहमदनगर में दक्षिण भारत में इसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद इसके पुत्र जो है वो आपस में ही लड़ने में व्यस्त हो जाते हैं। और तीन बेटे इसके ज़िंदा थे। अकबर प्रथम जो कि औरंगज़ेब का सबसे पहला बेटा था, वो मर चुका था। अकबर द्वितीय को आप बाद में देखते हैं, जो कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देता है तो वो तो बाद में। अब तीन बेटे जो ज़िंदा थे, उसमें मुअज्जम, आज़म और कामबख्श का नाम आप देखते हैं। उत्तराधिकार की लड़ाई यहाँ भी होती है, हालाँकि उतनी घमासान लड़ाई नहीं होती है, जो कि शाहजहां के बेटों में थी। अब यहाँ औरंगज़ेब की जो गलत नीतियाँ हैं, उसमें मुगल साम्राज्य की स्थिरता प्रभावित होती है। औरंगज़ेब की नीतियाँ ही असल में कब्रगाह बन जाती हैं। उसने जो नीतियाँ अपनाई, वो तत्कालीन मतलब जो उस समय की स्थितियाँ थी, उसके लिए ठीक नहीं थी। इसीलिए कहा गया ना पीछे कि दारा शिकोह अगर बादशाह बना होता तो स्थितियाँ दूसरी रहती। अब यहाँ पर आप देखें कि सैनिक और प्रशासनिक व्यवस्था औरंगज़ेब की अंतिम तक एकदम चाक चौबंद थी मतलब दबाने वाला काम इसने बखूबी किया था और दबाने के लिए इसके पास संसाधन भी थे। तो आवाज़ दबा दबा कर इसने लोगों को चुप करा दिया। तो उस समय तक तो सब कुछ शांत रहता है, अंदर अंदर गुस्सा उबल रहा होता है, लेकिन ऊपर से सब कुछ बलपूर्वक दबा दिया जाता है। लेकिन जैसे ही मृत्यु होती है तो 1707 तक तो वहाँ तक आते आते सब बेकाबू हो जाता है, वहाँ तक ये दो स्तंभ ठीक थे, आगे वो स्तंभ भी ढह जाते हैं। तो अब यहाँ से शुरू होता है, देखिए जजाऊ का युद्ध अब ये पूछा जाता है। जजाऊ का युद्ध हुआ था 18 जून 1707 में, बहादुर शाह ने आज़म को पराजित किया और न सिर्फ़ पराजित किया बल्कि समाप्त कर दिया। उसके बाद बीजापुर का युद्ध होता है जनवरी 1709 में, बहादुर शाह और कामबख्श के बीच में होता है। कामबख्श घायल हो जाता है, बाद में मर जाता है, युद्ध के मैदान में नहीं मरता है, ध्यान दीजिएगा। तो कुल मिलाकर यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो जा रही है कि बहादुर शाह जो है वो बहादुर है, भले ही सपोर्ट पाकर। तो अब ये राजा बनेंगे। तो बहादुर शाह प्रथम के नाम से ये सिंहासन पर बैठता है, इसी को शाह आलम प्रथम भी कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा। शाह आलम द्वितीय को हम बक्सर वाले रिस्पेक्ट में देखते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखें कि बहादुर शाह प्रथम और शाह आलम प्रथम जो है वो एक ही है। 1707 से लेकर ये 1712 तक रूल करता है, ज़्यादा समय तक नहीं। और इसमें शाह बेखबर की जो उपाधि है, इसको खफी खां ने दी थी। ये बेखबर रहा करता था राजकाज। तो ये सारी चीज़ें हैं और बेखबर रहने के पीछे जो रीज़न है वो आप देख रहे हैं, ज़्यादा उम्र में ये बादशाह बनता है। लेकिन ऐसी भी कोई बड़ी बात नहीं है, ज़्यादा उम्र में बहुत सारे सम्राट जो हैं वो तख्त पर आसीन होते हैं, लेकिन इसकी तरह निष्क्रिय नहीं रहते हैं। तिरसठ वर्ष की उम्र में ये सम्राट बनता है और शांतिप्रिय नीति को अपनाता है। ठीक है, पचास के ऊपर वाले जितने बादशाह बनते हैं तो वो ज़्यादातर शांतिपूर्ण नीति को ही अपनाते हैं, क्योंकि इस उम्र को पार कर लेने के बाद आदमी को ये एहसास होता है कि लड़ाई झगड़े में कुछ रखा नहीं। तो ये एक बात है। अच्छा अब सोलह सौ नवासी का जो समय है, मुगलों की कैद में रह रहे शिवाजी के पौत्र शाहू जी को ये मुक्त करा देता है, ये एक अच्छा काम करता है। नतीजा क्या होता है? मराठे तो खुश होंगे ही तो मराठों के साथ हो जाती है मित्रता। मराठे जो कि पहले से देख रहे थे कि मुगल बादशाहों की क्या नीतियाँ हैं, वो हमें कुचलना चाहते हैं, लेकिन अब यहाँ देखते हैं कि यहाँ तो माया ही बदल गई है। तो ऐसे में ये मित्र बन जाते हैं। और इनके समय में सिख नेता बंदर बंदा बहादुर जो है, इनका ओरिजिनल नाम क्या था ये आपको बताना है। बंदा बहादुर तो इन्हें कहा जाता था, लेकिन इनका जो वास्तविक नाम है वो क्या था? तो बंदा बहादुर ने 1710 में सरहिंद को जीत लिया। अब यहाँ बंदा बहादुर की जो अवस्थिति है, उपस्थिति है, उसको आप देख रहे हैं। लेकिन 1711 ये जो समय है, मुगलों ने फिर से सरहिंद को वापस प्राप्त कर लिया।
और इनके दरबार में 1711 में डचों का एक शिष्टमंडल आता है। स्वागत में एक पुर्तगाली स्त्री जो है उसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और ये जो पुर्तगाली स्त्री थी इसका नाम था जूलियाना और इसे अपनी फारसी और मुगली भाषा में बीबी और फिदवा की उपाधि दी गई। इसके बाद आप देखें कि बहादुर शाह प्रथम के लिए सर सिडनी ओवल का कथन था कि ये अंतिम मुगल सम्राट था जिसके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते थे। अच्छे शब्द का मतलब क्या? सहिष्णुता। लेकिन सम्राट बनने की काबिलियत इनमें से एक के पास भी नहीं थी। जो शुरुआती मुगल सम्राट आप देखते हैं ना, माने बादशाह, बाबर से लेकर औरंगज़ेब तक, नीतियाँ चाहे जिसकी भी जैसी रही हो, लेकिन शासन संभालने की काबिलियत सबके पास थी। इतना तो था, तभी शासन को उन्होंने मज़बूत बनाया। लेकिन उसके बाद जितने उत्तर मुगलकालीन आपको बादशाह दिखाई देंगे, वो सिर्फ़ नाम मात्र के बादशाह थे। मतलब बाहरी शक्तियों का हस्तक्षेप रहे या न रहे, लेकिन बना बनाया जो ऐशो आराम उनको उपहार में मिल गया था, उसका नतीजा ये होता है कि वो बहुत ज़्यादा योग्य नहीं रह जाते। तो ये बात है। अब इसके बाद बहादुर शाह प्रथम की मृत्यु होती है 27 फरवरी 1712 में, और एक बार फिर से घमासान मच जाता है कि गद्दी पर कौन बैठेगा। अब यहाँ जो उत्तराधिकार का युद्ध होता है, उसका कारण बहादुर शाह का शव, मतलब उत्तराधिकार के युद्ध की वजह से बहादुर शाह का जो शव है वो एक साल तक दफनाया ही नहीं जा सका। अब ये देखिए कितनी विडंबना है, मतलब गद्दी पर बैठना ज़्यादा आवश्यक था, पिता जो है वो गए भाड़ में। ये आपने देखा। अब इसके बाद बहादुर शाह प्रथम के बाद जो उत्तराधिकार का युद्ध होता है उसमें कौन कौन रहता है और किसका सपोर्ट रहता है वो जान लीजिए। देखिए, बहादुर शाह प्रथम के चार बेटे थे। चार बेटों में जहांदार शाह, अजीमुल शान, रफ़ीउल शान और जहान शाह, इनके बीच में होती है लड़ाई। और ईरानी दल दल इसमें काम कर रहा था, जिस पीछे आपने तुर्की सरदारों का दल देखा था और तमाम जो गुट हैं जो कि पीछे से काम करते थे, किंग मेकर का काम करते थे, वैसे ही ईरानी दल के नेता थे जुल्फिकार खां। उनकी सहायता से जहांदार शाह, जुल्फिकार खां क्या करता है, उसमें से सबसे अपने काम का जो आदमी होता है उसको चुन लेता है, तो जहांदार शाह इसमें उसके योग्य रहता है, मतलब उसके, उसकी बात मानने वाला रहता है, तो इसको ये सपोर्ट करता है जहांदार शाह, यहाँ से सम्राट बन जाता है। तो अगला, अगला जो मुगल बादशाह आप देख रहे हैं वो जहांदार शाह है और ये 1712 से लेकर 13 तक ही रूल कर पाता है। इनका जो वास्तविक शासन है वो आपने पहले ही समझ लिया है कि जुल्फिकार खां के ही रहमो करम से ये सिंहासन पर बैठता है। तो वास्तविक जो प्रशासन है वो वजीर के हाथ में रहता है। वजीर यानी प्रधानमंत्री, मंत्री, मंत्री में भी कौन, सबसे ऊपर वाला यानी प्रधानमंत्री। तो जुल्फिकार खां के हाथ में रहता है। और जहांदार शाह ने आमिर, आमेर के राजा सवाई जय सिंह को मालवा का सूबेदार बना दिया, मिर्जा की उपाधि दी। तो ये मिर्जा की उपाधि कब दी और कैसे दी ये पूछा जाता है, आपको मालूम होना चाहिए। इसने मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को गुजरात का सूबेदार बनाया, महाराज की उपाधि दी, मतलब राजपूतों के साथ यहाँ मैत्रीपूर्ण संबंध दिखाई दे रहे हैं। जहांदार शाह के समय में जजिया को समाप्त कर दिया गया, ये देखिए। और जहांदार शाह जो है ये लाल कुंवरी नाम के एक वैश्या से प्रेम करते थे।
जहांदार शाह ने मराठों को दक्कन में चौथ और सरदेशमुखी वसूलने का अधिकार दिया, लेकिन इसकी वसूली मुगल अधिकारी करते थे, मराठे वसूल नहीं सकते थे। ये एक बात। फर्रुख शियर ने सैयद बंधुओं की सहायता से 11 फरवरी 1713 का जो टाइम था उसमें सम्राट को पराजित किया और मार डाला। तो अब यहाँ से फर्रुख शियर का जो टाइम है वो स्टार्ट होता है। और इस समय का जो पूरा मुगल दरबार हुआ करता था उसमें हिंदुस्तानी दल के नेता सैयद बंधु अब्दुल्ला खां और हुसैन अली, इनकी सहायता चलती थी, मतलब यही किंग मेकर की भूमिका में थे। तो जो सैयद बंधु थे वो सिंहासन पर बैठाने का काम करते हैं फर्रुख शियर को। अब्दुल्ला खां को इसमें वजीर का पद प्राप्त होता है और हुसैन अली जो है इन्हें मीर बख्शी बनाया जाता है। फर्रुख शियर के द्वारा अब्दुल्ला खां को बहुत सारी उपाधियां दी जाती है, भाई क्यों न दी जाए, इन्हीं के मदद से वो सम्राट बना रहता है। तो यहाँ जो उपाधियां दी जाती हैं इसमें नवाब कुतुब मुल्क की उपाधि, यमीनुद्दौला की उपाधि, इसके अलावा सैयद अब्दुल्ला खां की उपाधि, बहादुर की उपाधि, जफ़र जंग की उपाधि, सिपह सालार की उपाधि, यार वफादार की उपाधि, इस तरह की उपाधियाँ दी जाती हैं। तो ये पूछा जाता है कि कौन सी उपाधियाँ। और हुसैन अली को जो उपाधियाँ दी जाती हैं उसमें उमादुतुल मिल्क की, मुल्क की उपाधि दी जाती है, इसके अलावा अमीरुल उमरा कहा जाता है, बहादुर फिरोज जंग कहा जाता है, सिपह सालार इनको भी कहा जाता है। सिख नेता बंदा बहादुर की फर्रुख शियर के समय में हत्या कर दी गई थी और सैयद बंधुओं ने मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ की सहायता से फर्रुख शियर को मरवा डाला। फर्रुख शियर को घृणित कायर कहा गया है। अब दो छोटे छोटे बादशाह बनते हैं जो कि बस गिनती के शासन में रहते हैं। इसमें रफ़ीउद्दौला और रफ़ीउद्दरजात, सबसे पहले दर्जात को देखते हैं। ये सबसे कम समय तक शासन करने वाला मुगल बादशाह था और सैयद बंधुओं की सहायता से ये सिंहासन पर बैठता है और उन्हीं की सहायता से हटा भी दिया जाता है। इसके बाद दौला मतलब रफ़ीउद्दौला जो है ये सिंहासन पर बैठता है 6 जून से लेकर 17 सितंबर। बताइए ऐसा शासनकाल। तो 6 जून से लेकर 17 सितंबर 1719 और सैयद बंधुओं की सहायता से ये बैठता है। शाहजहां द्वितीय की इसने उपाधि धारण की थी, तो ये एक चीज़ हो सकती है जो कि पूछी जाए। इसके बाद आता है मोहम्मद शाह। इसका शासन जो है वो थोड़ा लंबा रहता है, लेकिन इसमें बड़ी ही त्रासदियाँ होती हैं साम्राज्य के साथ। तो रोशन अख्तर इसका मूल नाम था और इसने मोहम्मद शाह की उपाधि को धारण किया और सैयद बंधुओं की ही मदद से ये सिंहासन को प्राप्त करता है और इसी के समय में सैयद बंधु समाप्त हो जाते हैं। अगर जिंदा रहे होते तो इसको भी भगा दिए होते, लेकिन ऐसा नहीं होता, उनकी ही मृत्यु हो जाती है, उनका अंत हो जाता है, मतलब हत्या करवा दी जाती है असल में। ये 1722 का समय। तो इसके समय में ही आप देखते हैं कि नादिर शाह का हमला होता है, ये सत्रह सौ उनतालीस का समय है। और शाहजहां का जो तख्ते ताउस था, मयूर सिंहासन, जो कि काफ़ी बहुमूल्य रत्नों से जड़ा हुआ था और कोहिनूर हीरा, ये सब जो है ये अंतिम रूप से इसी के पास थे, मोहम्मद शाह के पास। और तख्ते ताउस यानी मयूर सिंहासन पर बैठने वाला ये अंतिम शासक था, क्योंकि उसके बाद इसे नादिर शाह लूट कर ले जाता है। इसी के समय में बंगाल, अवध और हैदराबाद स्वतंत्र राज्यों की स्थापना होती है और ये उसमें अपनी सहमति देता है। जैसे कि हैदराबाद में चिनकिलिच खां के द्वारा निजामशाही की स्थापना होती है, निजामुल मुल्क की उपाधि, और बुरहानुल मुल्क की उपाधि सादत खां को दी, दी जाती है, जो कि अवध में स्वतंत्र राज्य की स्थापना करता है। तो ऐसे करके जो बंगाल, अवध और हैदराबाद है वहाँ स्वतंत्र राज्य बनते हैं। और मोहम्मद शाह के शासनकाल में अहमद शाह अब्दाली जो है ये भारत पर हमला करता है और अहमद शाह अब्दाली नादिर शाह का उत्तराधिकारी था। नादिर शाह जो लूट कर गया था, बचा खुचा ये लूट कर ले जाता है।
और मोहम्मद शाह ने 1720 का जो समय था जजिया को अंतिम रूप से प्रतिबंधित कर दिया, मतलब ये अंतिम रूप से समाप्त करने की बात हो रही है। मोहम्मद शाह के शासनकाल में नादिर शाह ने सत्रह सौ उनतालीस में भारत पर हमला किया था और करनाल के युद्ध में मुगल मुगल सेना को पराजित किया था। अब मोहम्मद शाह की अगर बात करें तो ये बड़े ही रंगीन मिजाज का था, मतलब रास रंग में इसकी रुचि थी। ये पशु युद्धों को देखने में या नृत्य संगीत सुनने में और जो दरबारी नर्तक थे उनका नृत्य देखने में ज़्यादा समय व्यतीत करता था। तो इसको रंगीला कहे जाने के पीछे जो वजह है वो बता दी गई। अब देखिए नादिर शाह का हमला होता है तो इसमें कुछ चीज़ें जाननी चाहिए। सत्रह सौ उनतालीस का समय है, इसे ईरान का नेपोलियन कहा जाता था। ये ईरान का नेपोलियन जो उपाधि है वो नादिर शाह की है, वैसे ये फारस का शासक था। और नादिर शाह तहमास्प शाह की मृत्यु के बाद फारस का शासक बनता है और ये समय था 1736 का, मतलब 1736 में ये सिंहासन संभालता है और सत्रह सौ उनतालीस में भारत में आ जाता है। 11 जून 1738 को ये गजनी में प्रवेश करता है। काबुल का शासक जो था वो नादिर खां के, माफ कीजिए, काबुल का शासक जो है उसका नाम है नादिर खां। वो नादिर शाह के आगे बिना कोई प्रतिरोध किए, मतलब बिना विरोध किए अपनी अधीनता स्वीकार कर लेता है, मतलब वो इसी में अपनी भलाई समझता है। और इसके बाद 29 जून को नादिर शाह ने काबुल पर अधिकार कर लिया और अटक के स्थान पर सिंधु नदी को ये पार करने का काम करता है और लाहौर पे कब्जा कर लेता है। तो बाहरी क्षेत्रों को ये कब्जियाते हुए आगे बढ़ता है और सत्रह सौ उनतालीस फरवरी का जो समय है ये पंजाब पर हमला करता है और वहाँ पर होता है करनाल का युद्ध, और वहाँ से होते हुए ये राजधानी क्षेत्र दिल्ली की ओर प्रस्थान करता है और अंत में वहाँ पहुँच जाता है। तो ये बातें हमने देखी। अहमद शाह अब्दाली को देख लेते हैं तो नादिर शाह की हत्या हो जाती है सत्रह सौ सैंतालीस में। ऐसे जो नृशंस लोग होते हैं उनको मारने वाले और उनके भी दुश्मन हजारों होते हैं। तो नादिर शाह की हत्या कर दी जाती है और अहमद शाह अब्दाली जो है वो कंधार का स्वतंत्र शासक बन जाता है। अब्दाली ने शीघ्र ही काबुल को जीत लिया और आधुनिक अफगान राज्य की नींव रखी। ये एक इसमें काम आप देख रहे हैं। तो अब्दाली ने क्या किया, कुल मिलाकर भारत पर सात बार आक्रमण किए। ये भी जो है ये बार बार हमला करता है और सत्रह सौ अड़तालीस में अब्दाली का पहला हमला पंजाब पर होता है जो कि असफल रहता है। फिर सत्रह सौ उनचास में एक बार फिर से ये पंजाब पर अटैक करता है और वहां का जो गवर्नर था मुइनुल मुल्क उसको परास्त कर देता है। तीसरा हमला ये सत्रह सौ बावन में करता है और सम्राट ने अब्दाली को पंजाब और सिंध का प्रदेश दे दिया। मतलब एक बार हमला करता है तो हारता है, दूसरी बार हमला करता है तो जीतता है, अगली बार हमला करता है तो पूरे क्षेत्र को कब्जे में लेकर आगे बढ़ने का काम करता है। फिर इसके बाद सत्रह सौ सत्तावन दिल्ली में ये प्रवेश कर जाता है, मथुरा आगरा में जबरदस्त लूटपाट करता है और यहाँ से वापस लौटते समय अब्दाली ने आलमगीर द्वितीय को सम्राट बना दिया और इमादुल मुल्क को वरी, वजीर बनाने का काम किया, जबकि रुहेला सरदार थे नजीबुद्दौला, इनको ये मीर बख्शी के पद पे रखता है और अपना एजेंट बना लेता है। तो ये सारी नियुक्ति करके ये वहां से जाता है। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ की बात है, अहमद शाह अब्दाली का टकराव होता है मराठों के साथ और ये पानीपत का तीसरा युद्ध था जिसमें कि मराठे हार जाते हैं। और दुर्भाग्य की बात है कि इसके बाद मराठा शक्ति जो है वो बिखर जाती। पानीपत के युद्ध के समय अहमद शाह अब्दाली ने दिल्ली छोड़ने से पहले शाह आलम को सम्राट और इमादुल मुल्क को वजीर बनाया था और नजीबुद्दौला जो है वो मीर बख्शी रहता है।
तो ये सब है। और पानीपत का जब तीसरा युद्ध हो रहा था तो उस समय शाह आलम द्वितीय का ही रूल चल रहा था, ये ध्यान दीजिएगा। तो शाह आलम द्वितीय जो है वो कई मायनों में खास है, इसको देख लेते हैं। देखिए, आलमगीर द्वितीय की जब हत्या हो जाती है मुगल बादशाहों के क्रम में, आलमगीर द्वितीय को जब मार डाला जाता है तो उसका, उसके बाद जो उत्तराधिकारी है वो शाह आलम द्वितीय, ये मुगल बादशाह के तौर पे सिंहासन पर बैठता है। शाह आलम द्वितीय का असली नाम था अली गौहर, ठीक है, अली गौहर के नाम से ये अपने बचपन के तौर पे जाना जाता था, मतलब बचपन का नाम होता है, मूल नाम होता है। और इसके समय में पानीपत का तीसरा युद्ध होता है। और पानीपत के तीसरे युद्ध की जो यहाँ तारीख दी है वो सही नहीं है, 1761 होगा ना कि 1716। यहाँ जो तारीख है ना इसे सुधार लीजिएगा। तो पानीपत का तीसरा युद्ध होता है भाई, इसी के समय में बक्सर का युद्ध होता है। और बक्सर का युद्ध होगा तो फिर बीच में आप देख रहे हैं कि सत्रह सौ सत्तावन प्लासी वाला भी इसी के समय में होता है, हालाँकि क्षेत्र इसका नहीं रहता है, वो बंगाल है। तो बक्सर के युद्ध में निर्णायक युद्ध रहता है, यहाँ से अंग्रेज जो है वो एकदम से हावी हो जाते हैं और नवाब मीर कासिम का साथ देता है शाह आलम द्वितीय और साथ में शुजाउद्दौला जो कि अवध का नवाब था वो भी इसमें इन्वॉल्व रहता है। तीनों की संयुक्त सेना अंग्रेजों से लोहा लेती है लेकिन तब भी जीत नहीं पाती। तो एक बार फिर से अंग्रेज जीतते हैं और यहीं से सारा निर्णय हो जाता है। अगले ही साल इलाहाबाद की संधि होती है सत्रह सौ पैंसठ में और ये फैसला हो जाता है कि भारत में कौन सी शक्ति आगे शासन करने वाली। तो देख लेते हैं प्लासी के युद्ध, बक्सर के युद्ध और कुछ संधियों को। प्लासी के युद्ध की अगर चर्चा करें तो ये 23 जून सत्रह सौ सत्तावन का है। प्लासी का युद्ध, ये तारीख आप याद रखिएगा। नवाब सिराजुद्दौला की सेना और रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में जो ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी थी उसके बीच में ये लड़ा गया था। इसमें सिराजुद्दौला के जो प्रमुख खास लोग रहते हैं वो उसे धोखा देते हैं, विशेष रूप से मीर जाफर। ये पश्चिम बंगाल राज्य का जो नदिया जिला है वहां पे भागीरथी के तट पे लड़ा गया था, ये ध्यान दीजिएगा। यहाँ जो तट है वो भागीरथी का है। और सिराजुद्दौला की सेना लगभग पचास हजार की थी और अंग्रेजों की सेना मात्र बत्तीस हजार की थी। तो मतलब सैन्य बल के आधार पे और ताकत के आधार पे देखा जाए तो नवाब भारी था और ये चीज़ अंग्रेजों को मालूम थी कि सीधे सीधे अगर लड़ेंगे तो जीत नहीं पाएंगे, इसलिए कूटनीति का सहारा लिया जाता है। और मीर जाफर जो कि सेनापति था, सेना का नेतृत्व कर रहा था, उसको ये लालच दिया जाता है कि अगर तुम हमारी मदद करते हो तो सिराजुद्दौला हार जाएगा, उसके बाद जो अगला नवाब है वो तुम ही बनोगे। और अंग्रेज इस वादे को पूरा भी करते हैं। तो जब नवाब बनने का प्रलोभन दिया जाता है और मीर जाफर जानता है कि अगर वो ऐसा कर देता है तो जरूर सिराजुद्दौला की पराजय होगी, तो वो ऐसा करने के लिए तैयार हो जाता है, तो लालच में आ जाता है। षड्यंत्र में ये शामिल हो जाता है मीर जाफर, अंग्रेजों के साथ मिल गया और सेना का एक बड़ा हिस्सा जो है वो लड़ाई लड़ने से मना ही कर देता है। मतलब जो मीर जाफर के सपोर्ट में रहते हैं वो सारे सैनिक बहका दिए जाते हैं और वो इस युद्ध में शामिल ही नहीं होते। अब सिराजुद्दौला को जब मालूम होता है कि बड़े-बड़े जो सैनिक योद्धा थे, मतलब जो असली ताकत थे, थे सेना की, वो मीर जाफर के साथ हो गए हैं और विश्वासघात कर दिया है। इसमें दुर्लभ राय नाम के एक राजा का भी नाम है। तो वो जान बचाकर वहां से भागता है। पहले तो वो इस आत्मविश्वास में रहता है कि हमारे पास इतनी बड़ी आर्मी है, अंग्रेज हमारा मुकाबला कर ही नहीं पाएंगे, और इसी आत्मविश्वास के चलते वो डट जाता है जाके। लेकिन, लेकिन जब पीछे मुड़ के देखता है तो सेना उसे धोखा दे रही होती है, सेना भाग रही होती है, तो उसके सामने अब अपनी जान बचा के भागने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता है। तो कुल मिलाकर ये भागकर मुर्शिदाबाद पहुंचता है और अपनी पत्नी के साथ पटना भाग जाता है।
लेकिन मीर जाफ़र का जो बेटा है वो इसको खोजता रहता है और अंत में खोज के मार डालता है, क्योंकि मीर जाफ़र को हमेशा ये खटका लगा रहता है कि ये नवाब ज़िंदा है और कभी न कभी वापसी कर लेगा। और सिराजुद्दौला के अंदर स्वतंत्र प्रवृत्ति रहती है तो निश्चित तौर पे वो वापसी कर सकता था। तो मीर जाफ़र अपना रास्ता साफ करना चाहता है तो उसने साफ कर लिया और इस तरह से अंग्रेज़ों का जो षड्यंत्र है वो सफल रहता है। अब मीर कासिम और बक्सर का युद्ध आप देख लीजिए तो मीर कासिम कौन था? अली वर्दी खां के जो उत्तराधिकारी हैं, जितने भी नवाब थे, उसमें हम कह सकते हैं कि मीर कासिम जो था वो सबसे श्रेष्ठ था। सिराजुद्दौला की बात अगर देखी जाए तो उसके अंदर भी कुछ गुण थे, लेकिन उतनी कुशलता नहीं थी। वो सर, जितने भी अंग्रेज़ों के षड्यंत्र या राजनीति के अंदर षड्यंत्र होते हैं, मामले चलते रहते हैं, उनको देर से समझता था। जल्दी उसके अंदर अंदाज़ा लगाने, अंदेशे को भांपने की शक्ति नहीं थी और ये उसके लिए विनाशकारी थी। मीर कासिम काफ़ी सचेत और चतुर था इस मामले में। मीर कासिम अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले जाता है। ऐसा क्यों करता है? क्योंकि मुर्शिदाबाद पूरा अंग्रेज़ों का गढ़ बना हुआ था। अगर वहाँ कुछ भी वो उटपटांग काम करता, मतलब अपनी शक्ति इकट्ठी करने का काम करता, तो अंग्रेज़ उस पर निगाह लगाए रहते। तो इसलिए वो मुंगेर हट जाता है और यहाँ पे एक क्षेत्र में अपनी सैन्य शक्ति को इकट्ठा करने का काम करता है। और वो अंग्रेज़ों की सेना को पूरी अच्छी तरह से देखा रहता है और वो जानता है कि कौन सी टेक्नोलॉजी को अपनाकर अंग्रेज़ सफल हुए हैं। तो वो बिल्कुल यूरोपीय स्टाइल में ही अपनी सेना को हथियार बंद करना और तैयार करना शुरू करता है। मतलब सेना वो अपनी तैयार कर रहा था और मुंगेर में तोपें और तोड़ेदार बंदूकें जो होती हैं, मैच लॉक गन्स जो होती हैं, उनकी व्यवस्था करता है ताकि आराम से अंग्रेज़ों का मुकाबला कर सके। अब तारीख आती है 22 अक्टूबर सत्रह अंग्रेज़ों ने मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की जो सम्मिलित सेना थी उसको बक्सर के युद्ध में परास्त कर दिया। यहाँ थोड़ी सी कमी रह गई। मीर कासिम थोड़ी और शक्ति अगर इकट्ठी कर लेता, जो कि वो कर सकता था, लेकिन बीच में ही वो अंग्रेज़ों के साथ टकराने का काम शुरू कर देता है। मतलब ताकत अभी थोड़ी ही इकट्ठी रहती है, लेकिन वो उससे ज़्यादा आत्मविश्वास अर्जित करके भिड़ने लगता है। नतीजा ये होता है कि अंग्रेज़ों को अंदेशा लग जाता है कि ये कुछ गड़बड़ तो कर रहा है, और इसी का नतीजा होता है कि फिर समय से पहले सब कुछ शुरू हो जाता है। और जब पूर्व नियोजित नहीं होता है तो चीज़ असफल होती है। वही चीज़ यहाँ बक्सर के युद्ध में देखने के लिए मिलती है। नहीं तो फिर क्या ऐसी वजह रही होगी कि इतनी जो संयुक्त सेनाएँ हैं वो लगातार पराजित हो रही हैं। हमारे पास कोई परफेक्ट प्लान नहीं होता था। शक्ति थी लेकिन परफेक्ट प्लान नहीं था। ये चीज़ पहले से ही है। तो कुल मिलाकर मेजर हेक्टर मुनरो के हाथ में अंग्रेज़ों की जो सेना थी उनकी कमान थी, और युद्ध के समय वेसेंटार्ट जो है वो अंग्रेज़ गवर्नर था बंगाल का। सत्रह सौ बासठ का जो समय है उसके अंत में मुंगेर में अंग्रेज़ प्रतिनिधि वेसेंटार्ट ने मीर कासिम से संधि कर ली और अंग्रेज़ों से ली जाने वाली जो चुंगी की राशि है वो नौ प्रतिशत रखी गई। ऐसे कुछ चीज़ों को आप देख रहे हैं। तो बक्सर के, बक्सर का जो युद्ध आप देख रहे हैं ना, उस समय मीर कासिम बंगाल का नवाब नहीं था, ये ध्यान दीजिएगा। वो वहाँ से हटा दिया गया था क्योंकि अंग्रेज़ों को ये पता लग गया था कि वो मनमानी कर रहा है। उसके स्थान पे मीर जाफ़र को फिर से एक बार बंगाल का नवाब बना दिया गया था। शुरुआत में वो रहता है, बीच में मीर कासिम आता है, फिर से मीर जाफ़र इस समय बंगाल का नवाब रहता है और दिल्ली का शासक शाह आलम द्वितीय था। बक्सर के युद्ध की विजय के बाद ही भारत में विश्व भारत में वास्तविक रूप से अगर देखा जाए तो ब्रिटिश प्रभुसत्ता जो है वो स्थापित होती है। सत्रह सौ पैंसठ में मीर जाफ़र की मृत्यु हो जाती है और नमाजुद्दौला जो है ये बंगाल का नवाब बनाया जाता है। नमाजुद्दौला जो है नजमुद्दौला असल में है, माफ़ कीजिएगा। तो नजमुद्दौला जो है ये नवाब बनाया जाता है और ये मीर जाफ़र का बेटा था। ठीक, मीर जाफ़र का बेटा था नजमुद्दौला और ये आगे नवाब बनता है और नवाबशाही जो है वो नाम मात्र की रहती है, ये आप जानते ही। इलाहाबाद की संधि को देख लीजिए, सत्रह सौ पैंसठ। बंगाल के गवर्नर के रूप में क्लाइव जो है वो वापस आता है। दो संधियाँ क्लाइव ने की थी सत्रह सौ पैंसठ में। इलाहाबाद की पहली संधि जो कि 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को होती है, शाह आलम द्वितीय बंगाल के नवाब नजमुद्दौला और क्लाइव के हस्ताक्षर उस पर रहते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा, बंगाल का नवाब उस समय तक नजमुद्दौला बन चुका था। और इलाहाबाद की जो दूसरी संधि है वो सोलह अगस्त को होती है, एक होती है बारह अगस्त को, यहाँ आप देख रहे हैं, और दूसरी वाली जो होती है वो सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को होती है, और वो अवध के नवाब शुजाउद्दौला और क्लाइव के बीच में होती है। ये फर्क है दोनों के बीच का। तो ऐसी जो बारीक अंतर वाली चीजें होती हैं वो अक्सर आयोग पूछता है। इलाहाबाद की दूसरी संधि के हिसाब से शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया और उसे इलाहाबाद में रखा गया। कहाँ रखा गया? तो उसके पूर्वजों के किले में, यानी अकबर के किले में। और इलाहाबाद और कड़े का क्षेत्र जो कि नवाब के द्वारा छोड़ दिया गया था वो शाह आलम को मिल जाता है। 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को अपने फरमान के द्वारा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की जो दीवानी है वो स्थायी रूप से दे दी मजबूरी में। और इस समय Robert Clive East India Company का बंगाल का गवर्नर था, मतलब अब वो बंगाल का गवर्नर बन जाता है। ये चीज़ हम देख रहे थे। जब बंगाल में सत्ता अंग्रेजों के हाथ में आ जाती है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा ये तीनों ही कंट्रोल में आ जाते हैं, लेकिन विशेष रूप से एक बड़ा प्रांत बंगाल। तो बंगाल की अगर बात करें तो कंपनी ने दीवानी कार्य करने के लिए दो दीवान नियुक्त किए थे बंगाल में। ये मोहम्मद रजा खां और बिहार क्षेत्र भी बंगाल के ही अधीन होता था, तो उसमें राजा शिता, राजा शिताब राय को नियुक्त किया था। तो इस तरीके से ये दो दीवान जो हैं ये दीवानी वाला काम देखते थे। और शाह आलम द्वितीय का जो संपूर्ण जीवन है आप देखेंगे कि आपदाओं से ही ग्रस्त रहा है, लगातार जो उठा पटक है इसने झेला है। इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला जीवन किसी भी मुगल बादशाह के द्वारा नहीं झेला गया है। अगर थोड़ा बहुत आप देखना चाहें तो आगे आप बहादुर शाह जफर को देख सकते हैं, यानी बहादुर शाह द्वितीय को। उनका भी जो आधा जीवन था वो बेकार चला जाता है, लेकिन शुरुआती जीवन उनका ठीक ठाक रहता है। तो ये एक चीज़ है। और इसे अंधा कर दिया गया था बाद में, और शाह आलम द्वितीय के समय में ही 1803 में दिल्ली पर भी अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है, तो ये पेंशन भोगी बन के रह जाता है और बाद में मार डाला जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को देख लेते हैं। अब यहाँ पर विद्रोह के केंद्र और नेताओं से ये शुरू होता है। हमारी पहली बगावत थी, मतलब एकजुट होकर लगभग एकजुटता के साथ हमने विद्रोह किया था। हालांकि इतनी भी एकता नहीं थी कि सफलता प्राप्त कर सके, लेकिन फिर भी कोशिश की थी। तो इसमें विद्रोह के केंद्र के तौर पे सबसे पहले दिल्ली, और दिल्ली से जनरल बख्त खां जो है वो नेतृत्व संभाल रहे थे। वैसे तो लीडर के तौर पे बहादुर शाह जफर को चुना गया था, लेकिन वो वयोवृद्ध हो चुके थे, अस्सी वर्ष के आसपास उम्र थी, तो वहां से कमान संभालने का काम बख्त खां ने किया था। इसके बाद कानपुर से नाना साहेब थे, यहाँ आपने देखा, ठीक है। इसके बाद लखनऊ, यहाँ से चूंकि अवध पे कुशासन का आरोप लगा के उसे डलहौजी के द्वारा अठारह सौ छप्पन में विलय कर लिया जाता है। तो वहाँ पर जो नवाब थे ठीक, नवाब वाजिद अली शाह, उनकी बेगम थी हजरत महल, तो वो ये विद्रोह की कमान संभालती हैं अठारह सौ सत्तावन में। लखनऊ क्षेत्र था। इसके बाद बरेली से खान बहादुर है, बिहार से बाबू कुंवर सिंह है, ये जमींदार थे और अपने जमींदार साथियों और बाकी जो रियासत के लोग थे उनके साथ मिलकर ये बड़ा ही कांटे का मुकाबला अंग्रेजों के साथ करते हैं और इनकी भी अवस्था सत्तर पचहत्तर अस्सी के आसपास की रहती है, लेकिन उतने ही जोश के साथ ही अंग्रेजों से लोहा लेते हैं। अब इसके बाद आप देखें फैजाबाद मौलवी अहमदुल्ला के द्वारा यहाँ पे कमान संभाली गई थी। बरेली से खान बहादुर, झांसी से लक्ष्मीबाई हैं, ग्वालियर से तात्या टोपे, सिंधिया तो भाग गया था। इसके बाद गोरखपुर को आप देख रहे हैं गजाधर सिंह के द्वारा कमान संभाली गई थी क्रांति की। फर्रुखाबाद जो क्षेत्र है यहाँ से तब, तफज्जल हुसैन जो है वो क्रांति का नेतृत्व कर रहे थे। सुल्तानपुर से शहीद हसन, संबलपुर से सुरेंद्र शाही, हरियाणा से राव तुलाराम, मथुरा से देवी सिंह। जो आप जानते हैं उनको इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन जिन्हें नहीं जानते हैं नोट कर लीजिएगा। गढ़मंडल क्षेत्र से शंकर शाह और राजा ठाकुर प्रसाद ने क्रांति का नेतृत्व किया था और मेरठ से कदम सिंह ने। सागर क्षेत्र जो है वहां से शेख रमाजान और रायपुर से नारायण सिंह ने किया था। बड़ौत क्षेत्र से शाहमल ने और मंदसौर से शहजादा हुमायूं यानी फिरोज शाह के द्वारा नेतृत्व किया गया था। गोनू के द्वारा छोटा नागपुर के पठारी इलाके से क्रांति की कमान संभाली गई थी। तो ये तो हमने क्रांतिकारियों का देखा अलग अलग क्षेत्र के। अब कौन से अंग्रेज जनरल कौन से क्षेत्र में बगावत को दबाने गए थे उनका नाम आप देखेंगे। तो दिल्ली में भेजा गया था विलोवी को, जॉन निकोलसन को और लेफ्टिनेंट हडसन को। कानपुर में जो विद्रोह हुआ था उसको दबाने के लिए सर ह्यू ह्यूग व्हीलर को भेजा गया था। इसके अलावा कॉलिन कैम्पबेल भी यहाँ पर विद्रोह को दबाने के लिए गए थे। लखनऊ में Henry Lawrence, brigadier English, Henry Havelock, James Outram और कोलिन कैम्पबेल, इसमें से कुछ मारे भी जाते हैं, है ना, लखनऊ वाले विद्रोह में कई जगह पे मारे जाते हैं। लेकिन जरा बताइए इनमें जो नाम दिया है कौन कौन से वहां पर अपनी विद्रोह को दबाने के प्रयास में मारे जाते हैं। झांसी में ह्यूरोज गया था और बनारस में जेम्स नील को भेजा गया था। इस तरीके से अंग्रेज जनरल जो है वो अलग अलग क्षेत्रों में बगावत को दबाने के लिए भेजे गए थे। कुछ और फुटकर चीजें हैं, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे, तो उस समय विस्कॉन्ट पामरस्टन ये सत्ता में थे। और इस विद्रोह के प्रतीक के तौर पे कमल का फूल और रोटी था, यही बांटा गया ताकि क्रांति फैल रही है इसकी सूचना सांकेतिक तरीके से दी जा सके। मिर्जा गालिब जो है ये विद्रोह के प्रत्यक्ष प्रत्यक्षदर्शी उर्दू शायर थे और ये बहादुर शाह जफर के गुरु भी थे। लॉर्ड कैनिंग जो है ये भारत के भारत में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है उस समय गवर्नर जनरल था और बाद में वायसराय भी यही बनता है। डलहौजी के समय में चिंगारी सुलगाई जाती है और बाद में जब लपटें उठने लगती हैं तो उस समय कैनिंग का जमाना आ गया रहता है और उसी के समय में विद्रोह होता है। इसके बाद आप देखें कि विद्रोह के लिए जो दिन निश्चित किया गया था वो इकतीस मई का था, लेकिन उससे पहले ही विद्रोह भड़क जाता है, ठीक। और यही सबसे बड़ी कमी रहती है, सब लोग तैयार नहीं रहते हैं, पता तो सबको रहता है लेकिन ये एकदम से हो जाता है। विद्रोह में भाग न लेने वाले जो वर्ग थे उसमें साहूकार, जमींदार, जितने पढ़े लिखे लोग थे और हाँ किसान भी, मतलब आप समझ रहे हैं समाज का एक बहुत बड़ा हिस्सा इससे अलग था। अगर ये भी जुड़ गए होते, कम से कम इसमें जमींदार या मान लीजिए किसान तक इसमें इन्वॉल्व हो गए होते तो भी ये सफल रहता, लेकिन ऐसा होता नहीं।
और अठारह सौ सत्तावन के बाद फौज को संगठित करने के लिए पील कमीशन का गठन किया जाता है। कारण क्या था? तो कारण वैसे तो बताने की आवश्यकता नहीं है, आप जानते हैं, लेकिन फिर भी राजनीतिक कारण में डलहौजी की जो नीतियां थी वो तो थी ही, उसके अलावा वेलेजली की जो पहले से सहायक संधि वाली नीति चल रही थी उससे भी लोग असंतुष्ट थे। बहादुर शाह जफर के साथ काफ़ी अपमानजनक व्यवहार होता है, तो इससे जो मुस्लिम समाज था वो काफ़ी रुष्ट था। और अवध का जो विलय किया जाता है उससे पूरी अवध प्रेसिडेंसी में एक असंतोष का माहौल था। तो इस तरीके से बहुत सारे विद्रोह के कारण थे। और एक कारण ये भी था, ये तो राजनैतिक कारण है। प्रशासनिक कारण में ये कि देशी भाषा, जितनी भी भाषाएं हमारी थी उनकी उपेक्षा की जाती है और अंग्रेजी का प्रसार किया जाता है। ब्रिटिश शासन के दमनकारी कानून जो थे वो लोगों का दम घोंट रहे थे। सामाजिक और धार्मिक कारण में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है, ये एक धार्मिक कारण। उसके अलावा विधवा विवाह को प्रोत्साहन दिया जाता है, ईसाई मिशनरियों को संरक्षण और हिंदू मुस्लिम मान्यताओं का उपहास किया जाता है, भारतीयों को हेय दृष्टि से देखा जाता है, अंग्रेजों का बर्बरतापूर्वक व्यवहार जो है वो भी लोगों को उकसा रहा होता है। ठीक, तो सामाजिक और धार्मिक कारण जो आप यहाँ देख रहे हैं वो भी एक इसमें भूमिका निभा रहे थे। हालांकि देखें आप इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि भलाई के लिए थी, जैसे कि सती प्रथा को समाप्त किया गया। अब ये एक भला काम किया गया, लेकिन उस समय का जो रूढ़िवादी समाज था, मतलब जो धर्म के ठेकेदार कहे जाते हैं, ऐसे लोगों को ये पसंद नहीं आता। विधवाओं की स्थिति हमेशा दयनीय बनी रही उस समय, जो मध्यकाल था, महिलाओं की दशा वैसे भी खराब हो गई थी और उसमें भी जो विधवाएं होती थी उनके पास बहुत सारे विकल्प नहीं होते थे। मतलब जीवन या तो त्याग दे और नहीं तो एकदम पशुवत जीवन जिए। उनके जीवन से जितने भी सुख थे वो उनसे छीन लिए जाते थे। बहुत बार तो ऐसा होता था कि छोटी उम्र की लड़कियां और छोटी उम्र में विवाह भी होता था, तो सात आठ साल की बच्चियां या मैक्सिमम दस साल की बच्चियां जो हैं उनके पति की मृत्यु हो गई। अब वो पूरी अपनी जो बची हुई ज़िंदगी है, यानी मैक्सिमम पार्ट अपनी ज़िंदगी का एक पशु के समान बिताएंगे, ठीक, उससे भी बदतर उनके साथ बर्ताव होगा। तो इतनी निकृष्ट दशा से दशा से मुक्ति दिलाने का काम यहाँ पे किया गया। तो ये विरोध का नहीं बल्कि प्रशंसा का विषय होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं। बाकी जो बुरे काम किए गए वो तो हम देख ही रहे हैं। इसके बाद आर्थिक कारण को आप देख रहे हैं तो अंग्रेजों की जो आर्थिक शोषण की नीतियां थी, मतलब ये शोषण करने आए ही थे तो आप जानते ही हैं, उपनिवेश यहाँ बनाया था तो यहाँ से मुनाफा ही कमाएंगे, तो वो जो शोषण था वो लोगों को भड़का रहा था। गरीबी भुखमरी उससे पैदा हो रही थी, भारतीय उद्योग नष्ट हो रहे थे और भ्रष्टाचार और जबरी की जो लूट थी वो सब परेशान कर रही थी। सैन्य कारण में अंग्रेज सैनिक, अब देखें कि सेना में जो संतुलन था तो उसमें भारतीय सैनिकों की तादाद ज़्यादा थी, हमारे जो लोकल नेटिव सैनिक हैं वो ज़्यादा थे, अंग्रेज़ों की संख्या उनकी तुलना में कम थी और काम भी इन्हीं से ज़्यादा लिया जाता था। लेकिन वेतन और सुविधाएं जो है वो यूरोपियों को ज़्यादा मिलता था और भारतीय सैनिकों को नाम मात्र का वेतन और सुविधा मिलती थी। तो ये एक कारण था जिसकी वजह से जो सैन्य विद्रोह है वो भड़कता है। और धार्मिक चिन्ह और तमाम जितनी धार्मिक मान्यताएं सैनिकों की थी उसको कतई पाबंदी लगा दी जाती है, प्रतिबंधित कर दिया जाता है। तो इससे विरोध होता है। बाद में वो सुअर और गाय की चर्बी वाला जो मामला है वो सामने आता है।
तात्कालिक कारण में वो बताया गया है, देखें आप। तो पुरानी जो ब्राउन बेस बंदूक थी, ब्राउन बेस बंदूक थी, उसकी जगह पे एनफील्ड राइफल का प्रयोग किया गया और इसके मतलब इस राइफल में जो कारतूस इस्तेमाल होता था, यानी जो गोलियाँ बुलेट लगाई जाती थी, उनके पीछे लगा होता था चमड़ा, ताकि बारूद में अंदर नमी न जाए। तो जब चमड़े को मतलब उस राइफल में उस कारतूस को डालना होता था तो उस समय चमड़े को दांत से खींचकर खोलना पड़ता था। अब कुछ लोगों ने ये पता लगाया कि ये चमड़ा असल में है क्या चीज़, तो मालूम होता है कि ये गाय की चर्बी का बना है या फिर सुअर सुअर की जो चर्बी है, सुअर का जो ऊपर का चमड़ा है, उसका इसमें इस्तेमाल किया जाता है। और हिंदू और मुसलमान दोनों ही सैनिक सेना में होते थे, दोनों के लिए अपना जातीय मामला बन गया और उसके बाद फिर वहाँ से बगावत भड़क जाती है। तो ये सारी चीज़ें, क्रांति बहुत तेज़ी से भड़कती है और अंग्रेज़ों को ऐसी कतई उम्मीद नहीं रहती है, लेकिन उसे दबा दिया जाता है। तो असफल होने के पीछे जो कारण थे उसमें हम सभी कारणों को जानते हैं, यहाँ सिर्फ दोहरा लेते हैं। जैसे कि पहली चीज़ तो ये कि सभी वर्ग नहीं शामिल थे। शुरुआत में ही देखा कि बहुत सारे जो बड़े तबके थे जो कि सही में सपोर्ट दे सकते थे, मतलब ज़मींदार या धनी लोग या आर्थिक सहयोग दे के सेना मजबूत बना सकते थे। किसान जो है वो बड़ी संख्या में इससे जुटकर खेती बाड़ी बंद करके अंग्रेज़ों को एकदम मोहताज बना सकते थे, लेकिन वो सब इससे जुड़ते ही नहीं है। तो ये सारी दिक्कतें हैं जिसकी वजह से, और जो रजवाड़े हैं उसमें से बहुत सारे ऐसे गद्दार थे जो कि अंग्रेज़ों के पक्ष में थे, जैसे सिंधिया। अंग्रेज़ कहते भी हैं, इस चीज़ को स्वीकार करते हैं कि अगर सिंधिया ने लक्ष्मीबाई और जो बाकी क्रांतिकारी थे उनको सपोर्ट कर दिया होता तो हमारा जो इतिहास है वो वहीं से गोल हो गया होता, और ये सही बात है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, बहुत से धोखेबाज जो रजवाड़े होते हैं वो धोखा दे देते हैं अपने ही लोगों को। तो इस तरह की गद्दारी हमें भारी पड़ती है। अपने यहाँ हमेशा ये ध्यान दीजिएगा, चाहे वो प्राचीन काल रहा हो जिसमें कि बाहर से मध्यकालीन लुटेरे आते हैं, तो वो भी इसीलिए सफल होते हैं क्योंकि हम आपस में लड़ने में व्यस्त थे। राजपूत राजाओं का आपस में झगड़ा चल रहा था, उन्होंने बाहर से इन्वाइट कर लिया विदेशियों को। नतीजा क्या होता है कि यहाँ पर आकर मुगल बैठ जाते हैं, और उससे पहले आप देखिए, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब इसके बाद आप देखें कि सहायक साधनों का अभाव, संसाधन नहीं थे हमारे पास, जो थे बस सीमित थे, और जो जिनके पास संसाधन थे वो हमारा सपोर्ट नहीं कर रहे थे। और एक बद्ध विचारधारा नहीं थी, सबका अपना अपना राग था, मतलब कोई अपनी झांसी नहीं देना चाहता है, कोई अपना कानपुर नहीं देना चाहता है, कोई अपना बिठूर नहीं देना चाहता है, कोई वाराणसी में कब्जा करके बैठा है, कोई अवध की रियासत पे कब्जा करके बैठा है, सिर्फ उतना ही सोच रहा है, मतलब सीमित सोच थी। एक जो अखंड भारत वाली सोच है वो इनके अंदर नहीं थी। इसके बाद आप देख रहे हैं कि संपूर्ण देश में ये प्रसारित नहीं हो पाई, पूरे देश में नहीं फैलती है, सिर्फ एक छोटे से बेल्ट में फैलकर रह जाती है। तो इतने छोटे दायरे में अगर क्रांति फैलेगी, आग जितना फैलती है उतना ही उसको बुझाना मुश्किल होता है। सीमित दायरे में रहेगी तो आप कई बाल्टी डाल देंगे, बुझ जाएगी। वही हाल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का होता है। और खराब संगठन था, कोई भी इसमें ऐसा नेतृत्व नहीं था जो कि इन्हें एक सूत्र में बांध सके। ऐसा नहीं था कि योग्यता नहीं थी, योग्य तो बहुत लोग थे, लेकिन वही कहा जाए ना कि सीमित सोच थी उनकी। जैसा मणिकर्णिका मूवी में दिखाया गया है कि लक्ष्मीबाई भारत के लिए लड़ती हैं, ऐसा नहीं था। कोई भी क्रांतिकारी यहाँ भारत के लिए नहीं लड़ रहा था, लड़ा होता तो क्रांति उसी समय सफल हो गई होती।
सभी अपने अपने क्षेत्र या अपने अपने स्वाभिमान के लिए लड़ रहे थे, लेकिन भारत जैसा या अखंड भारत जैसा या एक सूत्र में बांधने वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। इसके बाद परिणाम आप देखें तो परिणाम क्या है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जो पहला परिवर्तन आता है कि अंग्रेज चौकन्ने हो जाते हैं, ये सबसे पहला परिवर्तन है और नतीजा होता है ये एक्ट। इसे देखिए अठारह सौ अट्ठावन का। ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ से सत्ता छीन ली जाती है कि अब तुमसे काम होने वाला नहीं है, तुम सिर्फ व्यापारी ही रह गए और इसी वजह से इतना बड़ा षड्यंत्र हो गया, तुम्हें पता भी नहीं लगा। तो अब जाकर यहाँ पर क्राउन क्राउन रूल शुरू हो जाता है। इससे ये पता लगता है कि अंग्रेज़ों को भारत से कितना मोह था कि ये उपनिवेश तो जाना नहीं चाहिए हाथ से, ये सोने की चिड़िया है, अगर ये हाथ से निकल गई तो बहुत बड़ा घाटा लगेगा। तो इसके चलते अब क्राउन रूल यहाँ पे शुरू होता है, यानी महारानी अब सीधे इसे नियंत्रण में ले लेती। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो सबसे महत्वपूर्ण परिणाम था वो महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा थी। विक्टोरिया जो है अब यहाँ ये सोच लेती हैं, मतलब राज राज परिवार और संसद वहाँ की विशेष रूप से, कि ज़्यादा कड़ाई करेंगे तो साम्राज्य हाथ से निकल जाएगा, तो जो देशी रियासतें हैं उनको कतई नाराज़ नहीं करना है, तो उनकी जो यथास्थिति थी वो उनको लौटा दी जाती है। ये एक चीज़ होती है। और इलाहाबाद में दिल्ली दरबार का आयोजन होता है। ये तारीख है एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन की। ये इलाहाबाद में हुआ था, ध्यान दीजिएगा। कौन बनेगा करोड़पति में पूछा भी गया था ये क्वेश्चन कि ये वाला जो दिल्ली दरबार है अठारह सौ अट्ठावन वाला, ये कहाँ पर होता है? तो उसमें जो कैंडिडेट है उन्होंने गलत जवाब दिया था। तो इलाहाबाद में ये दरबार होता है और लॉर्ड कैनिंग के द्वारा इसको उद्घोषित किया जाता है। विक्टोरिया यहाँ पे या एलिजाबेथ यहाँ पे नहीं आती हैं, राजा रानी थोड़े आते हैं। ये लॉर्ड कैनिंग है जो कि यहाँ पे वायसराय बन जाता है उसके बाद, तो ये उसकी उद्घोषणा करता है, रानी की ओर से संदेश को पढ़ता है। और भारत में कंपनी के शासन को समाप्त करके अब प्रत्यक्ष रूप से महारानी की सत्ता चलेगी, यानी आप महारानी की रैयत हैं, ये बताया जाता है। तो ये सारे काम अच्छे वाले होते हैं अंग्रेजों की ओर से। और ये तो मालूम हो जाता है कि डलहौजी ने काम तो बढ़िया किया था, अंग्रेजों की भलाई का ही काम था, साम्राज्य फैलाने का, लेकिन जिस तेजी के साथ उसने किया था, चूंकि वो नई उम्र का था, मतलब एकदम अभी फ्रेश एज उसकी थी, और कोई भी यंगस्टर होता है ना, मतलब यूथ होता है, जैसे आज के समय में आप यूपीएससी या यूपीपीसीएस में एकदम नई उम्र के हैं, पच्चीस के अंदर आपकी उम्र है, तो आपका इंटरव्यू बोर्ड आपको आधा नंबर तो आपकी उम्र कम होने पर दे देता है, खुश होकर, है ना। ये विडंबना है लेकिन सत्य है। ये मान्यता रहती है कि ज़्यादा उम्र होने पर आदमी जो है वो थोड़ा ढीला पड़ जाता है, मतलब ये लोगों के मन में ऐसी मानसिकता, जबकि उम्र उतनी मायने नहीं रखती। लेकिन फिर भी डलहौजी की उम्र काफ़ी कम थी और इसके अंदर जोश बहुत ज़्यादा था, तो ये ज़्यादा सोचता नहीं था, इंप्लीमेंट कर देता था। तो यहाँ इसने सोचा कि साम्राज्य फैलाएं कैसे, और ये सामने रास्ता दिखता है कि भाई बहुत से राजे तो ऐसे हैं जिनके संतानें ही नहीं है, तो वो गोद लेकर बैठे हुए हैं। अगर ये गोद वाला काम हम बंद करवा देते हैं तो हम आराम से इसे ब्रिटिश किंगडम जो है उसमें मिला सकते हैं। और ये काम उसने झट से शुरू कर दिया, मतलब आते ही आप देखेंगे कि एक के बाद एक जो विलय है वो शुरू हो जाता है, और भी तमाम जो फैसले हैं वो एकदम से तुरंत लिए जाते हैं। तो ऐसा जो सडन अटैक होता है ना, मतलब एकदम से जल्दी जल्दी सब हड़पने वाला काम होता है, इससे ज़्यादा लोग भड़क जाते हैं। धीरे धीरे किया होता तो शायद इतनी तेज भड़के नहीं होते।
तो डलहौजी ने जो व्यपगत नीति का सिद्धांत अपना लिया था उसको यहाँ समाप्त कर दिया जाता है। ये अगर चलता तो असंतोष भी नहीं समाप्त होता, ये पक्की बात थी। तो ब्रिटेन इस बात को बखूबी समझ रहा था कि काम तो अच्छा था उनके लिहाज से, लेकिन उतना जल्दी नहीं करना था। तो इस काम को हम धीरे धीरे करेंगे, करेंगे तो अभी भी, लेकिन धीरे धीरे करेंगे। तो इसी के चलते वो व्यपगत सिद्धांत को वहाँ पर समाप्त कर देते हैं। और हाँ, भारतीय सैनिकों और अंग्रेजों की संख्या, मतलब अंग्रेज सैनिकों की संख्या का जो अनुपात है उसको पाँच एक से घटाकर दो एक कर दिया जाता है। पहले क्या था, भारतीयों की मेजोरिटी थी और भारतीय सैनिक जो है वहीं से बगावत शुरू भी होती है, वहीं से विद्रोह की ज्वाला भड़कती है। मंगल पांडे और बाकी जितने सैनिक हैं, भले ही उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया जाता है, लेकिन उसके बाद सैनिकों की जो एक के बाद एक इन्फेंट्री है वो भड़क जाती है, विद्रोह करती है। तो ये सैनिक बाद में भी ऐसा कर सकते हैं, इनके अंदर थोड़ा सा एकता वाली भावना होती है, तो उसका अंदेशा ना रहे इसके लिए अंग्रेज सतर्क हो गए थे। तो उन्होंने क्या किया, ये पाँच वाला रेशियो नहीं, अभी दो एक का रेशियो कर दिया, मतलब थोड़ा जो अनुपात है उसमें बराबरी आ गई और भारतीयों की मात्रा कम हो गई। अब इसके बाद अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की जो घटनाएँ हैं उनको देख लेते हैं। तो फरवरी अठारह सौ सत्तावन में क्या होता है देखिए, बिरहामपुर जो है वहाँ पे जो उन्नीसवीं नेटिव इन्फेंट्री है उसने अठारह सौ छप्पन में शुरू की गई नई जो रॉयल इनफील्ड राइफल थी उनका प्रयोग करने से मना कर दिया। यहाँ पे बुलेट गाड़ी की बात नहीं हो रही है, जो राइफल बंदूकें होती थी उनकी बात हो रही है, उनका नाम इनफील्ड था। तो क्यों मना किया, वो कारतूस वाला मामला आपने पीछे देखा। उसके बाद 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन का समय है, बैरकपुर छावनी, ठीक है, यहाँ आप देखिए बैरकपुर छावनी चौंतीसवीं जो नेटिव इन्फेंट्री है उसके एक एकदम नौजवान सिपाही थे मंगल पांडे, उन्होंने देखा कि भाई गाय और सुअर की चर्बी उसमें इस्तेमाल हो रही है, मतलब ऐसा लोगों को बताया गया था, पता नहीं वो थी भी या नहीं, ये अलग बात, अगर रही होगी तो सैनिक जो है वो भड़के थे। अब इसके बाद आप देखें कि कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया, मतलब चर्बी तो इस्तेमाल होती ही थी, अब वो चमड़ा किस जानवर का है ये थोड़ा सा वहाँ रहस्यमयी विषय था। तो कुल मिलाकर कारतूस वो दांत से खींचकर नहीं खोलेंगे, और दांत से खींचकर नहीं खोलेंगे तो गोली नहीं दग सकती है। अब इसका परिणाम ये होता है कि जो अफसर होते हैं वो इनके ऊपर दबाव डालते हैं और ये एक यूरोपीय अधिकारी पर गोली चला देते हैं। मंगल पांडे के जितने सहयोगी वहां पे थे, मतलब जितने भी साथी अन्य थे, वो इन्हें गिरफ्तार करने से मना कर देते हैं। अब यूरोपीय वरिष्ठ अधिकारियों के आदेश पे मंगल पांडे को गिरफ्तार करके कोर्ट मार्शल कर दिया गया और अप्रैल की शुरुआत में फांसी पर टांग दिया गया। और मंगल पांडे की जो पूरी रेजिमेंट थी, मतलब जितने भी भारतीय सैनिक थे, उनको वहां से अपदस्थ कर दिया गया, उसे भंग कर दिया गया। अब ये जो विवादित कारतूस का मामला है ये यहाँ से आग पकड़ लेता है, मतलब ये यहाँ इतने पे ही सीमित नहीं हो जाता है। मंगल पांडे की शहीदी होती है तो उसके बाद ये घटना और तेजी से फैलने लगती है और सिपाहियों का असंतोष वहीं पर समाप्त नहीं होता है, वो आगे अंबाला, लखनऊ, मेरठ जितनी भी सैनिक छावनियां थी वहां तक फैलता जाता है। और उसके बाद लूट लूटपाट, आगजनी, तमाम जो विद्रोह की ज्वाला है वो भड़क जाती है। और मेरठ के सिपाहियों ने 10 मई को विद्रोह शुरू कर दिया, ये सबसे निर्णायक विद्रोह था। इसके बाद 3 मई की तारीख है अठारह अठारह सौ सत्तावन की, इसमें सातवीं अवध रेजिमेंट के जो सिपाही हैं उनके आदेश की अवहेलना करते हैं और रेजिमेंट को फिर से भंग कर दिया जाता है। तो जगह जगह अब क्या होता है, अंग्रेजों के खिलाफ जो सिपाही हैं वो खड़े होते हैं। अब आपने ये देखा कि पीछे जो यूरोपीय और भारतीय सैनिकों का अनुपात है उसको कम क्यों किया गया है, क्योंकि सबसे पहले क्रांति को शुरू करने वाले सैनिक ही थे।
और इसके बाद 10 मई को क्या होता है कि तीसरी जो कैवलरी रेजिमेंट है, उसके सिपाहियों ने खुले विद्रोह में भाग लिया और अपने अधिकारियों को शूट कर दिया और गिरफ़्तार साथियों को बचा लिया, यानी जेल से मुक्त कराया। और उसके बाद क्या होता है कि ये सब मिलकर अपने जो बंदी साथी हैं उनको छुड़ा उड़ाकर सेना इकट्ठी करते हैं और प्रस्थान करते हैं दिल्ली की ओर। दिल्ली पहुँचते हैं और वहाँ मुगल बादशाह को अपना क्रांति का नेता घोषित कर देते हैं और वहीं से आग लग जाती है। तो ये चीज़ आपने देखी। अब यहाँ जो टेबल आप देख रहे हैं इसमें हम जातीय आंदोलन और किसान आंदोलनों को देखेंगे। तो सबसे पहले आंदोलन है, उसका वर्ष है, क्षेत्र है और कारण और प्रभाव है। बस इतने ही दायरे में प्रश्न पूछे भी जाते हैं, मतलब प्रश्न बनेगा तो इसी में से बनेगा, तो इसे ध्यान से देखेगा। सबसे पहले है डिप्रेस्ड क्लासेस मिशन, और ये जो है ये 1906 का है। जातीय आंदोलन की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। किसान आंदोलन हम इसके बाद देखेंगे। बॉम्बे क्षेत्र इसका है और यह मिशन जो है ये विट्ठल रामजी शिंदे के द्वारा शुरू किया गया था। इसको शुरू करने वाले जो व्यक्ति हैं वो आपको पता होने चाहिए। और 1917 में शिंदे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में अस्पृश्यता की प्रथा को नकारने वाले प्रस्ताव को पारित कराने में सफल रहते हैं। तो छुआछूत अपनी चरम सीमा पर थी और उसके विद्रोह में ये चल रहा था। दलित आंदोलन जो महारों का होता है उसको भी आप देख लीजिए, ये 1924 का है और इसको बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा लीड किया जा रहा था। महाराष्ट्र में ये होता है, अछूतों की दशा सुधारने का प्रयास किया जाता है। मतलब अछूतों की दशा सुधारने का प्रयास करने का जब भी जिक्र आता है तो उसमें हम सिर्फ बाबा साहेब का नाम लेते हैं, लेकिन ऐसे न जाने कितने ही दलित नेता थे जिन्होंने कि अछूतों का यानी दलितों का सहयोग किया। मतलब उसमें एक व्यक्ति का रोल नहीं होता है, कोई एक हाईलाइट हो जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे गुमनाम लोगों का योगदान होता है जो कि उस चीज़ में भाग लेते हैं और बहुत अमूल्य अपना योगदान देते हैं। फिलहाल बाबा साहेब अंबेडकर को आप देखें तो ये महार आंदोलन के नेता थे और 1924 का समय है, इन्होंने प्रयास किया और 1924 में डिप्रेस्ड क्लास इंस्टीट्यूट की स्थापना की। 1927 में एक इनकी पत्रिका प्रकाशित होती है, ये बहिष्कृत भारत नाम से प्रकाशित होती है, यहाँ आप देख रहे हैं। 1927 में मराठी पाक्षिक पत्रिका यानी जो 15 दिन के अंतराल पर प्रकाशित हो, इसका नाम था बहिष्कृत भारत, ये पब्लिश होती है। 1927 में जो समाज समता संघ है उसकी स्थापना होती है और अनुसूचित जाति संघ जो है उसका गठन होता है 1942 में। सत्यशोधक आंदोलन, सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फुले के द्वारा 1873 पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, इसीलिए इसको येलो कलर से रंग दिया गया है। महाराष्ट्र इसका भी क्षेत्र था। ब्राह्मणवाद का विरोध किया जाता है, दलितों के उद्धार का प्रयास किया जाता है, अस्पृश्यता दूर करने की कोशिश की जाती है, महिलाओं की दशा सुधारने का प्रयास किया जाता है। सार्वजनिक सत्य धर्म के समर्थन में ज्योतिबा फुले आगे आते हैं, गुलामगिरी के विरुद्ध कार्य करते हैं और जाति विरोधी आंदोलन से ज्योतिबा फुले का संबंध है, इसको आप दिमाग में रखेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अरब्बीपुरम आंदोलन को आप देख रहे हैं तो इसका नेतृत्व श्री नारायण गुरु ने किया था। ठीक है, अरब्बीपुरम आंदोलन के नेता कौन थे? नारायण गुरु थे। 1888 का ये समय है और ये क्षेत्र है केरल, मतलब प्रदेश है केरल। और यहाँ पर क्या होता है कि दलितों और शोषित वर्गों के अधिकारों के लिए संघर्ष होता है। मुख्य रूप से केरल में जो इरजावास या इरवास जनजातियां थी उनसे इनका संबंध था। श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना होती है। नारायण धर्म परिपालन योगम, इसकी स्थापना कब होती है? 1902-1903 का जो समय है उसके बीच में।
नायर आंदोलन को आप देखें, इसके जो नेतृत्व करता है कई सारे लोग हैं, सीवी रमन पिल्लई हैं, रामकृष्ण पिल्लई हैं और पद्मनाभन पिल्लई हैं। ये तीनों मिलकर इसे शुरू करते हैं। अठारह सौ इक्यानवे का टाइम है, केरल राज्य ये भी है। ब्राह्मणों के विशेषाधिकार को चुनौती दी जाती है और अठारह सौ इक्यानवे में रमन पिल्लई के द्वारा मलयाली मेमोरियल की स्थापना की जाती है। ये समय आप देखिएगा। और 1914 में पद्मनाभन पिल्लई के द्वारा नायर सेवा समिति की स्थापना की जाती है। तो ये कुछ अच्छे काम यहाँ पर होते हैं। आगे इस टेबल में चलते हैं तो यहाँ देखिए आप कैवर्तास पूछा गया था, ये सारी चीजें जो है ये रिपीटेड है। कैवर्तास आंदोलन जो है ये बाद में माहिष्य से जुड़ जाता है, मतलब मिदनापुर मंगा, जो बंगाल का मिदनापुर है वहां से इसका संबंध रहता है। ये 1897 से स्टार्ट होता है और आगे लंबे समय तक चलता है। इसमें जाति निर्धारिणी सभा का गठन होता है और वो समय था अठारह सौ सत्तानवे का। और 1901 में क्या होता है, माहिष्य समिति की स्थापना होती है। तो ये एक चीज। इसके बाद है जस्टिस पार्टी आंदोलन, वो यहाँ पे है डॉक्टर टी एम नायर और पी त्यागराज चेट्टी, इसके अलावा सी एन मुदलियार, ये सब इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे और इनका संबंध मध्यस्थ जातियों से था। 1916 का टाइम है, मद्रास क्षेत्र है। ब्राह्मण वर्ग की प्रमुखता को यहाँ भी चैलेंज किया जाता है और सरकारी सेवाओं और राजनीति में ब्राह्मणों के वर्चस्व का विरोध किया जाता है। The South Indian Liberation Federation 1916 इनकी स्थापना की जाती है। 1930 में सरकार के द्वारा कुछ वर्गों का आरक्षण दिए जाने के प्रयास जो हैं उनको सफलता प्राप्त होती है। इसके बाद कांग्रेस का हरिजन आंदोलन आप देख रहे हैं 1917 से शुरू होता है और आगे चलता है। दलित जातियों और पिछड़े वर्गों के उत्थान का प्रयास होता है। 1932 में आप देखते हैं कि अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना होती है। 1932 का जो समय है वो बड़ा ही संवेदनशील होता है। वैसे तो विभाजन वाली जो नीतियां हैं वो अंग्रेजों की वो पहले से ही चलती हैं, फूट डालो और राज करो। और फूट डालो और राज करो का जब जिक्र आता है तो सिर्फ हमारे दिमाग में हिंदू और मुसलमान आता है, लेकिन अंग्रेजों का जो दृष्टिकोण था वो इससे कहीं ज़्यादा गहरा था। वो हिंदू धर्म में भी जानते थे कि डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव है, मतलब जाति जो परंपरा है वो काफ़ी दुरूह बन गई है, उसमें उच्च वर्ग और निम्न वर्ग का जो खाई है उसको पाटने से अच्छा है कि फैलाओ। तो उसमें वो क्या करते थे कि जो वर्ण है उनके बीच में बंटवारा डालने की कोशिश। और आप देखते हैं कि कम्युनल, कम्युनल अवार्ड यानी जो सांप्रदायिक पंचाट कही जाती है उसमें क्या फैसला होता है। रैमजे मैकडोनाल्ड की जो योजना थी उसमें दलितों को अलग से एक स्थान देने की बात, मतलब अलग धर्म के तौर पर ट्रीट करने की बात कही गई थी। तो दलितों का अलगाव हिंदू धर्म से हो ये गांधी जी नहीं चाहते थे और अंत में अनशन शुरू करते हैं। परिणाम ये होता है कि अंबेडकर के साथ फिर समझे समझौता होता है। तो इस तरीके की चीज़ें, इसमें दलितों का कोई फायदा नहीं था, अंग्रेज उन्हें बांट कर कोई बहुत ज़्यादा ऊंचे स्थान पर नहीं बैठाने वाले थे। न हिंदुओं का मतलब बाकी जो हिंदू वर्ग थे, हिंदू में, हिंदू धर्म में अन्य जातियां थीं उनका फायदा था, न ही दलित वर्ग का फायदा था। दलितों के उत्थान के बार, बारे में अगर देखा जाए तो बाबा साहेब अंबेडकर सोचते थे, लेकिन अंग्रेज उनका भला नहीं चाहते थे, वो सिर्फ अपना फायदा सिद्ध करना चाहते थे और इसी के चलते वो भड़काने का काम करते हैं, तो बांटने की कोशिश करते हैं जो कि उस समय सफल नहीं होती है। तो ये 1932 का समय। अच्छा, गांधी जी के द्वारा हरिजन नाम का साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया जाता है, ये एक बात है। अब इसके बाद आत्मसम्मान आंदोलन जो है ये आपका नेतृत्व करता है इसके ई वी रामास्वामी नायकर हैं।
और 1925 का ये समय। इसके अलावा पेरियार इन्हें कहा जाता है। तमिलनाडु क्षेत्र है, पुदी अरासु नाम का ये समाचार पत्र प्रकाशित होता है पेरियार के द्वारा। और ब्राह्मणों द्वारा जो जातीय भेदभाव शोषण किया जा रहा था, उसका भेद यहाँ पे विरोध किया जाता है। अछूतों के द्वारा नादर आंदोलन जो है, ये क्षत्रिय रीति रिवाजों की नकल करने का काम करते थे और नादरों के रूप में ये नई ही एक सत्ता उभर कर आती है। तो ये भी कुल मिलाकर अछूतोद्धार से ही संबंधित था। सामाजिक भेदभाव का विरोध, नादरों के मध्य शिक्षा का प्रसार, सामाजिक कल्याण को प्राथमिकता 1910 में नादर महाजन संगम की स्थापना, ये सारे काम होते हैं। तो ये सारी बातें हमने देख ली। अब इसके बाद चलते हैं किसान आंदोलन की ओर। किसान आंदोलन जो है, इसमें आंदोलन दिया है, वर्ष दिया है, पिछले टेबल की तरह से ही क्षेत्र दिया है और कारण प्रभाव दिया है, जिससे कि प्रश्न बनेगा। तो टीटू मीर का आंदोलन जो है, ये आप देख रहे हैं, मीर नाथन अली का जो प्रमुख, मतलब टीटू मीर को ही कहा जाता है, मीर नाथर अली। तो ये प्रमुख आंदोलन करता थे, इनके पीछे एक लंबी सेना थी। ये जो क्षेत्र है ये पश्चिम बंगाल का है, ठीक है, क्षेत्र आपका पश्चिम बंगाल का है, सत्रह सौ बयासी से 1831 तक चलता है। हिंदू जमींदारों के खिलाफ ये जो आंदोलन है ये सक्रिय रहता है, जिन्होंने कि फराजियों पर दाढ़ी कर लगाया था, ये देखिए। और हजोंग और गारो जनजातियों का जो पागलपंथी विद्रोह था उसे आप जानते हैं, ये किसान आंदोलन है असल में। करम शाह और टीपू इसके प्रमुख नेतृत्व करता थे। मैमन सिंह जिला था बंगाल का, 1825 से 35 तक ये चलता है। कर वृद्धि का विरोध किया जाता है और अंग्रेजों ने हिंसापूर्ण इस आंदोलन को, हिंसापूर्वक इस आंदोलन को कुचलने का काम किया, मतलब बलपूर्वक दबा दिया, ये कहने का मतलब। मोपला विद्रोह जो है ये मालाबार का होता है, कर ज़्यादा लग गया था, इसका विरोध होता है। कृषि योग्य जमीन में कमी आ गई थी और टैक्स बेहिसाब था, तो उसी के एवज में ये बगावत होती है और 1836 से लेकर चौवन तक चलती है। नील की खेती करने वाले किसानों को पहले से ही तड़पाया जा रहा होता है। चंपारण तो बहुत बाद में होता है सत्याग्रह, उससे पहले से ही ये सारी जो विद्रोह की ज्वालाएं हैं वो जल रही होती हैं। तो बंगाल में दिगंबर और विष्णु विश्वास के नेतृत्व में नील आंदोलन चलता है, नील विद्रोह होता है। और यूरोपीय, ये नादिया क्षेत्र है बंगाल का, यूरोपीय नील बागान मालिकों के द्वारा जो आरोपित शर्तें हैं उनका विरोध किया जाता है और अंत में समस्या के समाधान के लिए नील कमीशन को गठित किया जाता है। और 1860 का ये टाइम। आगे बढ़ते हैं किसान आंदोलन में। तो किसान आंदोलन में जो अगला है वो मराठा किसानों का दक्कन उपद्रव है, जो कि 1875 में होता है। और ये कारदेश गांव और पूना का पूरा क्षेत्र, महाराष्ट्र का पूरा इलाका कवर करता है। इसमें समस्या ये रहती है कि गुजराती और मारवाड़ी साहूकार जो है वो काफ़ी ज़्यादा भ्रष्टाचार करते रहते हैं और शोषण करते रहते हैं। तो अठारह में दक्कन कृषक राहत अधिनियम को पारित किया जाता है, जो कि किसानों को एक हद तक संतुष्ट करता है। इसके बाद रामोसी विद्रोह है, वासुदेव बलवंत फड़के इसके लीडर रहते हैं। अब इसका जो समय आप देख रहे हैं वो 1877 से लेकर सत्तासी का है, लगभग 10 साल का। महाराष्ट्र इसका क्षेत्र रहता है। इसमें अकाल की जो समस्या होती है तो अकाल पीड़ितों को सहायता नहीं मिलती अंग्रेजों की ओर से, और अंग्रेजी सरकार की यहाँ पर जो असफलता रहती है इसके परिणाम स्वरूप जनता भड़क जाती है।
मतलब ये कि आप लगान वसूलने तो चट से आ जाएंगे, लेकिन अभी अकाल पड़ा है और हम लोग मर रहे हैं तो उससे कोई सरोकार ही नहीं है, ये कैसी गवर्नमेंट है। तो इसके चलते आंदोलन होता है। इसके बाद आप देखें कि पाबना विद्रोह है, केशव चंद्र राय और शंभुनाथ पाल ये प्रमुख नेता हैं और बीसी चटर्जी और आरसी दत्त ये प्रमुख सहयोग करता है। तो इसमें जितने भी नाम हैं वो सब आपको पता होने चाहिए। कभी-कभी मुख्य नाम ना पूछकर कुछ साइड वाले नाम पूछ लिए जाते हैं, ये फंसाने का तरीका होता है। 1873 का टाइम है, पूर्वी बंगाल का पाबना जिला ये अब बांग्लादेश में चला गया है। पूर्वी बंगाल का मतलब ही है कि वो हिस्सा बांग्लादेश में अभी चला गया होगा। तो जमींदारियों, जमींदार जितने थे वो बहुत ज़्यादा जाति करते थे, मतलब उनके खिलाफ जो विद्रोह होते हैं वो ऐसे ही नहीं होते हैं, भरसक नहीं होते हैं, वजह उसके पीछे रहती है। शोषण एकदम हद से ज़्यादा बढ़ गया था, तो सहने की भी एक सीमा होती है। तो जमींदारों की जो जातियाँ हैं उसका विरोध किया जाता है और जमींदारों को प्रलोभन किसका रहता है? अंग्रेज़ों का रहता है। अंग्रेज़ जो है वो जमींदारों को अपनी ओर मिलाए रहते हैं, संरक्षण दिए रहते हैं और उन्हीं के माध्यम से वो ज़्यादातर लगान भी वसूलते हैं। तो ऐसे में जमींदारों के ऊपर एक और प्रेशर रहता है कि लगान जितनी ज़्यादा वो वसूल लेंगे लोगों से उतना ही ज़्यादा मुनाफा उनको होगा, उसमें से एक बड़ा हिस्सा अंग्रेज़ों को भी देना होता था। तो ये एक समस्या होती। फिलहाल बाह्य भूमि अधिग्रहणकर्ता जो थे उनका विरोध होता है। इसमें होता ये है ना, जैसे कि बाहर से आकर कोई क्यों अधिग्रहण करता है, जैसे कि आदिवासी कबीले या जो पठारी क्षेत्र हैं जहाँ की आदिवासी जनजातियाँ रहा करती हैं, तो वहाँ पे आप देखते हैं कि दीकू लोग आकर बाहर से कब्जा कर लेते हैं। कैसे करते हैं? तो जो स्थानीय जमींदार रहते हैं, पहले तो जो अंग्रेज़ हैं पहले उन्हीं को अपॉइंट करते हैं कि तुम ही वहाँ पर कब्जा करके टैक्स वसूलो वहाँ से। तो पहले तो वो अपनी ज़मींदारी स्थापित करता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ज़मींदार जो है वो लगान वसूलने में सफल नहीं हो पाता है उतना, मतलब उतने ही जितना मुनाफा कमाना चाहिए उतना नहीं कमा पाता है। तो अंग्रेज सोचते हैं कि ये तो बेकार हो गया, तो इसको हटाओ तुरंत और इसके स्थान पे बाहर से कोई आदमी लाकर यहाँ रखो जो कि ये काम अच्छी तरह से कर सके। तो इस तरीके से बाहरियों का जो बहरती लोग हैं उनका आगमन होता है। तो ये और शोषण करने का एक तरीका होता है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि पंजाब कृषक विद्रोह है जो कि पंजाब में ही होता है, तो ये तो नाम से क्लियर है। 19वीं शताब्दी का समय है और इसमें क्या है कि ज़मीन छीन ली जाती है किसानों की। कोई भी किसान विरोध क्यों करेगा? उसके उत्पादन में बाधा पहुंचाई जाए, उस पर बेहिसाब लगान वसूली जाए या उसके खेत उससे छीन लिए जाए, यही विरोध की वजह हो सकती है। और क्या होगा? तो यहाँ भी वही है, भूमि छीनने पर किसानों के द्वारा विरोध किया जाता है। फिर उसके बाद 1900 का जो समय है उस समय पंजाब भू हस्तांतर हस्तांतरण अधिनियम जो है वो पास होता है। ये समय देखिएगा 1900 में क्या होता है, पंजाब, पंजाब का जो भू हस्तांतरण अधिनियम है वो पास होता है। इसके बाद चंपारण के किसानों का तो आप जानते ही हैं 1917 यूरोपीय जो नील बागान मालिक हैं वो शोषण करते हैं, तीन कठिया प्रथा लगा देते हैं और इसके बाद बड़े हिस्से पर नील उगाने के लिए किसान विवश हो जाते हैं। तो ये चंपारण बिहार में होता है। इसमें जो स्थानीय नेता हैं वो बड़ा योगदान अपना देते हैं, बाद में गांधी जी जैसे लीडर मिल जाते हैं, तो आंदोलन सफल हो जाता है, सरकार को झुकना पड़ता है। ये सारी चीज़ें चंपारण कृषक अधिनियम के साथ तीन कठिया को समाप्त कर दिया जाता है। उसके बाद खेड़ा और बारदोली जो आप गांधी जी के सत्याग्रहों और आंदोलनों में देखते हैं वो भी असल में किसान आंदोलन है। जैसे कि खेड़ा का जो है ये किसान आंदोलन है, सत्याग्रह था ये असल में, और आंदोलनकारियों का नेतृत्व गांधी जी कर रहे थे, ये तो आप जानते हैं। गुजरात क्षेत्र है खेड़ा का।
मतलब खेड़ा कहाँ पे है? गुजरात में। अठारह, ये 1918 की बात है। और 1918 का ये जो समय है, फ़सल बर्बाद हो गई थी और भू राजस्व की दरें जो है वो कतई कम नहीं हो रही थी। तो इसी का विरोध चल रहा था और अंत में गांधी जी वहाँ इन्वॉल्व होते हैं, मांगे मान ली जाती। बारदोली सत्याग्रह जो है, इसका नेतृत्व गांधी जी नहीं कर रहे थे, इसका नेतृत्व कर रहे थे वल्लभ भाई पटेल। स्थानीय नेता जो है उसमें पाटीदार, अछूत, इसके अलावा मेहता बंधु, ये सब जो है ये काफ़ी बड़े रोल में अपने थे। लेकिन एक बड़ा नेतृत्व जो है वो वल्लभ भाई पटेल का था और इन्हें सरदार की उपाधि बारदोली से ही मिलती है। बारदोली सत्याग्रह जब सफल होता है तो वहाँ की महिलाएँ खुश होकर इन्हें सरदार की उपाधि से नवाजती हैं। अब यहाँ होता क्या है कि देखिए इसे ध्यान से, ये सूरत गुजरात का क्षेत्र है पहली चीज़ तो 1928 का टाइम है। बम्बई सरकार के द्वारा लगान की दरों में 22 प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाती है और जो उच्च तबका रहता है वो जातियाँ करता रहता है ऊपर से। लगान की दरें घटकर अब मतलब अब जब विद्रोह होता है 22 प्रतिशत की वृद्धि का और शोषण का, तो उसके बाद बारदोली सत्याग्रह की सफलता का नतीजा ये होता है कि लगान की दरें अब घटाकर छः दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कर दी गई। ये अच्छी खासी राहत थी जो कि इससे प्राप्त होती। इसके बाद पासी और अहीर सदस्यों का जो एका आंदोलन है उसको भी देख लीजिए। ये 1921-22 का है, सीतापुर, हरदोई और बाराबंकी में ये सक्रिय था। लगान में विरोध बढ़ोतरी जो है उसी का विरोध हो रहा था। तेभागा जो है, ये तेभागा आंदोलन भी किसान आंदोलन है। गरीब बटाईदार और दिहाड़ी पर काम करने वाले जो कृषक हैं उनका ये आंदोलन था। बंगाल क्षेत्र इसका है। साहू साहूकारों और जमींदारों का यहाँ पे विरोध किया गया। और जो बरगारदारी विधेयक है वो यहाँ पर पारित होता है। समय है 1946 का, ये काफी बाद का है। उन्नीस सौ छियालीस इक्यावन के बीच में ही तेलंगाना विद्रोह होता है, ये हैदराबाद का है और ये निजाम के अधिकारों और जमींदारों के खिलाफ चल रहा था। बकाश्त आंदोलन 1936 का है, ये बिहार का है और अधिवास के अधिकारों से संबंधित जमींदार की नीतियों के खिलाफ, मतलब वहां के जो जमींदार थे उनकी नीतियों के खिलाफ इस आंदोलन को शुरू किया गया था। भारतीय समाज का एक बड़ा तबका समय बीतने के साथ साथ साक्षर होता जाता है और अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होता है। लेकिन न सिर्फ अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होता है बल्कि बा, बाकी जो भारतीय जनता है उसको भी गुलामी का मतलब बताता है। तो भारत में ऐसे ही डेवलपमेंट होता है प्रेस का, प्रेस का आविष्कार होता है, मीडिया की शुरुआत होती है, जैसे कि आज के समय में लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। हालांकि आज की मीडिया जो है और उस समय की मीडिया दोनों की कोई तुलना ही नहीं। अब यहाँ अगर आप देखें तो समाचार पत्र या जनरल जो है उसका नाम दिया हुआ है, साथ में प्रकाशन स्थान, वर्ष इत्यादि ये सब जो पूछा जाता है वो दिया है। संपादक या संस्थापक का नाम आपको मालूम होना ही चाहिए। ये सब चीज़ें इसमें दी हुई है। तो पहला आप जो देख रहे हैं ये बंगाल गजट है, नाम आपने सुना होगा। इसे कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर भी कहा जाता था। इसका जो दूसरा नाम है ना वो भी आप देख लीजिएगा। ये साप्ताहिक था और भारत का पहला न्यूज़पेपर था। जैसा कि नाम है वैसा ही इसका काम है। कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था, समय था 1780 का। जेम्स ऑगस्टस हिक्की के द्वारा इसको शुरू किया गया था, जो कि आयरलैंड के रहने वाले थे। उसके बाद इंडिया गजट शुरू होता है। हेनरी लुइस विवियन डेरोजियो इससे संबद्ध थे और सत्रह सौ सत्तासी का टाइम है। कलकत्ता इसकी शुरुआत का शुरुआत का स्थान है। बंगाल उस समय आधुनिक गतिविधियों और क्रांति का केंद्र बन गया था।
इसके बाद मद्रास कुरियर है, मद्रास से छपने वाला पहला समाचार पत्र था और सत्रह सौ चौरासी का टाइम है मद्रास का, वहाँ से ये पब्लिश होता है। बॉम्बे हेराल्ड को आप देख रहे हैं, ये सत्रह सौ नवासी में बम्बई से प्रकाशित होता है। ये सब कहानियाँ हैं। इसके बाद आप देखें कि इंडियन हेराल्ड है, ये अंग्रेजी भाषा का था, भाषा भी पूछी जाती है। आर विलियम के द्वारा, ये आर विलियम जो है ये अंग्रेज हैं, ये तो आपने नाम से देख लिया। इसका शुरुआत, शुरुआती काम किया जाता है, बाद में हैम्फ्री के द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता है। तो सत्रह सौ पंचानवे से ये शुरू होता है और इसका जो वेन्यू है, इसका जो लोकेशन है, मतलब प्रकाशित होने का स्थान, वो मद्रास है। इसके बाद नंबर आता है अपनी देशज भाषाओं का, तो बंगाली पत्रिका एक प्रकाशित होती है, मासिक बंगाली ये पत्र रहता है। जो मासिक पत्रिका होती है, मासिक पत्र होते हैं, उनको आमतौर पे पत्रिका ही कहा जाता है। तो इसका नाम था दिग्दर्शन, बंगाली भाषा का था और ये 1818 में पब्लिश होता है। कलकत्ता जनरल जो है ये जे एस बकिंघम के द्वारा शुरू किया गया था, 1818 का है। बंगाल गजट को आपने देख ही लिया, तो ये बंगाल गजट जो है ये बंगाली समाचार पत्र है, पीछे जो आपने देखा था उससे ये भिन्न है। ये पहला बंगाली समाचार पत्र है, 1818 का है, कलकत्ता का, और हरिश्चंद्र राय के द्वारा इसको शुरू किया गया था। संवाद कौमुदी राजा राममोहन राय इसके संस्थापक हैं, आप जानते ही हैं, 1821 का समय है, ये भी बंगाली भाषा का है, इसकी भाषा पता होनी चाहिए। मिरातुल अखबार के भी संस्थापक वही हैं, राजा राममोहन राय ही, कलकत्ता इसका स्थान है और ये अगला साल यानी 1822 है। और हाँ, ये फारसी भाषा का है, यहाँ भाषा का अंतर। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ देखें जाम जहानुमा, ये उर्दू का है और एक अंग्रेजी फर्म के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था, ये इंटरेस्टिंग है। उर्दू का ये पहला समाचार पत्र है और इसका जो समय है वो 1822 का है, कलकत्ता। इसके बाद है बंगदूत। अब जो बहुभाषी समाचार पत्र हैं वो प्रकाशित होने लगते हैं, क्योंकि ये पता लग गया रहता है कि केवल एक भाषा में लोकप्रियता नहीं मिलेगी और एक छोटा तबका ही उससे जुड़ेगा। तो इसलिए अब अंग्रेजी, बंगाली, फारसी और हिंदी इनमें प्रकाशित होने वाला एक नया पत्र आता है जो कि साप्ताहिक रहता है और ये इसका नाम है बंगदूत। बंगदूत का भी प्रकाशन क्षेत्र कलकत्ता ही है, 1822 का समय है, राजा राममोहन राय इसके संस्थापक। इसके बाद बॉम्बे समाचार, ये गुजराती का पहला समाचार पत्र है, बॉम्बे में इसका विकास होता है 1822 में, ये हमने देखा। ईस्ट इंडियन दैनिक था, रोज आता था, हेनरी विवियन डिरोजियो के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, ये 19वीं शताब्दी का एक प्रसिद्ध अखबार था। बॉम्बे टाइम्स जो है ये 1861 के बाद द टाइम्स ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, आज भी जाना जाता है। 1838 में बंबई में इसकी स्थापना होती है, रॉबर्ट नाइट ने इसकी आधारशिला रखी थी और थॉमस बेनेट के द्वारा इसको पब्लिश किया जाना शुरू किया गया था। इसके बाद आप रस्ट गोप्तार को देख रहे हैं, ये गुजराती पाक्षिक था अठारह सौ इक्यावन, दादा भाई नौरोजी। हिंदू पैट्रियाट के संस्थापक थे गिरीश चंद्र घोष, बाद में हरीश चंद्र मुखर्जी इसके मालिक और संपादक बन जाते हैं। समय है अठारह सौ तिरपन, कलकत्ता। सोम प्रकाश ये पहला बंगाली राजनीतिक समाचार पत्र था, कलकत्ता क्षेत्र है, अठारह सौ अट्ठावन का टाइम है और द्वारकानाथ विद्याभूषण के द्वारा इसको शुरू किया गया था। इंडियन मिरर के जो प्रारंभकर्ता थे, मतलब फाउंडर थे, वो देवेंद्रनाथ टैगोर थे, अठारह सौ बासठ का टाइम है और ये क्षेत्र है कलकत्ता। बंगाली जो है ये अमृत बाजार पत्रिका, मतलब इसमें दो समाचार पत्रों के नाम है, एक तो बंगाली है, दूसरा अमृत बाजार पत्रिका है। ये स्थानीय भाषा के पहले पत्र थे।
ठीक है, अठारह सौ बासठ का समय है, कलकत्ता का है और गिरीश चंद्र घोष ने इसका प्रकाशन का दायित्व संभाला था और शुरुआत में ये संपादक रहते हैं, लेकिन बाद में अठारह का जो टाइम आता है, एस एन बनर्जी यानी सत्येंद्र सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है, ये इसकी कमान संभाल लेते हैं। इसके बाद नेशनल पेपर है, देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इसको चलाया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों को देख लेते हैं तो यहाँ जो अधिवेशन है इसमें पहला वाला कांग्रेस की स्थापना के साथ ही अठारह सौ पचासी में होता है, बंबई में आयोजित होता है। व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष बनते हैं और उस समय कांग्रेस के अधिवेशन में बहत्तर रिप्रेजेंटेटिव यानी प्रतिनिधि जो हैं वो हिस्सा लेते हैं। इसके बाद दूसरा अधिवेशन होता है कलकत्ता में। यहाँ आपने देखा अठारह सौ छियासी यानी अगले ही साल दादा भाई नौरोजी के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। तीसरा वाला अधिवेशन होता है अठारह सौ सत्तासी में, मद्रास में होता है। बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष होते हैं, ये पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे और इस अधिवेशन में कुल 607 जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो हिस्सा लेते हैं। इसी सम्मेलन में पहली बार कांग्रेस के कार्य संचालन का जो भार है वो प्रतिनिधियों की एक कमेटी के हाथ में सौंपा गया था और बाद में ये जो कमेटी है ये विषय निर्धारिणी समिति के नाम से जानी जाती है। तो ये एक बात इसमें देख रहे हैं आप। चौथा वाला इलाहाबाद में होता है, जॉर्ज यूले इसके अध्यक्ष होते हैं जो कि पहले यूरोपीय अध्यक्ष थे, ठीक है। और ये समय है अठारह सौ अट्ठासी का। इसके बाद पांचवा होता है बंबई में विलियम वेडरबर्न की के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है, अठारह सौ अठारह सौ नवासी का समय है, ये आपने देखा। इसके बाद छठवां वाला जो है वो 1890 में होता है कलकत्ता में, फिरोज शाह मेहता इसके अध्यक्ष होते हैं। सातवां होता है नागपुर में अठारह सौ इक्यानवे में, पी आनंद चार्लू इसके अध्यक्ष होते हैं। इलाहाबाद में होता है अठारह सौ बानवे में आठवां, और व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष होते हैं। दादा भाई नौरोजी एक बार फिर से बनते हैं लाहौर में, लाहौर अधिवेशन नौवां वाला है और ये अठारह सौ तिरानवे का है। फिर मद्रास में होता है दसवां, अल्फ्रेड वेब के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है ये अध्यक्ष बनते हैं पूना अधिवेशन के अठारह सौ पंचानवे और ये ग्यारहवां अधिवेशन था। इसके बाद बारहवां जो अधिवेशन आप देख रहे हैं बारहवें नंबर का, वो कलकत्ता में होता है अठारह सौ छियानवे में, रहीमतुल्ला सयानी इसके अध्यक्ष होते हैं। खास बात यह है कि वंदे मातरम यहाँ पहली बार गाया गया था और गाने वाले व्यक्ति जो हैं वो गुरुदेव थे, रविंद्रनाथ टैगोर। इन्होंने इसे गाया था, रचने वाले बंकिम चंद्र चटर्जी थे। इसके बाद तेरहवां जो अधिवेशन है ये अमरावती में होता है, आंध्र क्षेत्र, और सी शंकरन नायर इसके अध्यक्ष होते हैं अठारह सौ सत्तानवे का समय। अठारह सौ अंठानवे में फिर से मद्रास में होता है, आनंद मोहन दास इसके अध्यक्ष होते हैं, ये चौदहवां है। पंद्रहवां वाला लखनऊ में होता है, रमेश चंद्र दत्त जो है वो इसके अध्यक्ष होते हैं, अठारह सौ निन्यानवे का समय है। इसके बाद आप देख रहे हैं सोलहवां, ये लाहौर में होता है, ठीक है, लाहौर में होता है सन उन्नीस सौ में, यहाँ आपने देखा। और इसके बाद एन जी चंद्रावरकर जो है वो इसके अध्यक्ष होते हैं। दिनशा वाचा, दिनशा इल्दूजी वाचा इनका पूरा नाम था। कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष बनते हैं, ये सत्रहवां अधिवेशन रहता है 1901 का टाइम। अहमदाबाद अधिवेशन सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अध्यक्षता में होता है, ये अठारहवां था, 1902 में होता है। 1930 में मद्रास अधिवेशन होता है, 1903 का समय है, माफ कीजिएगा, 1903 में मद्रास अधिवेशन होता है और ये उन्नीसवां अधिवेशन था, लाल मोहन घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी।
बीसवां अधिवेशन 1904 में होता है बंबई में, हेनरी कॉटन इसके अध्यक्ष होते हैं। बनारस अधिवेशन होता है 1905 में, इक्कीसवां, और गोपाल कृष्ण गोखले इसके अध्यक्ष होते हैं। कलकत्ता में होता है 1906 का अधिवेशन बाईसवां, और दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष होते हैं। और यहाँ तक आते आते बंग भंग के बाद लोग अपने देश के अपने देश की स्वाधीनता की ओर फिर से एक बार मुड़ गए थे। तो ये स्वराज शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आप आगे चलते हैं तो तेईसवां अधिवेशन सूरत में होता है, रास बिहारी घोष इसके अध्यक्ष होते हैं, ये 1907 का है। और कांग्रेस का यहाँ पर दो दलों में विभाजन हो जाता है, नरम और गरम दल, काफी जूतम पैजार होती है। इसके बाद होता है 1908 का मद्रास अधिवेशन, ये चौबीसवां है, रास बिहारी घोष इसके अध्यक्ष होते हैं, कांग्रेस का संविधान बनाया जाता है। मदन मोहन मालवीय लाहौर अधिवेशन की एक बार फिर से अध्यक्षता करते हैं, ये 1909 का समय है और ये पच्चीसवां था। इसके बाद इलाहाबाद में होता है विलियम बेडरवर्न के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है, छब्बीसवां था और ये 1910 का टाइम है। 1911 में कलकत्ता में होता है विशन नारायण धर जो है वो इसके अध्यक्ष बनते हैं। सत्ताईसवां अधिवेशन था और पहली बार जन गण मन गाया जाता है, ये एक बड़ी बात। और अगला वाला जो है वो बांकीपुर अधिवेशन है 1912 का, आर एन मधोलकर इसके अध्यक्ष होते हैं और ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया इस अधिवेशन में। कराची अधिवेशन होता है सैयद मोहम्मद बहादुर के नेतृत्व में और ये उनतीसवां है, 1913 का टाइम है। और तीसवां जो है ये मद्रास में होता है भूपेंद्र नाथ बसु के द्वारा 1914 का समय। 1915 की अगर बात करें तो उस समय बंबई अधिवेशन होता है सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा के नेतृत्व में। ये इकतीसवां अधिवेशन, इसमें ये कहा गया ना कि लॉर्ड विलिंगटन ने कांग्रेस के इकतीसवें अधिवेशन में, जो कि ये है 1915 वाला, इसमें हिस्सा लिया था और वो उस समय बंबई का गवर्नर था। तो ये एक खास बात है जो कि जानने योग्य है। 1916 वाला अधिवेशन कई मायनों में देखा जाए तो महत्वपूर्ण था। वैसे इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार और ये लखनऊ अधिवेशन है बत्तीसवां। और यहाँ पर एक बार फिर से कांग्रेस के दोनों दल जो है वो आपस में मिलकर काम करने को तैयार हो जाते हैं। साथ में मुस्लिम लीग और कांग्रेस जो है वो एक साथ इस अधिवेशन में हिस्सा लेती, ये एक बड़ी बात होती है। समझौता होता है दोनों के बीच में, लखनऊ पैक्ट जिसे आप कहते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपने देखी। इसके बाद अब तैंतीसवां अधिवेशन जो है, अच्छा एक चीज़ और है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ये जो लखनऊ अधिवेशन था, इसमें बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो ये स्लोगन या इनका जो ये वाक्य है इसे तो आप जानते हैं, लेकिन ये कौन से अधिवेशन में दोहराया गया था? 1916 का लखनऊ अधिवेशन। ठीक, इसके बाद तैंतीसवां अधिवेशन जो कांग्रेस का था 1917 का, ये कलकत्ता में होता है। एनी बेसेंट इसकी अध्यक्षा रहती हैं, ये पहली महिला अध्यक्षा बनती हैं और 1907 से लेकर 1933 तक ये थियोसोफिकल सोसाइटी की प्रधान रहती हैं। 1916 में इन्होंने होम रूल का गठन किया था और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ये पहली महिला महिला अध्यक्ष बनती हैं 1917 में। विशेष अधिवेशन एक बीच में होता है, कांग्रेस का दूसरी बार बंटवारा हो जाता है, ये 1918 का है बंबई का। और चौंतीसवां होता है दिल्ली में, पंडित मदन मोहन मालवीय इसके अध्यक्ष होते हैं, ये 1918 का है। इसके बाद 1919 में होता है अमृतसर में, मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष होते हैं। विशेष अधिवेशन फिर से कलकत्ता में 1920 में होता है और ये अधिवेशन असहयोग संबंधी प्रस्ताव के लिए लाया गया था। तो प्रारंभिक प्रस्ताव जो है वो कोलकाता अधिवेशन में यहाँ पारित होता है। हालांकि सी आर दास यानी चितरंजन दास के द्वारा 1920 में नागपुर में जो कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन यहाँ पर होता है उसमें इस असहयोग के प्रस्ताव को मुख्य रूप से पेश किया गया था।
तो औपचारिक रूप से जो प्रारंभिक इसकी अवस्था है वो कलकत्ता में ही पारित हो गया था, लेकिन बाद में ये जो छत्तीसवां 1920 में ही वास्तविक अधिवेशन होता है, इसमें सी वी राधवाचारी राधवाचार्य जो है वो इसके अध्यक्ष होते हैं, तो इसमें सी आर दास के द्वारा इसे प्रेजेंट किया जाता है। कांग्रेस के संविधान में परिवर्तन भी होता है। अहमदाबाद का जो क्षेत्र है वहाँ 1921 में सैंतीसवां होता है। चितरंजन दास उस समय जेल में थे, तो इसीलिए मतलब अध्यक्ष वही थे असल में, तो हकीम अजमल खां को वहाँ पर कार्यकारी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। इसके बाद अड़तीसवां अधिवेशन होता है जो कि गया में हुआ था, मतलब बिहार में। देशबंधु चितरंजन दास यहाँ पे अध्यक्ष बनते हैं, 1922 का समय है। 1923 में काकीनाडा में होता है उनतालीसवां, मौलाना मोहम्मद अली जो है वो इसके अध्यक्ष होते हैं। अबुल कलाम आज़ाद ये सबसे युवा अध्यक्ष बनते हैं दिल्ली में, और 1923 का ये विशेष अधिवेशन था। चालीसवां जो है ये 1924 में होता है बेलगाम में, और गांधी जी ने केवल इसी अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, मतलब ये एकमात्र ऐसा 1924 वाला अधिवेशन है जिसके कि अध्यक्ष गांधी जी बने थे। अब कानपुर अधिवेशन होता है इकतालीसवां, और यहाँ पे भारत की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो इस अधिवेशन की अधिवेशन का नेतृत्व करती हैं। पीछे आपने एनी बेसेंट को देखा था, वो पहली महिला अध्यक्ष, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष ये सरोजनी नायडू बनती है 1925 का समय। इसके बाद बयालीसवां जो है ये गुवाहाटी असम में होता है, एस श्रीनिवासन अयंगर जो है वो इसके अध्यक्ष होते हैं, और सभी सदस्य खादी के कपड़े पहनेंगे, ये यहाँ पे कंपलसरी कर दिया जाता है। 1926 का है। 1927 में पूरे संविधान की मांग होती है, एम ए अंसारी इसके अध्यक्ष होते हैं, ये तिरालीसवां है। कलकत्ता वाला कुछ खास नहीं है, 1928 का चौवालीसवां है, मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष होते हैं। और इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण अधिवेशन को आप देख रहे हैं, ये पैंतालीसवां है, लाहौर अधिवेशन। लाहौर अधिवेशन जो है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में होता है। यहाँ आप देख रहे हैं रावी के तट पे होता है और रावी की शपथ ली जाती है कि देश को आज़ाद कराना है, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। और यहाँ पर तारीख तय होती है आज़ादी के दिन की 26 जनवरी, जो कि बाद में हमारे गणतंत्र दिवस की तारीख बन जाती है। अब इसके बाद आप देखें कराची अधिवेशन होता है, मौलिक अधिकार की मांग यहाँ की जाती है सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में। दिल्ली अधिवेशन होता है 1932 में अमृत रणछोड़ दास सेठ की अध्यक्षता में, सैंतालीसवां था। कलकत्ता वाला नेल्ली सेन गुप्ता की अध्यक्षता में होता है, तैंतीस में होता है। तो ये सब क्रम से अधिवेशन है। इसके बाद राजेंद्र प्रसाद जी की अध्यक्षता में 1934 का होता है। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में फिर से लखनऊ अधिवेशन होता है 1936 में। अब यहाँ आप देख रहे हैं कि फैजपुर अधिवेशन जो है ये गाँव में आयोजित होने वाला पहला अधिवेशन था, बाकी सभी जो है वो शहर, शहरी इलाके में आयोजित हुए थे। जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, इक्यावनवा ये है। और बावनवा और तिरपनवा जो है वो फिर घमासान वाला है। इसमें आप देखेंगे कि नेताजी का जो प्रभावशाली व्यक्तित्व है वो सामने आता है और इसका खतरा जो बड़े नेता हैं वो महसूस करते हैं, क्योंकि यहाँ नेतृत्व की बड़ी खींचतान रहती है। नेतृत्व की ही खींचतान के चलते तो पाकिस्तान जैसा एक अलग देश बना दिया गया, नहीं तो वहाँ धर्म का मामला था ही नहीं। मोहम्मद अली जिन्ना तो खुद ही शुरुआत में धर्म को राजनीति में शामिल करने से मना कर रहे थे, लेकिन बाद में जब उनकी जो राजनीतिक महत्वाकांक्षा है वो एकदम से प्रबल हो जाती है तो उन्हें ये लगता है कि धर्म को आधार बनाकर वो इस बात को साबित कर सकते हैं या इस चीज़ को हासिल कर सकते हैं।
तो वैसा ही कुछ यहाँ भी आप देख रहे हैं कि कांग्रेस में वर्चस्व इससे पहले गांधी जी का चल रहा था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जब एंट्री होती है तो उनका व्यक्तित्व निहायत ही प्रभावशाली रहता है और यहाँ पर दो व्यक्तित्वों का टकराव शुरू हो जाता है। तो पहला अधिवेशन आप देख रहे हैं ये हरिपुरा गुजरात का है। यहाँ तक तो ठीक रहता है, लोकप्रियता नेताजी की चरम सीमा पर रहती है, मतलब बहुत ही भव्य तरीके से इस अधिवेशन को वो जीतते हैं और उतने ही खुले दिल से जनता इनका स्वागत करती है। तो ये 1938 का समय। तिरपनवा अधिवेशन होता है त्रिपुरी में और यहाँ पर उन्नीस सौ उनतालीस में गांधी जी के एक कैंडिडेट रहते हैं पट्टाभी सीतारमैया, जिनको कि नेताजी हरा देते हैं। गांधी जी अपनी ओर से उस कैंडिडेट को उतारे रहते हैं और पट्टाभी सीतारमैया की जीत की अपेक्षा गांधी जी को रहती, लेकिन नेताजी के व्यक्तित्व के आगे ठहर नहीं पाते हैं, मतलब सीतारमैया, और पराजित हो जाते हैं। तो गांधी जी कहते हैं कि ये मेरी पराजय है। तो यहाँ से मतभेद स्पष्ट होते हैं और नेताजी अलग रास्ता बना लेते हैं। उसके बाद रामगढ़ अधिवेशन होता है और रामगढ़ अधिवेशन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आज़ाद करते हैं। ये 1940 का समय। इसके बाद आप देख रहे हैं कि सीधा आप कांग्रेस का अधिवेशन, बीच में विश्व युद्ध शुरू हो जाता है, फिर काफ़ी सारे बड़े बड़े आंदोलन आप देखेंगे। तो पचपनवा जो अधिवेशन है वो 1946 में ही कहीं जाकर हो पाता है और उस समय आचार्य जे बी कृपलानी जो हैं वो मेरठ में इसके अध्यक्ष चुने जाते हैं। आज़ादी के समय यही अध्यक्ष रहते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। सबसे लंबे समय तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे, ये एक इसमें फैक्ट। अब छप्पनवा जो है ये जयपुर में होता है। सीतारमैया का जो ख्वाब था अध्यक्ष बनने का वो यहाँ पूरा हो जाता है। तो ये जयपुर अधिवेशन है, 1948 का है। अब चूंकि हम यूपी का कोई एग्जाम देने वाले हैं, मतलब यूपी पीसीएस या यूपीपीएससी के द्वारा आयोजित होने, होने वाली जितनी भी परीक्षाएं, विशेष रूप से उसी को टारगेट करके वीडियो बनाया गया है। तो आपको पता होना चाहिए कि यूपी के रिस्पेक्ट में कांग्रेस का अधिवेशन कब शुरू हुआ था। तो इलाहाबाद में सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो वार्षिक अधिवेशन है वही उत्तर प्रदेश का पहला अधिवेशन है कांग्रेस के मामले में। बाकी जितने हैं वो शुरुआती नहीं है, उसके बाद वाले। ये चीज़ हमने देखी। आंदोलन और संगठन को देख लेते हैं। तो संगठन और आंदोलन का वर्ष दिया है। मित्र मेला जो है ये पूना का है, 1899 का है। सावरकर बंधु विनायक दामोदर सावरकर और उनके बड़े भाई गणेश दामोदर सावरकर के द्वारा इसको स्थापित किया जाता है। बाद में ये गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो जाता है, तो वो आपने 1904 का समय देखा, लेकिन स्थापना कब होती है? 1899 में। अनुशीलन समिति ये कलकत्ता और ढाका दोनों जगह स्थापित होती है। बारिंद्र कुमार घोष, जतीन्द्र नाथ, नाथ बनर्जी, प्रमोद नाथ मित्रा और इसके अलावा पुलिन दास, ये सारे लोग इसमें इन्वॉल्व थे। 1902 का समय था। अभिनव भारत सभा का जो क्षेत्र है वो पूना का है, पीछे आपने देखा था। और सावरकर बंधु मतलब गणेश दामो-, दामोदर सावरकर और विनायक, ये दोनों जो सावरकर बंधु थे इनके द्वारा स्थापना की जाती है। अभिनव भारत की जो शाखाएं हैं वो महाराष्ट्र के अलावा भी रहती हैं, तो महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक और मध्य प्रदेश में भी स्थापित की जाती हैं। 27 सितंबर 1925 को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना ये बलिराम हेडगेवार के द्वारा की जाती है और इसका जो मुख्यालय है वो नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। कैलिफोर्निया यूएस में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग जो है ये 1907 में स्थापित होती है। तारकनाथ दास, द्वारकानाथ और पांडुरंग जो है पा-, पांडुरंग खनखोजे, उनके द्वारा स्थापना की जाती है। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन कानपुर वाली आप देख रहे हैं 1924 की है और इस आर्मी की स्थापना अक्टूबर 1924 में का-, कानपुर में की गई थी।
ये आप देखें कि राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेंद्र चंद चटर्जी और सचिंद्र नाथ सान्याल, ये इसके फाउंडिंग मेंबर थे। बाद में चंद्रशेखर आज़ाद जो है वो इसमें शामिल होते हैं। चंद्रशेखर आज़ाद इस शुरुआती जो आप दल देख रहे हैं हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, इसमें तो थे ही, लेकिन बाद में आप देखते हैं कि काकोरी कांड होता है और सारे क्रांतिकारी गिरफ्तार हो जाते हैं जो बड़े वाले थे, या फिर उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया जाता है। तो आज़ाद अकेले हो जाते हैं तो भगत सिंह को इन्वाइट करते हैं, फिर भगत सिंह का साथ इन्हें मिलता है तो एक नया रूप इसका सामने आता है, Hindustan socialist republican association. Firoz Shah Kotla जो दिल्ली का है, वहां पे इसका नाम चेंज कर दिया जाता है। तो ये एक बात। इसके बाद गदर पार्टी को आप देख रहे हैं, ये सैन फ्रांसिस्को में है, मतलब इसकी स्थापना हुई थी 1913 में से स्थापित किया गया था। लाला हरदयाल, सोहन सिंह भाकना, पंडित रामचंद्र भाई, परमानंद भगवान सिंह, बरकतुल्ला, रास बिहारी बोस, करतार सिंह सराभा, इस तरह के बहुत सारे सदस्य इसमें शामिल थे। हिंदी एसोसिएशन, बाद में इसका नाम हिंदुस्तान गदर पार्टी पड़ जाता है। तो ये जो है ये पोर्टलैंड अमेरिका में स्थापित होती है। सोहन सिंह भाकना इसके अध्यक्ष होते हैं। इसके सेक्रेटरी का नाम लाला हरदयाल और खजांची के तौर पे Kanshiram. Indian home rule league of America, ये लाला लाजपत राय के द्वारा न्यूयॉर्क में स्थापित की जाती है 1917 में। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना होती है जापान में 1942 में रास बिहारी बोस के द्वारा। हिंदू धर्म संघ को चापेकर बंधुओं के द्वारा स्थापित किया जाता है, दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण चापेकर। आर्य बांधव समाज की स्थापना बाल गंगाधर तिलक ने की थी। इसके बाद आप देख रहे हैं भारत माता समिति है, ये 1904 की है। जे चटर्जी, एम नीलकांत ब्रह्मचारी और वांची अय्यर के द्वारा इसको स्थापित किया गया था। बीकाजी आंदोलन जो है ये 1902 का है, मैडम बीकाजी रुस्तम कामा के द्वारा इसको स्थापित किया गया था। इसी क्रम में आत्म उन्नति समिति को आप देख रहे हैं, ये बिपिन बिहारी गांगुली के द्वारा स्थापित की गई थी। हिंदू एसोसिएशन ऑफ अमेरिका ये 1905 की है, सोहन सिंह भाकना ने स्थापित की थी। बंगाल स्वयंसेवी ये हेमचंद्र घोष और लीला नाग ने स्थापित किया था इस संघ को। श्री संघ जो है ये बंगाल में 1921 में स्टैब्लिश होता है, अनिल राय इसके संस्थापक थे। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी को आप देख रहे हैं, ये सूर्य सेन मतलब मास्टर सूर्य सेन के द्वारा स्थापित किया गया था। अनुशीलन समिति है और इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के ठीक नीचे आप उसे देख रहे हैं, मिदनापुर क्षेत्र इसका है, 1902 का समय है। ज्ञानेंद्र नाथ बोस ने इसको स्थापित किया था और अंबा प्रसाद और अजीत सिंह के द्वारा भारत माता सोसाइटी की स्थापना की जाती है पंजाब में 1907 में। भारत नौजवान सभा लाहौर में स्थापित होती है 1926 में। भगत सिंह, यशपाल, छबीलदास ये सब इसके प्रारंभिक सदस्य या फिर आप कह सकते हैं कि संस्थापक थे। व्यायाम मंडल की स्थापना होती है पूना में अठारह सौ छियानवे सत्तानवे का समय है। चापेकर बंधु जो है उनके द्वारा इसे स्थापित किया जाता है। स्वदेश बांधव समिति बारीसाल में स्थापित होती है, ये 1905 का समय है। इसके बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है जो कि 27 सितंबर 1925 को स्थापित किया जाता है। ये पीछे भी हमने देखा था, नागपुर महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय हेडगेवार के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। अब स्वदेशी आंदोलन को देख लेते हैं। तो स्वदेशी का मतलब क्या होता है? अपने देश का, स्व मतलब अपना, देश मतलब देश ही है। तो इस रणनीति के अंतर्गत ब्रिटेन में बने माल का बहिष्कार करना और भारत में बने माल पर अधिकाधिक इस्तेमाल करके उसे बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य था। कुल मिलाकर इससे क्या होगा, ब्रिटेन को आर्थिक घाटा लगेगा और आर्थिक फायदे के लिए ही तो वो यहाँ पे आए हुए हैं, तो उनका जो असली उद्देश्य है वही नाकाम हो जाएगा। इससे बढ़िया क्या हो सकता है? तो इसी को चलते, मतलब इसी के चलते और इसी मंशा को सिद्ध करने के लिए स्वदेशी को चलाया गया।
क्योंकि बंग भंग होता है, उसके बाद लोग एकदम से अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाते हैं, कोई भी इसको पसंद नहीं करता। तो ये विरोध होता है, अंग्रेज़ मानते ही नहीं है, तो विरोध करने का ये तरीका सामने आता है। स्वदेशी आंदोलन जो है, ये महात्मा गांधी का जो आज़ादी का आंदोलन बाद में चलता है, उसी का केंद्र बिंदु माना जा सकता है। रोज़गार सृजन भी इससे बड़े पैमाने पर होगा, जो देशी जनता है वो रोज़गार पाएगी। तो ये स्वराज की आत्मा कहा जाता है। अब इसमें सात अगस्त 1905 की बात है, ठीक है, सात अगस्त 1905 की बात है। कलकत्ता का टाउन हॉल, वहाँ पे एक बड़ी सी बैठक आयोजित होती है और बहिष्कार का प्रस्ताव पारित होता है और वहीं से आंदोलन शुरू हो जाता है। और इसमें विरोध जो था वो बंग भंग का ही हो रहा था विशेष तौर पे, वो आपने देख लिया। बंगाल का अन्यायपूर्वक विभाजन होता है, उद्देश्य वही धार्मिक भेदभाव और फूट डालने का होता है विशेष रूप से। प्रशासनिक आधार बताया जाता है कि प्रशासनिक व्यवस्था को हम सुधारना चाहते हैं, क्योंकि बंगाल इतना बड़ा है कि उसमें कंट्रोल नहीं हो पा रहा है प्रशासनिक। तो सुधार करना तो एक बहाना था, विशेष रूप से हमें हिंदू और मुसलमानों को तोड़ने के लिए ऐसा किया जाता है। अब इसके बाद आप देखें कि नरमपंथी विभाजन विरोधी अभियान को शुरू किया गया। मतलब नरमपंथी जो है वो पहले से ही विरोध कर रहे थे, लेकिन उनका कुछ चल नहीं पाता असल। 1905 में क्या होता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की एक बैठक आयोजित की जाती है जिसमें बंगाल विभाजन की पहले तो निंदा होती है, उसके बाद ये संकल्प लिया जाता है कि ये जो विधि है ये बहुत अच्छी है, इससे हम अंग्रेजों का खूब नुकसान कर सकते हैं। फिर वर्ष 1906 का समय आता है, दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में पीछे आपने देखा था कि कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, वहां पे स्वराज को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लक्ष्य भी बना दिया जाता है। ये सारे अच्छे काम होते हैं। अब आप मर्ले मिंटो सुधार को देख लीजिए, तो मर्ले मिंटो सुधार जो है इसमें आप देखें 1909 में ये लाया जाता है। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या में वृद्धि होती है। गैर सरकारी निर्वाचित जो सदस्य हैं उनकी संख्या अभी भी अगर देखा जाए तो नामित और बिना चुने हुए सदस्यों की संख्या से कम थी, ये भी एक बात थी। मुसलमानों के लिए पृथक सामुदायिक निर्वाचन की जो प्रणाली है उसको शुरू किया जाता है। पृथक निर्वाचन ही इसकी सबसे बड़ी विशेषता थी। और निर्वाचित सदस्यों का जो चयन है वो अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता था। इस प्रकार से भारत में पहली बार चुनाव प्रणाली शुरू होती है। किस माध्यम से? तो मर्ले मिंटो सुधार जो था इसके माध्यम से, यानी भारतीय परिषद अधिनियम, इंडियन इंडियन काउंसिल एक्ट जो आता है 1909 का, उसके माध्यम से। व्यवस्थापिका सभाओं के अधिकारों में वृद्धि की जाती है। साथ ही साथ सदस्यों को आर्थिक प्रस्तावों पर बहस करने और उनके विषयों में संशोधन प्रस्ताव करने, कुछ अधिकारों पर मतदान करने, प्रश्न साधारण मतलब कोई भी साधारण प्रश्न हो तो उस पर बहस करने का, सार्वजनिक हित के प्रस्तावों को प्रस्तुत करने का इतना सारा अधिकार दिया जाता है। तो कई सारे अधिकार यहाँ से मिलते हैं। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में एक भारतीय सदस्य को नियुक्त करने की व्यवस्था होती है। इन सुधारों के पीछे जो सरकार की मंशा रहती है उसमें राष्ट्रवादियों को आपस में विभाजित करने का चक्कर रहता है। राष्ट्रवादी जो भावना है उसको मज़बूत ना होने दिया जाए, बीच में ही तोड़ा जाए, ये चक्कर रहता है। और नरमपंथी और मुसलमानों को लालच देकर सरकार अपने पक्ष में मिलाना चाहती है ताकि गर्मपंथी अकेले पड़ जाएं और अकेले वो गर्मी उनके अंदर रहेगी भी तो कोई उन्हें फायदा नहीं पहुंचेगा, मतलब एक तरफा हो जाएगा सब कुछ। तो ये प्रयास था। अब विधान परिषद के सदस्यों के उत्तरदायित्वों को स्पष्ट रूप से परिभाषित न करने के करने की वजह से बहुत तरह की वहां पर भ्रांतियां पैदा होती हैं, लोग भ्रम में पड़ जाते हैं।
इसके बाद हम देखेंगे होम रूल लीग आंदोलन को। तो इसमें आप देखेंगे कि एनी बेसेंट के द्वारा इसकी स्थापना तो की गई थी, लेकिन बाद में भारत में दो तरह की होम रूल लीग चलती है। एक तो बेसेंट की रहती है, दूसरी तिलक की रहती है, लोकमान्य तिलक की। तो इसकी आंदोलन की शुरुआत एनी बेसेंट के द्वारा भारत में हुई, हालाँकि इसकी स्थापना जो है वो सबसे पहले 1916 में तिलक के द्वारा की गई थी। तो दोनों के विचार अलग अलग थे, लेकिन टकराव नहीं होता था। तो तिलक की जो होम रूल लीग थी उसको हम अलग देखेंगे, बेसेंट की जो है उसको अलग देखेंगे। तो लोकमान्य तिलक यानी बाल गंगाधर तिलक ने इसकी स्थापना अप्रैल में की थी। शाखाएँ इसकी महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रांत और बरार में खोली गई। छह शाखाओं में ये बटा हुआ था। मराठा और केसरी जो कि सबसे प्रबल समाचार पत्र हुआ करते थे लोकमान्य तिलक के, जो कि बार बार अंग्रेजों को उधेड़ते रहते थे। तो इसके माध्यम से ये अपनी लीग का खूब प्रचार करते हैं बढ़ा चढ़ाकर। और तिलक के द्वारा स्थापित होम रूल लीग के जो पहले अध्यक्ष हैं वो जो, जोसेफ बैप्टिस्टा और सचिव बनते हैं इसके एनसी केलकर। तो ये कुछ यहाँ पे नाम आपने देखे जो कि जानने योग्य थे। अब इसके बाद बेसेंट की जो होम रूल लीग है उसको देखते हैं। इसकी शाखाएँ ढेर सारी थी, 200 शाखाएँ थी इसके लगभग आसपास। मद्रास में इसकी स्थापना होती है 1916 में। बाद में कई सारे जो नेता हैं वो होम रूल आंदोलन से जुड़ जाते हैं, ज़्यादातर उसमें नरमपंथी रहते हैं। अब अपना समाचार पत्र जो था, जो अपने पत्र थे जैसे कि Commonweal, New India, Annie Besant का अपना, तो उसमें ये अपनी लीग का बखूबी प्रचार करती है। अब एनी बेसेंट के द्वारा जो लीग स्थापित की गई थी, मतलब होम रूल लीग, उसके जो पहले अध्यक्ष थे वो सचिव इसके थे, मतलब आप देख रहे हैं जॉर्ज अरुंडेल। अरुंडेल के अलावा इस संगठन में जो मुख्य कार्य है वो बी डब्ल्यू वाडिया और रामास्वामी अय्यर जो है इनके द्वारा संभाला गया था। तो कुछ जो प्रमुख नाम है वो आपको पता होने चाहिए। इस आंदोलन की व्याख्या 2 जनवरी 1914 को अपने पत्र कॉमनवील में एनी बेसेंट के द्वारा की गई थी, जिसमें कि ब्रिटिश राष्ट्रमंडल के अंतर्गत स्वशासन के उद्देश्य को ध्यान में रखकर धार्मिक स्वतंत्रता, राष्ट्रीय शिक्षा और सामाजिक राजनीतिक सुधार, इन सब का एक आधारभूत कार्यक्रम तैयार किया जाए। यानी जो ब्रिटिश राष्ट्रमंडल है उसकी सदस्यता से हम बाहर ना निकलें, लेकिन हम अपना शासन प्राप्त करें। और भारत में यह आंदोलन पहले विश्व युद्ध के दौरान काफी लोकप्रिय होता है। बाद में लोकप्रियता वैसी नहीं रह जाती है। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना होती है मैडम ब्लावस्की और कर्नल अल्कॉट के द्वारा। ये 1875 का समय है और अठारह सौ नवासी में एनी बेसेंट इसकी मेंबर बनती है। बेसेंट की लीग के जो संगठन का पूरा हिस्सा था उसमें जॉर्ज एरुंडेल जो है वो लीग के हर सदस्य से कहे थे कि वह लखनऊ अधिवेशन में शामिल होने की हर संभव कोशिश करे। तो इस तरीके से बड़े पैमाने पर अधिवेशन में भागीदारी की जाती। अब यहाँ से हम गांधी जी को देखेंगे। गांधी जी के जो शुरुआती आंदोलन थे उनको देखने से पहले इनका थोड़ा सा बायोडाटा देख लेते हैं। गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था, ये आप जानते ही हैं। जन्म का समय 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, पोरबंदर, गुजरात, ये सारी जानकारियां आपके पास हैं। इनके अन्य नाम बापू, महात्मा जी, राष्ट्रपिता। अच्छा बताइए राष्ट्रपिता किसने कहा था? एकदम इजी क्वेश्चन। राजकोट में इनकी शुरुआती पढ़ाई कंप्लीट होती है और कॉलेज के हिसाब से अगर देखा जाए तो भावनगर गुजरात से ही अपनी जो कॉलेज वाली पढ़ाई है उसको पूरा करते हैं। सम्मलदास कॉलेज। पत्नी का नाम कस्तूरबा था, उन्हें बा कहा जाता था। और उसके बाद पिता का नाम कर, करमचंद गांधी था। ये पोरबंदर, वंकानेर, राजकोट राज्यों के दीवान थे पेशे से।
ये गांधी जी के पिता थे और इनका उपनाम काबा गांधी भी था, तो काबा गांधी के नाम से भी आप इन्हें जानते हैं। पुतलीबाई इनकी माता थी। बच्चे के तौर पे हरीलाल, मनीलाल, रामदास, देवदास गांधी, ये सारे लोग जो हैं ये दिखाई देते हैं। 30 जनवरी 1948 को दिल्ली में इनका हत, इनकी हत्या कर दी जाती है। तो ये सारी कहानियां हैं। राजघाट में इनकी समाधि है दिल्ली में ही। गोपाल कृष्ण गोखले जो है ये गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। नटाल इंडियन कांग्रेस को आप देख रहे हैं, तो गांधी जी के द्वारा इसे स्थापित किया गया था दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ चौरानवे में। दक्षिण अफ्रीका में टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना 1910 में होती है। फीनिक्स आश्रम जो है ये डरबन में साउथ अफ्रीका में स्थापित किया जाता है 1904 में। और फिनिक्स, फिनिक्स आश्रम जो है ये 2000 मतलब सन 2027 फरवरी को एक बार फिर से खोला गया था। ये पहला आश्रम था गांधी जी के द्वारा स्थापित किया हुआ। साबरमती आश्रम ये भारत में गुजरात राज्य के अहमदाबाद जिले में प्रशासनिक केंद्र के तौर पर स्थापित होता है। ठीक है, बाद में साबरमती नदी के तट पे इसे शिफ्ट कर दिया जाता है। और सत्याग्रह यहाँ आप देख रहे हैं वही चीज़ बताई गई है। सत्याग्रह आश्रम जो है उसके रूप में ये स्थापित होता है पहले 1915 में अहमदाबाद का जो कोरचब नाम का स्थान है वहां पे गांधी जी इसको स्टैब्लिश करते हैं। फिर 1917 में यही आश्रम जो है ये साबरमती के किनारे आ जाता है, उनको स्थापित कर दिया जाता है, तो इसे साबरमती आश्रम के नाम से जाना जाता है। इसके बाद भितरहवा आश्रम को देख रहे हैं, तो भितरहवा आश्रम जो है ये नील की खेती करने वाले किसानों के आंदोलन को नेतृत्व देने के उद्देश्य से ये 27 अप्रैल 1917 को चंपारण, जो पश्चिमी चंपारण जिला है, वहां के भितरहवा गांव में स्थापित किया गया था। और ये बेतिया से करीब पैंसठ किलोमीटर दूर पड़ता है। मठ के बाबा राम नारायण दास जो है वो गांधी जी को आश्रम के लिए करीब ढेर सारी जमीन उपलब्ध कराते हैं, मतलब आश्रम की ही जमीन गांधी जी को देते हैं। और 16 नवंबर 1917 की बात है, एक पाठशाला और एक कुटिया भी यहाँ बनाई जाती है और इस तरीके से इस आश्रम को अस्तित्व में लाया जाता है। तो ये बिहार क्षेत्र का इनका बेस कैंप था। इसके बाद आप सेवाग्राम आश्रम को देख रहे हैं। गांधी जी के द्वारा अंतिम महत्वपूर्ण आश्रम जो स्थापित किया गया था 1936 में, नागपुर से ये करीब 80 किलोमीटर दूर बना हुआ है महाराष्ट्र में। इंडियन ओपिनियन जो है एक अखबार था जो कि गांधी जी ने अफ्रीका में निकाला था। ये गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। और लुई फिशर से इन्होंने कहा था गांधी जी ने कि मैं सच्चा समाजवादी हूँ, लेकिन समाजवाद का मतलब क्या है? सर्वोदय। गांधी जी के लिए समाजवाद का मतलब था सर्वोदय। और समाजवाद में मार्क्सवाद की भी झलक दिखाई देती है, लेकिन मार्क्सवादी जो समाज, समाज धारा है, मतलब समाजवादी विचार है, वो गांधी जी के समाजवाद से थोड़े भिन्न है। दोनों का अपना परिस्थिति का अंतर। गांधी जी 24 साल की उम्र में एक केस लड़ने के लिए साउथ अफ्रीका जाते हैं। ये दादा अब्दुल्ला का मुकदमा था जो कि गुजराती व्यापारी थे। ये अठारह सौ तिरानवे का समय, डरबन जाते हैं और वहीं ठहर जाते हैं 21 साल के लिए, और उसके बाद 1915 में फिर से भारत वापस लौटते हैं। चंपारण सत्याग्रह जो है ये 1917 में चंपारण बिहार से शुरू होता है और भारत में ये गांधी जी का पहला सफल सत्याग्रह था। पुस्तकों के तौर पे आप देख रहे हैं अनटू दिस लॉस्ट. अब इसमें जॉन रस्किन की पुस्तक है अनटू दिस लॉस्ट, ये गांधी जी ने पढ़ी थी और गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि इस किताब से वो काफ़ी प्रेरित हुए, मतलब उनकी ज़िंदगी बदल गई। ये चीज़ हमने देखी।
जलियांवाला बाग हत्याकांड एक नृशंस घटना थी, उसको कोई नहीं भूल सकता है। तो वो घटना हुई थी तेरह अप्रैल 1919 को, ठीक है, आगे की तारीख आप देख रहे हैं। और हो सकता है आप वीडियो उसके बाद देखें, लेकिन ये वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है और उस तारीख से आगे जो है वो तेरह अप्रैल पड़ने वाला है। तो उस लिहाज से जलियांवाला की जो बरसी है वो यहाँ दिखाई देती है। तो ये 1919 की तारीख थी और जलियांवाला बाग जो है ये अमृतसर, पंजाब राज्य में स्थित है और इस जगह पे बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा होकर सभा कर रहे थे। और अंग्रेज़ों की सेनाओं ने भारतीय जो प्रदर्शनकारी थे, मतलब शांतिपूर्ण सभा हो रही थी, उनको घेर लिया चारों ओर से। बगीचा जो था उसमें एक ही जाने आने का रास्ता था और कोई रास्ता था नहीं, चारों ओर से दीवार थी। अब जनता जो है वो घिर जाती है तो इधर उधर भागने लगती है, लेकिन भागने का कोई रास्ता नहीं। तो बगीचे में ही ये कुआँ रहता है, लोग उसी में कूदना शुरू हो जाते हैं, कुआँ भी जो है वो लाशों से पड़ जाता है। तो ये बहुत ही बेरहमी से मारा जाता है लोगों को। जनरल डायर जो है वो एकदम से गोली चलाने का आदेश दे देता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड आज भी ब्रिटिश शासन के जनरल डायर की कहानी कहता नजर आता है, मतलब ब्रिटिश शासन की असल में कहानी कहता, ब्रिटेन की मानसिकता को दर्शाता नजर आता है। सैकड़ों निर्दोष जो देशभक्त थे, या आप कह लीजिए कि बेगुनाह जनता थी, वो गोलीबारी में मारी गई थी। दुनिया के सबसे बड़े नरसंहार में इसको गिना जाता है। जलियांवाला बाग में हुए नरसंहार ने भारतीयों को और कई ब्रिटिशों को भी झकझोर दिया। अब विदेश मंत्री, मतलब भारत के विदेश मंत्री एडविन मॉन्टेग्यू ने आदेश दिया कि इस मामले की जांच के लिए एक जांच समिति बनाई जाए। हालांकि जांच समिति की रिपोर्ट आती है तो उसके बाद डायर को हीरो बना दिया जाता है। और इसीलिए 14 अक्टूबर 1919 को भारत सरकार ने हत्या जांच समिति के गठन की घोषणा की, जिसे और अधिक व्यापक रूप से हंटर कमेटी या आयोग के नाम से जाना गया। और विलियम हंटर पूर्व सॉलिसिटर जनरल स्कॉटलैंड का था। और इस आयोग का उद्देश्य क्या था? बॉम्बे, दिल्ली और पंजाब में जो हालिया गड़बड़ी आई है उनकी जांच करना और कारणों को सामने लाना। अब इसमें सदस्यों में तीन भारतीय भी थे, चिमनलाल हरीलाल सीतलवाड़ थे, ये बॉम्बे यूनिवर्सिटी के कुलपति थे। इसके बाद पंडित जगत नारायण थे, ये वकील थे, और साहिबजादा सुल्तान अहमद खान ये ग्वालियर राज्य के वकील थे। तो ऐसे कुछ बड़े-बड़े संभ्रांत लोग भी इसमें शामिल थे, लेकिन इसका कोई बहुत संतोषपूर्ण परिणाम सामने नहीं आता। अब इसके बाद असहयोग और खिलाफत को देख लेते हैं। तो खिलाफत आंदोलन जो है ये 1919-22 के दौर में अंग्रेज़ों के, अंग्रेज़ों के खिलाफ शुरू किया गया था। दो जन आंदोलन उभरे थे, इसमें से खिलाफत आंदोलन जो है वो धार्मिक आंदोलन था, असहयोग आंदोलन जो है वो जन आंदोलन था जो कि देश, देश की आज़ादी के लिए चलाया जा रहा था। तो दोनों आपस में जुड़ इसलिए जाते हैं क्योंकि गांधी जी, गांधी जी ये सोचते हैं कि मुस्लिमों का समर्थन हमें प्राप्त हो सकता है अगर हम खिलाफत को सपोर्ट करते हैं। तो इसी के चलते वो खिलाफत आंदोलन में इन्वॉल्व हो जाते हैं, मतलब उसे अपना समर्थन देते हैं। नतीजा ये होता है कि मुस्लिम लीग सद्भावना के साथ गांधी जी से जुड़ जाती है। तो ये एक अच्छा काम होता है, लेकिन ये आंदोलन बहुत लंबा खिंच नहीं पाता। तो हम देखते हैं खिलाफत का मुद्दा प्रत्यक्ष रूप से भारतीय राजनीति से जुड़ा नहीं था, लेकिन आंदोलन को तत्काल पृष्ठभूमि प्रदान की गई और अंग्रेजों के खिलाफ हिंदू मुस्लिम एकता को मजबूत करने का एक फायदा, मतलब गांधी जी को लगता है कि ये एक अवसर है इस अवसर पे हम जो दरार पीछे डाली गई है, बंग भंग और मरले मिंटो तमाम हुआ है, तो उन सब चीज़ों को हम ख़त्म कर सकते हैं, मतलब पाट सकते हैं इस चीज़ के माध्यम से। तो वो खिलाफत में इन्वॉल्व हो जाते हैं। अब इसमें अखिल भारतीय खिलाफत समिति जो है ये 1919 में गठित होती है और इस अधिवेशन की अध्यक्षता गांधी जी खुद करते हैं। खिलाफत कमेटी जो है इसमें आंदोलन को शुरू करने के लिए गठित की जाती है। शौकत अली, मोहम्मद अली, अबुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खां, हसरत मोहानी, डॉक्टर अंसारी, ये सब इसमें शामिल थे। खिलाफत आंदोलन को शुरू करने का जो श्रेय है वो अली बंधुओं शौकत अली, मोहम्मद अली को दिया जाता है। उसके बाद 23 नवंबर 1919 की तारीख है। खिलाफत कमेटी कमेटी का जो सम्मेलन है उसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी करते हैं। और दिसंबर 1919 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन होता है उसमें खिलाफत आंदोलन को और बढ़ा चढ़ाकर समर्थन दिया जाता है। हकीम अजमल खां की अगर बात करें तो ये हा, हाजिकुल मुल्क की पदवी त्याग देते हैं अपने खिलाफत के दौर में, और पदवी ये जो हाजिकुल मुल्क की है ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनको दी थी, 1908 में दी थी। इसके बाद मोहम्मद अली जिन्ना, अब यहाँ देखिए मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो गांधी जी से कह रहे हैं कि राजनीति को धर्म के साथ मत जोड़िए, धर्म को अलग रहने दीजिए, ये खिलाफत आंदोलन एक धार्मिक आंदोलन है जो कि खलीफा के अपमान के चलते चलाया जा रहा है। मतलब ब्रिटिश शासन जो है उसने खलीफा को अपदस्थ कर दिया है, तो इसके चलते फिर मुसलमान जो है वो असंतुष्ट होकर कर रहे हैं, तो उसको धर्म में ही रहने दीजिए, उसको राजनीति से मत कनेक्ट करिए, नहीं तो विषैला हो जाएगा, दोनों चीज़ें जो हैं वो जहरीली हो जाएंगी। बाद में यही जो जिन्ना है इनकी महत्वाकांक्षा जब बढ़ती है तो इनको ये आभास हो जाता है कि कांग्रेस या जो भारतीय नेतृत्व है उसमें इनकी दाल नहीं गलने वाली, ये सिर्फ नीचे ही रह जाएंगे। जो बड़े बड़े पोस्ट हैं, मतलब राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इस तरह की जो चीज़ है उसमें बड़े लोग ही बैठेंगे, मतलब जो ऊंचे नाम है वही बैठने वाले। तो अगर हमें उनमें से कोई एक बनना है तो हमें एक अलग टुकड़ा चाहिए होगा, अलग देश चाहिए होगा, और वो कैसे मिल सकता है? तो फिर धार्मिक भावना से अच्छा क्या हो सकता है, भड़काइए उसको जितना हो सके, तो फिर दंगे भड़काने का काम होता है। तो ये चीज़ है। अब इसके बाद आप देखें कि गांधी जी को राजनीति में धर्म, राजनीति को धर्म से जोड़ने का न, मतलब न जोड़ा जाए, इसकी सलाह दी जाती है। अब इसमें खिलाफत आंदोलन में ही गांधी जी की भागीदारी के विरुद्ध ये सावधान करते हैं कि वो मुस्लिम धार्मिक नेताओं और अनुयायियों के कट्टरपन को प्रोत्साहित न करें। ठीक, ये चीज़ हमने देखी। अब इसके बाद आप देखें कि मोहम्मद अली जिन्ना कहा करते थे कि मैं मुसलमानों का गोखले बनना चाहता हूँ। गोखले बनते बनते वो मुसलमानों का रहनुमा बनना चाहे, और उसके पीछे उनकी राजनीतिक मंशा थी, कोई धार्मिक मंशा नहीं थी। इसके बाद आप देखें खिलाफत आंदोलन में गांधी जी के प्रमुख सहयोगी कौन-कौन थे, तो जितने भी यहाँ नेता हैं वो सभी सहयोगी ही थे। इसमें मोहम्मद अली हैं, शौकत अली हैं, अबुल कलाम आज़ाद हैं, अजमल खां हैं, हसरत मोहानी हैं। सितंबर 1920 का टाइम है, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन का मुद्दा, ये सब कांग्रेस अधिवेशन में देखा जाता है 1920 में, कलकत्ता में होता है। और मदन मोहन मालवीय जो है वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं, खिलाफत आंदोलन में वो कांग्रेस की भागीदारी के पक्ष में नहीं थे।
अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी जो है इसका गठन 1919 सितंबर में होता है। हिंदू मुस्लिम एकता का ये सुनहरा अवसर गांधी जी के सामने रहता है। इसके बाद अब असहयोग को देख लेते हैं। तो गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू किया गया था। पश्चिमी भारत, बंगाल, उत्तरी भारत असहयोग आंदोलन की एक महत्वपूर्ण पृष्ठभूमि के तौर पर उभरता है। असहयोग आंदोलन के दौरान मोतीलाल लाल मतलब मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल और जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, ये सब जो लोग हैं ये वकालत उस समय कर रहे थे। तो न्यायालय का बहिष्कार करके ये आंदोलन में कूद पड़ते हैं और सिर्फ उतना ही नहीं, बहुत सारे जो छात्र हैं वो अपनी पढ़ाई छोड़ के, बहुत सारे लोग अपनी नौकरियाँ छोड़ के आंदोलन में इन्वॉल्व हो जाते हैं। पाँच नवंबर 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू होने के मतलब ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी जो है उसके अधिवेशन में ये चीज़ लॉन्च होती है। और असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर गांधी जी कहते हैं कि वो स्वराज प्राप्त कर लेंगे। ये थोड़ा सा ज़्यादा महत्वाकांक्षी लक्ष्य हो जाता है, मतलब ओवर कॉन्फिडेंट यहाँ गांधी जी हो जाते हैं। उन्हें ये लगता है कि ये छोटे ही स्तर में निपट जाएगा, लेकिन चंपारण और खेड़ा या फिर आप बारदोली को देख लीजिए तो वो छोटे दायरे में संपन्न हुए आंदोलन थे, तो वो कम समय में संपन्न हो गए, ठीक हो गए। लेकिन ये पूरे देश स्तर की बात थी, आप पूरे भारत को 200 साल की गुलामी से कैसे मुक्त करा सकते हैं एक झटके में? और इस गलती का एहसास गांधी जी को होता है 1921 में, और तब जाकर वो रास्ता खोजने लगते हैं कि कैसे इस आंदोलन को यहीं पर ड्रॉप करके नया काम शुरू किया जाए, मतलब नई योजना तैयार की जाए। तो बीच में होता है फिर चौरी चौरा, आप देखते हैं। तो ये चीज़ है, पहली बार देश की जनता एकजुट होती है और फिर एक लुभावना लक्ष्य था ना कि मतलब एक साल के भीतर स्वराज, तो कोई भी इसमें तैयार हो जाता है कि एक साल में हम आज़ाद हो जाएंगे, इससे बढ़िया क्या हो सकता है। तो सब छोड़कर कूद पड़ो, तो सब लोग अपना सब कुछ छोड़कर इनके पीछे हो जाते हैं। अब 1920 में आपने देखा कि सी आर दास जो है वो असहयोग के प्रस्ताव का विरोध तो करते हैं, लेकिन ये प्रस्ताव पारित हो जाता है। फिर दिसंबर 1920 का समय आता है, नागपुर का जो बाकायदा अधिवेशन होता है कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन, उसमें इसका अनुमत-, पूरा अनुमोदन किया जाता है सभी सदस्यों के द्वारा, और सी आर दास के द्वारा ही यहाँ पर प्रस्ताव को भी पेश किया जाता है। यहाँ तक आते आते वो भी पक्ष में हो जाते हैं। गांधी जी भारत आते हैं, 1915 का समय है, तो कैसर ए हिंद की उपाधि उस समय जो पहला विश्व युद्ध चल रहा था उसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट की मदद करने के एवज में गांधी जी को अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी। तो कैसर ए हिंद की उपाधि को ये वापस कर देते हैं असहयोग आंदोलन के दौरान। तो ये पूछा जा सकता है कि किस आंदोलन में वापस की थी। राय बहादुर की उपाधि ये जमनालाल बजाज ने अपनी लौटा दी थी, ठीक, ये चीज आपने देखी। एक अगस्त 1920 की बात है, असहयोग आंदोलन को समर्थन मिलता है बाल गंगाधर तिलक का, लेकिन जब आंदोलन का पहला दिन अभी मतलब श्री गणेश होता है तो वहीं पर ये शगुन बिगड़ जाता है, उनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। यहीं पर बाल गंगाधर तिलक जो है वो मारे जाते हैं और इसका परिणाम नहीं देख सकते, परिणाम कुछ भी नहीं निकलता। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति जो है ये दिल्ली का है, मतलब इसमें दिल्ली में बैठक होती है असल में 24 फरवरी 1922 को, और ऐसी सभी गतिविधियों को रोक दिया जाता है जिसमें कि कानून का उल्लंघन होता है। और असहयोग आंदोलन वापस लेने के कारण यहाँ 1922 का समय है, ध्यान दीजिएगा, और ये तारीख देख रहे हैं 24 फरवरी, चौरी चौरा के बाद वाली। तो आंदोलन वापस लेने के कारण डॉक्टर मुंजे के द्वारा गांधी जी के खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया कि इतने सारे लोगों को जग, जगाकर, उनके अंदर आशा जगाकर, उम्मीद की एक किरण दिखा के उसके बाद आप एकदम से पीछे हट जाइए, तो ये सबसे बुरी चीज़ है। तो ये निंदा प्रस्ताव। और रविंद्रनाथ टैगोर का आप देख रहे हैं तो विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को ये अविवेकी और निष्ठुर बर्बादी कहते हैं।
बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना होती है, ये 1916 का समय है और 1919 से लेकर 38 तक मदन मोहन मालवीय जी ही इसके कुलपति बने रहते हैं। इसके बाद भारतीय विद्यापीठ जो है, मतलब काशी विद्यापीठ जो है बनारस का, वो स्थापित होता है 1920 में। साइमन कमीशन को देख लेते हैं तो साइमन कमीशन जो है ये नियुक्ति इसकी होती है ब्रिटिश प्रधानमंत्री के द्वारा और सर जॉन साइमन इसके अध्यक्ष थे, इसीलिए इस कमीशन का नाम था साइमन कमीशन। इसमें सात सदस्य थे, ये सात सदस्यीय आयोग था और ब्रिटेन की संसद के द्वारा ये मनोनीत सदस्य थे और इसे श्वेत कमीशन इसलिए कहा गया क्योंकि जितने सदस्य थे सभी गोरे थे यानी यूरोपीय थे। रंग की बात नहीं हो रही है, यहाँ नागरिकता की बात हो रही है। तो जितने भी सदस्य थे वो सभी यूरोपीय थे, कोई भी भारतीय इसमें शामिल नहीं था। इसकी घोषणा, मतलब इस कमीशन को गठित किया जाएगा, इसकी घोषणा 8 नवंबर 1927 को होती है और कमीशन इस बात की जांच करने के लिए भारत आने वाला था कि भारत क्या इस लायक हो गया है कि यहाँ के लोग संवैधानिक अधिकारों को संभाल सके। और निर्णय लेने वाले कौन लोग थे? गोरे लोग थे, मतलब वही फैसला लेंगे। हमारा मामला है, हमारा संविधान बनेगा और हम उस पर शासन करेंगे और फैसला कोई दूसरा लेगा, ये कैसे हो सकता है? इसीलिए विरोध होता है। तो इस कमीशन में कोई भी भारतीय इन्वॉल्व नहीं था और इसी वजह से इसका बहुत ही तीव्र विरोध होता है, कोई भी इसके पक्ष में नहीं होता। लेकिन उसके बावजूद साइमन कमीशन भारत पहुंचता है। डिठाई देखिए इसकी, ये 3 फरवरी 1928 को बंबई पहुंच जाता है और दूसरी यात्रा जो 11 अक्टूबर 1928 से 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस के बीच की है, उसमें ये देश के अलग-अलग हिस्सों में, चूंकि ये देखना था ना कि संवैधानिक अधिकार संभालने लायक हम लोग हैं या नहीं, तो वो एक क्षेत्र से तो पता लगेगा नहीं, उसके लिए घूमना पड़ेगा। तो ये भारत यात्रा पर निकल पड़ता है और कई सारे स्थानों को देखता है, जैसे कि लाहौर, कराची, पेशावर, पूना, पटना, कलकत्ता, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम घूमता रहता है और अंततः ये दिल्ली आता है, घूम फिर कर राजधानी में आकर टिकता है। नेहरू रिपोर्ट को देख लीजिए। नेहरू रिपोर्ट जो है, अब इसमें साइमन कमीशन अंग्रेजों की ओर से एक प्रपोजल था, प्रपोजल नहीं था बल्कि थोप दिया गया था। तो 1927 में अपनी रिपोर्ट वगैरह दिया, तो इसके प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई। भारतीय इसका विरोध करते हैं तो अंग्रेज कहते हैं कि दम है तो आप बनाकर दिखाइए, तो यहाँ नेहरू रिपोर्ट पेश की जाती है। मोतीलाल नेहरू इसको तैयार करते हैं, सर्वदलीय समिति बनती है इसके लिए, उसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू रहते हैं। और ये पूरा संविधान का खाका था, नए डोमिनियन के तौर पे भारत कैसे बनकर सामने आएगा उसका पूरा ये ब्लूप्रिंट तैयार किया गया था। जवाहरलाल नेहरू इसके सचिव थे और उनके पिताजी इसके अध्यक्ष थे और दो मुस्लिम इसमें थे और नौ सदस्य जो थे अन्य थे, मतलब समिति के कुल मिलाकर जो सदस्यों को देख रहे हैं आप। और संविधान का मसौदा तैयार करना इसका उद्देश्य था, भारतीयों का ये पहला प्रयास था। भारतीय औपनिवेशिक स्वराज्य का दर्जा हमें मिले, मतलब हम औपनिवेशिक स्वराज्य प्राप्त कर सकें, ये हमारी मांग थी उस समय। अब इसमें पृथक निर्वाचन व्यवस्था का विरोध किया गया था, अल्पसंख्यकों हेतु जो पृथक स्थान आरक्षित करने की बात थी उसका विरोध किया गया था। संयुक्त निर्वाचन की मांग की गई थी ताकि हमारी एकता बनी रहे। इसके साथ साथ भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग की गई थी, यहाँ पर भाषाई आधार पर गठन की मांग की गई। और 19 मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी, केंद्र और प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की मांग की गई थी। ये सारे काम होते हैं, लेकिन साइमन कमीशन अंत में अपनी रिपोर्ट पेश कर ही देता है। ये 1930 की बात है, 27 मई 1930। सिफारिशें क्या रहती हैं कि 1919 का जो भारत शासन अधिनियम है उसके अंतर्गत लागू की गई जो डुअल गवर्नमेंट का सिस्टम है, द्वैध शासन प्रणाली है, उसको समाप्त कर दिया जाए।
समाप्त करके क्या करना है कि उत्तरदायी शासन की स्थापना करना है। और केंद्र में भारतीयों के लिए संघीय संविधान होना चाहिए। कोई उत्तरदायित्व केंद्र में नहीं प्राप्त होना चाहिए मतलब केंद्र में कोई भी उत्तरदायित्व न दिया जाए। उच्च न्यायालय को भारत सरकार के नियंत्रण में कर दिया जाए, बर्मा को भारत से अलग कर दिया जाए और उड़ीसा और सिंध को अलग प्रदेश का दर्जा दे दिया जाए। इसके बाद प्रांतीय विधानमंडलों में सदस्यों की संख्या को और बढ़ा दिया जाए। गवर्नर और गवर्नर जनरल अल्पसंख्यक जातियों के हितों का विशेष ध्यान रखें, अल्पसंख्यकों के हितों का विशेष ध्यान रखें। दस वर्ष के बाद फिर एक पुनरीक्षण करने के लिए संवैधानिक आयोग की नियुक्ति की व्यवस्था को समाप्त कर दिया जाए, चूँकि साइमन कमीशन पहले ही वो महान काम कर चुका है। ये चीज़ देखेंगे आप कि 1919 का जो माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म है, उसमें ये तय हुआ था कि ये जो रिफॉर्म है, ये कितना काबिल सिद्ध हुआ और भारतीय जो है वो किस योग्य हैं, इन सबको हम इन सब की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए दस साल बाद एक कमीशन बनाएँगे। तो कुछ वही जो कमीशन है वो थोड़ा पहले बन जाता है, साइमन कमीशन के रूप में सामने आता है। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि वो इन्वेस्टिगेशन करने आया था माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म की, वो असल में इन्वेस्टिगेशन कर रहा था हमारी कि हम काबिल हैं या नहीं। तो साइमन कमीशन उसी एवज में आया था। तो आगे की इस सिस्टम को वो समाप्त ही कर देता है कि आगे भी ऐसा कोई दस साल बाद कमीशन बनेगा, यानी अपनी बात को एकदम स्थिर करना चाहता है। तो ये सारी रिकमेंडेशन थी। ये जो सारी संस्तुतियाँ होती हैं इसी के आधार पे फिर आप देखेंगे कि तीन लंदन में होते हैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, गोलमेज सम्मेलन, और उसमें से दो में तो कांग्रेस जाती ही नहीं है, बाकी जो प्रतिनिधि हैं वो शामिल होते हैं। जो दूसरा वाला होता है उसमें गांधी जी जैसे तैसे तैयार हो जाते हैं, गांधी इरविन पैक्ट हो जाता है, तो वो दूसरे वाले गोलमेज सम्मेलन से लौटते हैं खाली हाथ। तो वो सारी चीज़ें, और गोलमेज सम्मेलन में जो निर्णय होता है उसी के आधार पर साइमन कमीशन की बहुत सारी रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया जाता है अंग्रेजों के द्वारा, और उसको शामिल किया जाता है 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसमें, और वही जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसके मैक्सिमम अनुच्छेद हमारे संविधान में है। तो साइमन कमीशन तो आज भी जिंदा है, है ना। चलिए, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की बात है। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन है, लेकिन खास है क्यों? क्योंकि रावी नदी के तट पे होता है। सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, असली बात यह है कि यहाँ पर पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य और घोषणा पत्र बाकायदा तैयार किया गया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य घोषित किया गया पूर्ण स्वराज्य को। स्वराज नहीं चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए, अब कोई उपनिवेश वगैरह नहीं। और जवाहरलाल नेहरू का ये जो मतलब अध्यक्ष यहाँ चुना जाना था, तो इसमें इनकी लोकप्रियता बढ़ती है कहने का मतलब। और कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 1928 में ब्रिटिश सरकार को ये अल्टीमेटम दिया गया कि एक वर्ष में नेहरू रिपोर्ट को स्वीकार करो, अन्यथा फिर कांग्रेस जो है वो अपना आंदोलन शुरू करेगी, जिसमें आप परिचित ही हैं कि फिर क्या होने वाला है। और निर्धारित समय सीमा में सरकार का कोई उत्तर नहीं मिलता है, तो इस स्थिति में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू इनकी अध्यक्षता में एक ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन का आयोजन होता है और जो प्रस्ताव पारित होता है उसके हिसाब से अब पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य रखा जाता है। मध्य रात्रि को घंटा बजता है इकतीस दिसंबर को, दिसंबर में ही कांग्रेस के अधिवेशन होते हैं, और लाहौर में रावी के तट पे भारतीय स्वतंत्रता का झंडा फहराया गया और 26 जनवरी को आज़ादी की तारीख घोषित किया गया।
तो ये सब आपने देखा। मौलाना हसरत मोहानी को यहाँ क्यों दिया हुआ है? क्योंकि 1921 में अहमदाबाद अधिवेशन में इन्होंने ये प्रस्ताव रखा था कि स्वराज को सभी प्रकार के विदेशी नियंत्रण से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता या संपूर्ण स्वराज्य के रूप में परिभाषित किया जाए। मतलब पहले आइडिया यहाँ से आया था। तो इस लिहाज से देखा जाए तो मौलाना हसरत मोहानी जो है वो पहले व्यक्ति थे। हालाँकि आप देखेंगे कि जो नौजवान थे, जैसे कि भगत सिंह या राजगुरु या सुखदेव, मतलब उनका जो क्रांतिकारी दस्ता था तो उनकी भी यही विचारधारा थी। मतलब वो इसको इस तरीके से नहीं कहते थे जैसे कि कांग्रेस लचीले रुख के साथ कहती थी, वो उग्र होकर कहते थे, उनकी उग्रवादी नीतियां ही थी। तो जोश से भरे हुए थे। उनका भी यही कहना था कि कोई समझौता नहीं, हमें सिर्फ और सिर्फ आज़ादी चाहिए, उसके साथ कोई अन्य शब्द नहीं, पूरी आज़ादी चाहिए जिसमें कि हम आज़ाद हों, हमारे ऊपर किसी तरह का दबाव नहीं, कोई उपनिवेश नहीं। तो वो पूर्ण स्वराज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो क्रांतिकारियों के अधीन भी था, मतलब क्रांतिकारी भी उसी चीज़ को एक्सेप्ट करते थे। तो ये सारी बातें हमने देखी। सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू करने की मंशा गांधी जी की असहयोग आंदोलन के असफलता के बाद ही शुरू हो गई थी। मतलब गांधी जी जब देखते हैं कि असहयोग आंदोलन एक साल के भीतर अपना लक्ष्य नहीं प्राप्त कर पा रहा है, तो वो चाहते थे कि अब सविनय अवज्ञा को शुरू किया जाए। तो वो दिमाग में इनके पहले से ही चल रहा था, लेकिन वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता है और बाद में लंबा समय लग जाता है। तो 1930 में ये शुरू होता है। ठीक, उस समय तो चौरी चौरा होता है, उसके बाद गांधी जी की लोकप्रियता में भारी गिरावट भी आती। लेकिन एक बार फिर से 6 अप्रैल 1930 को मुट्ठी भर नमक बना के समुद्र के किनारे सांकेतिक तौर पे गांधी जी नमक कानून को तोड़ते हैं और यहीं से लॉन्च हो जाता है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो इससे पहले शुरू होता है दांडी मार्च। 5 अप्रैल 1930 को साबरमती आश्रम से ये दांडी पहुंचते हैं। ठीक है, ऐतिहासिक यात्रा ये रहती है। गांधी जी के पीछे बहुत सारे जो उनके सहयोगी रहते हैं, अनुयायी रहते हैं, वो चलते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत गांधी जी के द्वारा की गई थी 1930 में। दांडी मार्च से ये शुरू होता है। 78 सदस्यों के साथ गांधी जी 12 मार्च से प्रस्थान करते हैं साबरमती आश्रम से। 12 मार्च की तारीख को साबरमती आश्रम से पैदल निकल पड़ते हैं और 240 मील दूर अहमदाबाद से एक जगह है, मतलब वो पश्चिमी तट है भारत का, समुद्र, नमक कहाँ से बनेगा, समुद्र से ही बनेगा। तो दांडी नाम की जगह है, गांव है, वहां पे ये सांकेतिक तौर पे पानी को उबालकर नमक प्राप्त करते हैं। तो अंग्रेज इनका मजाक उड़ाते हैं कि केतली भर पानी उबालकर गांधी महोदय ये सोच रहे हैं कि उन्हें डोमिनियन स्टेटस प्राप्त हो जाएगा। तो गांधी जी जवाब देते हैं कि गांधी के अंदर इतनी काबिलियत है कि वो इस पानी को तब तक उबालने के लिए तैयार है, तब तक उबालने के लिए तैयार है जब तक कि आप हमें स्वराज देने के लिए तत्पर नहीं हो जाते, मतलब आप देते नहीं हैं। तो ये चीज़ है। अब इसके बाद 24 दिन की लंबी यात्रा रहती है, पैदल यात्रा है। 6 अप्रैल को पहुंचते हैं, सांकेतिक तौर पे नमक कानून तोड़ते हैं और इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन आंदोलन रुकता नहीं है। इसमें महिलाएं भी शामिल होती हैं। कमला देवी चट्टोपाध्याय नमक सत्याग्रह में महिलाओं की भागीदारी के लिए गांधी जी को मनाने के लिए जाने वाली महिला थी। और प्रमुख नेताओं का सम्मेलन बुलाया जाता है उन्नीस सौ उनतीस में 2 नवंबर को। इसमें तैयारी पहले से ही चल रही थी। घोषणा पत्र जारी किया जाता है जो कि दिल्ली घोषणा पत्र कहलाता है। गांधी जी ने यंग इंडिया में एक लेख प्रकाशित करके सरकार के सामने 11 सूत्री मांगे रखी थी और इन मांगों को स्वीकार या अस्वीकार किए जाने के लिए सरकार को एक अल्टीमेटम दिया गया था, जो कि अल्टीमेटम 31 जनवरी 1930 को समाप्त हो जाता।
नमक कानून तोड़ने के अपराध में जवाहरलाल नेहरू को गिरफ़्तार किया गया चौदह अप्रैल को और बहुत बवाल हो गया था। उसके बाद फिर कल, कलकत्ता, मद्रास, कराची सभी जगहों पे उग्र प्रदर्शन होते हैं। चार मई 1930 को गांधी जी को भी गिरफ़्तार कर लिया गया। उन्होंने ऐलान किया कि धरसना नमक कारखाने पर वे अपने साथियों के साथ धावा बोलेंगे तो अंग्रेज़ों के कान खड़े हो जाते हैं फिर। तो तुरंत अरेस्ट कर लिया जाता है, लेकिन धरसना वाला धावा तब भी होता है, तब भी वहाँ धावा बोला जाता है। तो ये चीज़ हमने देखी। क्रिप्स मिशन को देख लीजिए 1942 का है। स्टैफर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में एक मिशन को संवैधानिक प्रस्तावों के साथ भारत भेजा गया था, ताकि युद्ध के लिए भारतीय समर्थन प्राप्त किया जा सके। स्टैफर्ड क्रिप्स एक वामपंथी लेबराइट हाउस ऑफ़ कॉमन्स के नेता थे और ब्रिटिश युद्ध मंत्रिमंडल के सदस्य थे। इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय समर्थन दिया था मतलब भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सक्रिय समर्थन किया था। तो ये आंदोलन के समर्थक थे। और लॉर्ड लिनलिथगो का समय था, उन्होंने गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती की संज्ञा दी थी। मतलब गांधी जी जो है वो राजनीतिक फिरौती वसूलते हैं और इसमें वो कामयाब भी होते हैं। अब वायसराय और गवर्नर जनरल लॉर्ड लिनलिथगो का जो कार्यकाल है, ये भारत में सबसे लंबा था। और इसी के कार्यकाल में आप देखेंगे कि दूसरा विश्व विश्व युद्ध होता है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं। 1936 से इनका कार्यकाल शुरू होता है और चौवालीस तक रहता है। भारत छोड़ो आंदोलन और इस तरह के कई सारे जो छोटे बड़े आंदोलन हैं, वो इसे झेलने पड़ते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध में भारत की भागीदारी और मदद मांगने के लिए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल की सरकार जो है, इसमें मंत्री थे सर स्टैफर्ड क्रिप्स। उनके नेतृत्व में क्रिप्स मिशन भारत आता है। अंग्रेज़ों को हमारी ज़रूरत महसूस होती है कि भारतीय सैनिकों की जो बहादुरी है वो बेजोड़ है। तो अगर ये युद्ध में सपोर्ट करते हैं तो हमारा पक्ष जो है बड़ा मज़बूत हो जाएगा, नहीं तो जर्मनी और जापान तो बिल्कुल हावी हो रहे हैं। तो ऐसे में फिर ब्रिटिश लोग जो है वो कूटनीति से काम लेते हैं और क्रिप्स मिशन भारत आता है इस बात की संस्तुति के लिए कि आप हमें सपोर्ट करिए। रंगून पर जापानी सेनाओं का अधिकार हो जाता है और अमेरिका के दबाव में ब्रिटिश सरकार ने जो मतलब ब्रिटेन की जो गवर्नमेंट रहती है उसने ब्रिटिश मंत्रिमंडल के एक सदस्य स्टैफर्ड क्रिप्स को भारत भेजने का फैसला लिया। अमेरिका यहाँ प्रेशर डालता है कि अभी रंगून तक जापान पहुँच चुका है, जापानी सेना वहाँ पहुँच चुकी है, रूस में उसने कहर ढा दिया है, तो अब इसका परिणाम क्या होगा कि अब अगला निशाना भारत ही है और तुम्हारी खैर नहीं, और उसके बाद यूरोप पहुँच गया तो फिर पूछना ही नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि इन्हें रोकना होगा समय रहते और इसके लिए आवश्यक है कि भारतीय सहयोग करें। तो ये अमेरिका का दबाव रहता है जिसके तहत मजबूर होकर ब्रिटिश सरकार जो है वो एक मंत्रिमंडल, मतलब एक जो ब्रिटिश मंत्रिमंडल के सदस्य हैं स्टैफर्ड क्रिप्स, उनके नेतृत्व में एक मिशन भारत भेजती है ताकि भारतीय नेताओं के साथ बातचीत करके कुछ समाधान ढूंढा जा सके। क्रिप्स मिशन की यानी जो क्रिप्स प्रस्ताव था उसकी शर्तें क्या थी? युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन राज्य का दर्जा दिया जाएगा और वो किसी भी बाहरी सत्ता के अधीन नहीं होगा। भारतीयों को अपना संविधान निर्मित करने का अधिकार दिया जाएगा, जिसके लिए युद्ध के बाद एक संविधान निर्मात्री परिषद बनेगी और देशी रजवाड़ों के प्रतिनिधि उसमें शामिल होंगे। इसके अलावा निर्वाचित सदस्य भी होंगे। ब्रिटिश भारत का कोई भी प्रांत यदि नए संविधान को स्वीकार न करना चाहे तो वो अपनी वर्तमान स्थिति में रह सकता है।
और युद्ध के दौरान ब्रिटिश वायसराय की एक नई कार्यकारी परिषद का गठन किया जाएगा, जिसमें भारतीय जनता के प्रमुख वर्गों के प्रतिनिधि शामिल होंगे, लेकिन रक्षा मंत्रालय ब्रिटिश नेतृत्व के पास होगा। और महात्मा गांधी ने इस पूरे पूरी जो रूपरेखा थी, मतलब प्रस्ताव था, इसको एक पोस्ट डेटेड चेक कहा। मतलब ऐसा बैंक है जो कि दिवालिया होने वाला है, दिवालिया होने के कगार पे खड़ा है, और वो एक बहुत लंबा चौड़ा भारी भरकम चेक जारी कर रहा है। मतलब वो बैंक रहेगा भी या नहीं, इसका इसका भी कोई ठिकाना नहीं है। विश्व युद्ध का परिणाम क्या होगा ये कौन जानता है। हो सकता है, और ये लक्षण भी दिखाई दे रहा था कि जर्मनी और जापान जीतेंगे। हिटलर जो है वो बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा था और जापान जैसा उग्र सहयोगी उसको मिल गया था, है ना। तो विश्व युद्ध जो है वो पूरी तरह से हिटलर की ओर झुका हुआ था। वो तो हिटलर की गलती थी कि उसने रू, रूस वाले क्षेत्र में हाथ घुसा दिया। रूस में अगर वो उलझा नहीं होता तो अमेरिका के चक्कर में फंसा नहीं होता, और फिर बाद में आप देखते हैं कि बम ही गिरा दिया जाता है, तो वो अलग ही निर्णायक एक मोड़ आ जाता है। लेकिन कुल मिलाकर बात यह कि अभी संभावना तो उन्हीं के जीतने की दिख रही थी। ब्रिटेन और मित्र राष्ट्रों की हालत खराब थी। तो इसके चलते अब गांधी जी ये कहते हैं कि ये ऐसा चेक है जो कि दिवालिया बैंक ने जारी किया है, जो कि खुद दिवालिया होने के कगार पे खड़ा है, तो हम क्यों रिस्क लें, हम फिर से इनके वादे में नहीं आने वाले हैं, तो अपना प्रस्ताव आप अपने पास ही रखिए। ये चीज़ क्रिप्स मिशन अपना सा मुंह लेकर लौट जाता है। लेकिन अभी समस्या ये है ना कि जापानी आक्रमण जो कि रंगून तक प्रभाव डाल दिया था, उसका खतरा भारत पर भी मंडरा रहा था। भारत पर जापान क्यों हमला करने लगा? तो वजह यह है ना कि भारत ब्रिटेन का उपनिवेश था, ब्रिटेन की कॉलोनी, यानी ब्रिटेन की एक तरह से, मतलब जापान की निगाह में कम से कम भारत ब्रिटेन की प्रॉपर्टी था, ठीक है। वहां से वो अपना कच्चा माल ले जाते थे, वहां शोषण करते थे, शासन करते थे। तो यहाँ ये क्षेत्र जो है ये जापान निश्चित तौर पे कब्जे में लेना चाहेगा ताकि यहाँ के संसाधनों को वो अपने कंट्रोल में कर, करे और ब्रिटेन को एकदम से पस्त कर दे। तो अब भारतीयों को ये लगने लगा कि अगर थोड़ा भी और विलंब किया गया तो जापान हमारे ऊपर हावी हो जाएगा और एक नई गुलामी का दौर शुरू हो जाएगा, मतलब परिस्थितियां और गंभीर हो जाएंगी, क्योंकि अंग्रेज तो थोड़े सहिष्णु हैं, जापान वाले एकदम नृशंस हैं इस मामले में। मतलब रूस में जो नरसंहार हुआ था वो देखने लायक था, चीन वाला क्षेत्र विशेष तौर पे, रूस में तो कम किया था। तो कुल मिलाकर बात यह है कि क्रिप्स मिशन जो है ये विफल होता है। तो गांधी जी अब ये कहते हैं कि अब कमर कस लेनी चाहिए, इस बार हमें पूरा प्रयास करना होगा। तो ये भारत छोड़ो आंदोलन का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ से निकल कर आता है। अब ब्रिटिश शासन को यहाँ से हटाना पड़ेगा, नहीं तो ये मुसीबत की जड़ बन जाएगा। और 8 अगस्त 1942 का समय है, आवाहन कर, किया जाता है गांधी जी के द्वारा। ये ग्वालिया टैंक मैदान मुंबई का रहता है, जिसे अगस्त क्रांति मैदान के नाम से भी जाना जाता है। वहां से गांधी जी एक ऐतिहासिक भाषण देते हैं और एक नारा लॉन्च करते हैं, करो या मरो, डू और डाई। मतलब या तो आप संघर्ष करिए, संघर्ष करके जीतिए, और नहीं तो संघर्ष करते हुए मृत्यु को प्राप्त हो जाइए, तीसरा कोई रास्ता नहीं। ग्वालियर टैंक में ये जो बैठक है इसमें भारत छोड़ो का प्रस्ताव पारित किया जाता है और उसके बाद अब अंग्रेजों की, अंग्रेजों को इसकी भनक लग जाती है, तो वो अपने पिछली वाली नीति पर काम करते हुए सारे बड़े बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लेते हैं कि बड़े वाले जो नेता हैं वो गिरफ्तार होंगे। जैसे पहले के समय में लड़ाइयाँ होती थी तो राजा जो होता था लड़ाई में लड़ रहा होता था, या कम से कम सेना का जो सेनानायक होता था उसी को कैप्चर करने की पूरी कोशिश की जाती थी। वो अगर नियंत्रण में आ गया तो पूरी सेना बिखर जाती थी। तो वही हाल यहाँ भी होगा, ऐसा अंग्रेजों ने सोचा।
लेकिन जैसे ही बड़े नेता जो है वो गिरफ़्तार किए जाते हैं, छोटे वाले जो है वो और उग्र होकर कमान संभाल लेते हैं। बड़े वाले नेता शायद उतने उग्र नहीं हुए होते, लेकिन जो छोटे वाले नेता थे मतलब छोटे स्तर पर जो नेतृत्व संभाल रहे थे लोग छोटे छोटे अपने क्षेत्र विशेष में या अपने सूबे में या फिर अपने कबीले में, वो एकदम से उग्र होकर मोर्चा संभालते हैं तो अंग्रेज़ों इसमें आप देखेंगे कि अंग्रेज़ जो है वो और भयभीत हो जाते हैं। तो 8 अगस्त 1942 को ये प्रस्ताव पारित किया गया। अब इसमें देखिए आपकी कांग्रेस में जयप्रकाश नारायण जैसे जो समाजवादी सदस्य हैं, वो भूमिगत होकर गतिविधियों का संचालन कर रहे थे और ये बड़ी ही छिपी हुई गतिविधियाँ थी। पश्चिम में सतारा और पूर्व में मेदिनीपुर जैसे जो ज़िले हैं वहाँ पे अपनी स्वतंत्र सरकारें बन गई थी। बलिया में आप देखते हैं चित्तू पांडे हिंसक विद्रोह कर देते हैं, थानों पर कब्जा कर लेते हैं, तिरंगा लहरा देते हैं। तो वो अलग ही एक उनका लेबल रहता है। इसके बाद 19वीं शताब्दी के आखिर में जाति व्यवस्था और जमींदारी के खिलाफ महाराष्ट्र में एक गैर ब्राह्मण आंदोलन विकसित हो गया। तो ये सब पीछे की बात है। 1930 में राष्ट्रवादी आंदोलन से संबंध इसका जुड़ गया। ग्वालियर टैंक मैदान से जो भाषण दिया उसमें करो या मरो का आह्वान किया तो ये सब हमने देख लिया। भारत छोड़ो का नारा ये यूसुफ मेहर अली के द्वारा गढ़ा गया था। ये ट्रेड यूनियनवादी थे और मुंबई में मेयर भी रह चुके थे। साइमन गो बैक का नारा भी इन्होंने ही दिया था। तो नारे गढ़ने में ये एक्सपर्ट थे। इसके बाद आज़ादी के आंदोलन की जो ग्रैंड ओल्ड लेडी है, इनके नाम से अरुणा आसफ अली को जाना जाता है। ग्वालियर टैंक मैदान में भारतीय ध्वज फहराने के लिए भी इनको जाना जाता है। आज़ाद हिंद फौज को देख लेते हैं। आज़ाद हिंद फौज को देखे बिना भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पूरा नहीं हो सकता। तो इंडियन नेशनल आर्मी ये गठित होती है 1942 में और 28 से 30 मार्च 1942 ईस्वी में टोक्यो में रह रहे जो भारतीय रास बिहारी बोस है, इंडियन नेशनल आर्मी के गठन के विचार के लिए एक सम्मेलन बुलाते हैं। कैप्टन मोहन सिंह, रास बिहारी बोस और निरंजन सिंह गिल के सहयोग से इसे गठित किया जाता है। और इसकी स्थापना का जो सबसे पहला विचार है वो मोहन सिंह के दिमाग में आता है और इसी बीच में विदेशों में रह रहे भारतीयों के लिए इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की जाती है। पहला जो सम्मेलन है वो 1942 में बैंकॉक में होता है और पहली जो डिवीज़न है इसका औपचारिक गठन कैप्टन मोहन सिंह के नेतृत्व में होता है एक सितंबर 1942 को। चार जुलाई उन्नीस का समय, इस समय नेताजी के हाथ में ये कमान आ जाती है। रास बिहारी बोस जो है वो पूरी आज़ाद हिंद फौज की जो कमान है वो नेताजी को ट्रांसफ़र कर देते हैं और यहाँ से फिर आज़ाद हिंद फौज में एक नया जीवन आ जाता है। और सिंगापुर में नेताजी ये उन्नीस का समय है, स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार यानी आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना करते हैं। चार जुलाई उन्नीस को नेताजी के नेतृत्व में आज़ाद हिंद फौज जो है वो आगे बढ़ती है। फौज का गठन सिंगापुर द्वीप पर किया गया था और उस समय ये ब्रिटिश मलय का अंग हुआ करता था, ये ध्यान दीजिएगा। देखिए इसमें 12 नवंबर 1945 को आज़ाद हिंद फौज का जो नेशनल दिवस है वो मनाया गया, मतलब आज़ाद हिंद फौज दिवस मनाया गया और 5 नवंबर से लेकर 11 नवंबर तक आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों ने, जिसमें कि आप देख रहे हैं आर के सहगल, शाहनवाज, गुरबख्श सिंह जो हिंद फौज के सैनिक हैं, अधिकारी हैं, उनको गिरफ्तार करके ब्रिटिश सरकार क्या करती है, ये आप देख रहे हैं विश्व युद्ध समाप्त हो चुका है। दूसरा विश्व युद्ध जब समाप्त होता है तो जर्मनी और जापान का सहयोग करने वाले या उससे सहयोग लेने वाले जितने भी सैनिक होते हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। तो इसमें आज़ाद हिंद फौज के ऊपर भी षड्यंत्र का मुकदमा लगता है।
और इसमें फिर लाल किले का मुकदमा चलाया जाता है। इन क्रांतिकारियों को आप देख रहे हैं, इसमें सहगल जी हैं, शाहनवाज हैं और गुरबख्श ढिल्लो हैं। तो इनके ऊपर जब मुकदमा चलता है तो इसमें इनके बचाव के लिए इसमें फांसी की सजा मुकर्रर की जाती है प्रेम सहगल को, गुरबख्श सिंह को और शाहनवाज को, और राशिद अली को सात साल के कारावास का दंड दिया जाता है। तो फिर एक समिति का गठन होता है भारतीयों के द्वारा, मतलब कांग्रेस के द्वारा, आज़ाद हिंद फौज बचाओ समिति। भूला भाई देसाई के नेतृत्व में तेज बहादुर सप्रू और कैलाशनाथ काटजू, अरुणा आसफ अली, जवाहरलाल नेहरू, ये वकील लोग जो हैं ये इसमें इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जैसे कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 का जो था, इसमें कंपनी ने पहली बार अपने कार्यों को रेगुलेट करने की कोशिश की थी। तो ब्रिटिश सरकार ने इसे खामियों को दूर करने के लिए, मतलब पहले तो एक्ट जारी होता है, आप देखते हैं कि पहले बक्सर की, बक्सर में युद्ध होता है, फिर जो संयुक्त सेनाएं हैं वो पराजित होती हैं, इलाहाबाद की संधि होती है, तो एक बड़ा क्षेत्र अंग्रेजों के हाथ में आ तो जाता है, लेकिन उसे नियंत्रित करने के मामले में बड़ा ही वहाँ ढिलाई बरती जाती है और भ्रष्टाचार व्याप्त हो जाता है। तो वो सारे भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए और पूरा पूरा मुनाफा प्राप्त करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है। लेकिन बाद में उसमें उसमें सुधार, सुधार के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार जो है वो पिट्स इंडिया एक्ट ले आती है, जो कि सत्रह सौ चौरासी का है। और ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे विलियम पिट, उन्हीं के नाम पर रखा गया था। डेनमार्क ने भारतीय व्यापार हेतु 1620 में तंजौर में अपना केंद्र स्थापित किया था और governor general Lord William Bentinck ने कर, कर्नल स्लीमैन के साथ मिलकर 1830 में ठगी का अंत किया था। ठगी प्रथा जो है ये काफ़ी नृशंस हुआ करती थी, तो उसका अंत किया। इसके बाद आप देख रहे हैं कि जॉन फास्टर डलास जो है ये आज़ादी के बाद भारत की तटस्थता नीति को अनैतिक निष्पक्षता कहते हैं। और पोर्टो नोवो की लड़ाई जो है ये सत्रह सौ इक्यासी में होती है, मैसूर के हैदर अली और आयरकूट के नेतृत्व में जो कंपनी थी उसके बीच में। माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन स्कॉटलैंड के एक राजनयिक थे और इतिहासकार भी थे। ब्रिटिश सरकार की तरफ से ये मुंबई के गवर्नर रहे थे 1819 से लेकर 27। दरगाह शब्द जो है इसका प्रयोग सूफी संत के पवित्र मकबरे या तीर्थ यात्रा के संदर्भ में किया जाता है। ठीक, मतलब ये दरगाह जो है ये असल में मकबरे होते हैं। और भारत में आने वाला जो पहला अंग्रेजी जहाज था वो रेड ड्रैगन था, आपने देखा ही था पीछे। इसके बाद ब्रिटिश जो थे ये सबसे अधिक पूंजी का निवेश भारत में किस चीज़ पर करते थे जिससे इन्हें फायदा हो, जैसे कि रेलवे, बैंकिंग, बीमा, शिपिंग, इन सब चीज़ों पर। सेंट थोमे का जो युद्ध है ये पहले कर्नाटक युद्ध के रूप में जाना जाता है। टीपू सुल्तान ने कहा था कि शेर की तरह एक दिन जीना अच्छा है और बकरे की तरह एक लंबी उम्र जीना ये एक निष्कृत, आप कह सकते हैं निकृष्ट चीज़ है। ये कहने का तात्पर्य है कि शेर जो है वो कम दिन जीता है लेकिन शानदार जिंदगी जीता है, तो वैसे ही शानदार जिंदगी जीनी चाहिए। लॉर्ड कॉर्नवालिस को अगर आप देखें तो चार परिधीय न्यायालयों को इसने स्थापित किया था। सर्किट कोर्ट, ये घूमने फिरने वाले होते थे, तीन बंगाल और एक बिहार में थे। स्थायी बंदोबस्त का सिस्टम आप देखते ही हैं। थॉमस मुनरो ने कहा था कि रैयतवाड़ी एक ऐसी प्रथा है जो कि भारत में हमेशा रही है, मतलब हम लोगों ने इसे लॉन्च नहीं किया, ये पहले से थी। और सूती वस्त्र की जो पहली मिल है वो अठारह सौ तिरपन में बंबई में पारसी कावसजी नाना भाई के प्रयासों से स्थापित होती है। तो पारसियों के द्वारा सूती मिल की स्थापना सबसे पहले की जाती है। तो यहाँ पर ये लेक्चर समाप्त होता है। आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए आपको बहुत सारी शुभकामनाएं और नमस्कार।